Hello everyone, कैसे हो आप सब। मैं हूं आपके मैम इलाक्रांति और आज मैं आप सभी के लिए लेकर के आई हूं चैप्टर फोर गतिमान आवेश तथा चुंबकत्व का फोर्थ लेक्चर, जिसमें आज हम लोग पढ़ेंगे साइक्लोट्रॉन के बारे में और साइक्लोट्रॉन के रिलेटेड जितने भी जो छोटे छोटे कॉन्सेप्ट इसके लिए जरूरी है समझना, उन सारे कॉन्सेप्ट को हम लोग समझने वाले हैं। गाइस, इसके पहले हम लोगों ने फर्स्ट, सेकंड और थर्ड लेक्चर में बायोसेवर्ट का नियम, बायोसेवर्ट के नियम के अनुप्रयोग, परि एम्पियर का परिपथीय नियम, परिनालिका टॉराइड, ये सब टॉपिक हम लोगों ने कवर कर लिया है। अब आज का जो टॉपिक है वो भी बहुत इंटरेस्टिंग है। I hope कि आप लोगों को ये चौथा अध्याय बहुत ही इंटरेस्टिंग लग रहा होगा, बहुत ही ज्यादा मजा आ रहा होगा। क्यों भाई? हाँ, कैसे सारे बच्चे, कौन कौन बच्चे आ गए हैं? सारे बच्चों के कमेंट्स आने शुरू हो गए हैं। Good evening everyone, hello hello, good evening. और ये वीडियो की लिंक जितने बच्चे आ गए हैं जल्दी से अपने सारे दोस्तों को शेयर कर देंगे, इंस्टा पे, व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पे, जहां जहां आप लोगों का दोस्तों का ग्रुप है ना, सब जगह भेज दो। क्यों भाई? अभिषेक, अदिति, शिवानी, आनंद, श्वेता कुमारी, सलोनी, जल्दी सारे बच्चे फटाफट से आ जाएंगे, सारे दोस्तों को बुला लेंगे। और जो बच्चे आज इस चैनल पर नए आए हैं, जिनकी पहली क्लास है इन चैनल पर, तो सबसे पहले तो हमारे इस चैनल को, हमारे अपने इस यूट्यूब चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकॉन हिट कर लो, ताकि आप लोगों को सारी क्लासेस की नोटिफिकेशन टाइमली मिलती रहे। ठीक है, तो भाई चलो हम शुरू करते हैं हमारा साइक्लोट्रॉन टॉपिक, और बिल्कुल पूरे जोश के साथ बहुत मजा आ रहा है मेरे को भी और आप लोगों को भी यही बहुत मजा आने वाला है। और बिल्कुल आप लोग यहाँ पर पिक्चर देख रहे हो, ये कुछ और नहीं बल्कि साइक्लोट्रॉन की रियल इमेज है। साइक्लोट्रॉन कितना जरूरी है ये आप लोगों को पता होना चाहिए, क्योंकि इसका खोज क्यों हुआ, वैसे एकदम सिंपली पढ़ोगे ना कि बस मतलब कि ऊपर प्लेट, नीचे प्लेट, बीच में दो जो है आधे आधे प्लेट और बस बीच में गोल गोल घुमा दिए तो मजा नहीं आएगा। क्यों भाई अभिषेक, आएगा क्या मजा? नहीं आएगा मजा। ठीक है, तो इसके लिए सबसे पहले तो यहाँ पर रियल इमेज देखो, देखो इस तरह से साइक्लोट्रॉन रियल में होता है और यहाँ पर से आवेशित कण जो है इसके अंदर में डाले जाते हैं। और बिल्कुल यहाँ पर जो साइक्लोट्रॉन का जो यूज किया जाता है, इसका जो उपयोग है वो इसलिए किया जाता है कि जब हम लोगों को जो आवेशित कण है उनकी ऊर्जा को अति उच्च ऊर्जा में हम लोगों को प्राप्त करना होता है, तब जो है साइक्लोट्रॉन का इस्तेमाल किया जाता है। और बिल्कुल आवश्यकता ही आविष्कार की जननी होती है। तो बिल्कुल जब साइंटिस्ट लोग क्या कर रहे थे, नाभिकीय संरचना पर शोध कर रहे थे, तो वहां पर उनको किस चीज की आवश्यकता पड़ी, अति उच्च आवेशित कण की आवश्यकता पड़ी, जो बहुत ही अधिक ऊर्जा से आवेशित होना चाहिए। तो ऐसी उच्च ऊर्जा से आवेशित कण का निर्माण करने के लिए साइक्लोट्रॉन की युक्ति जो है बिल्कुल साइंटिस्ट के दिमाग पर आई और जिसकी वजह से इसका खोज हुआ और इसका पूरा कार्यविधि संरचना वन बाय वन हम समझेंगे। पर पहले हम देख लेते हैं कि इसको समझने के लिए और कौन कौन सी चीजें आप लोगों को समझना अनिवार्य है, तो बिल्कुल लॉरेंज बल के बारे में मैंने जैसे आप लोगों को शुरू के ही लेक्चर में बता दिया था, जब हम लोगों ने बायोसेवर्ट का नियम पढ़ा था वहां पर भी मैंने आप लोगों को लॉरेंज बल के बारे में पूरा बता दिया था। तो क्विकली भाई रिवाइज कर लेते हैं, क्योंकि साइक्लोट्रॉन के लिए भी हम लोगों को इन बेसिक कॉन्सेप्ट की जरूरत होगी। तो ये टॉपिक हमारा पढ़ा हुआ है, बट क्विकली रिविजन जरूरी है, तो कर लेते हैं क्विकली रिविजन। यदि कोई आवेशित कण यदि कोई आवेशित कण बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में गति कर रहा होता है, क्या कर रहा होता है, बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में गति कर रहा होता है, तो उस कण पर चुंबकीय क्षेत्र के कारण एक बल लगता है जिसको हम क्या बोलते हैं, लॉरेंज बल बोलते हैं। और इसको मैंने बिल्कुल आप लोगों को डायग्राम के माध्यम से बताया था, जहां पर इस तरह से जो है एक उत्तरी ध्रुव चुंबक का एक दक्षिणी ध्रुव इस तरीके से रख दिया गया था, और यहाँ पर जो है यहाँ से जो चुंबकीय बल रेखाएं जो है इस तरह से उत्तर से दक्षिण की तरफ यहाँ इस दिशा में चुंबकीय बल रेखा की दिशा थी आप लोगों की, और जो आपका आवेशित कण था इस तरह से वी वेग से जो है गति कर रहा था, ये क्यू आवेशित कण। तो यहाँ पर ये जो है ग्रीन कलर की लाइन चुंबकीय क्षेत्र की दिशा है और ये आवेशित कण की दिशा है। इन दोनों के लंबवत, इन दोनों के लंबवत बाहर की ओर क्या लगेगा, इन दोनों के लंबवत बाहर की ओर जो है चुंबकीय बल का दिशा होगा, जो कि यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र और जो कण आवेशित कण वी वेग से जो गति कर रहा है, ठीक है, उन दोनों के क्या होगा, अभिलंबवत होगा। तो बिल्कुल यहाँ पे इमेजिन करना है, यहाँ पे आपको अभिलंबवत दिख नहीं रहा है, बट बिल्कुल ये दो ये देखो इस तरह से होगा आप लोगों का। ये जैसे कि मान लो कि ये कण की गति हो रही है इस पेन की दिशा में, ठीक है, और ये यहाँ पर जो है ये चुंबकीय क्षेत्र की दिशा है मान लो, ठीक है, दिख रहा है बिल्कुल, अब तो दिख ही रहा होगा चुंबकीय क्षेत्र की दिशा है। तो यहाँ पर ये जो मेरी उंगली है ये समझ जाओ कि ये क्या हो जाएगी, बल की दिशा हो जाएगी नब्बे अंश के कोण पर, और ये क्या है, चुंबकीय बल है, और इसको हम क्या कहते हैं, लॉरेंज बल कहते हैं। यहाँ पर आप लोग देख रहे हो कि ये जो आवेशित कण क्यों है, ये इसका जो चुंबकीय बल हम लोग यहाँ पर निकाल कर लेकर के आ रहे हैं, ये बल किस पर किस पर निर्भर कर रहा है कि ये जो आवेशित कण है इसके आवेश पर निर्भर कर रहा है, और किस पर निर्भर कर रहा है कि ये आवेशित कण किस वेग से गति कर रहा है, वो वेग पर निर्भर कर रहा है, और चुंबकीय क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र की दिशा पर निर्भर कर रहा है। तो चुंबकीय क्षेत्र का परिमाण तो बी हो गया, और उसकी दिशा कहां से पता चलेगी, दिशा पता चलेगा कि आवेशित कण चुंबकीय क्षेत्र के बीच में कितना कोण बन रहा है। तो इस कोण से हम लोगों को क्या पता चलेगा, इस कोण से हम लोगों को दिशा पता चलेगा। तो बिल्कुल कण के आवेश पर, कण के वेग पर, चुंबकीय क्षेत्र के दिशा के सापेक्ष आ, मतलब चुंबकीय क्षेत्र की दिशा और कण की दिशा कितनी है, तो इन दोनों के बीच का कोण कितना हो गया, थीटा हो गया, है ना।
और चुंबकीय क्षेत्र के परिमाण पर निर्भर करता है। तो चार चीजों पर निर्भर करता है। देखो भाई, ये चित्र उस दिन मैंने आप लोगों को इस तरह से बना करके बताया था, पर इसको आप जरूरी नहीं है कि वैसे ही ढंग से बनाओ, इसको आप किसी भी तरह से बना सकते हो। कहने का मतलब ये है बस कि चुंबकीय क्षेत्र के, ये क्या हो गया, ये जो चुंबक है इनका इस्तेमाल हम लोग कर रहे हैं क्या, बाह्य चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करने के लिए। और बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में हम लोग क्या लेकर के आते हैं, ये बिल्कुल बी है। और बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में अगर हम क्या करते हैं, किसी आवेशित कण को गति कराते हैं, ठीक है। तो ये लो, ये बी की दिशा हो गई, ये वेग की दिशा हो गई, और इन दोनों के बीच का कोण क्या हो गया, ये थीटा हो गया। तो होगा क्या, इनके लंबवत, अभिलंबवत मान लो कि जैसे कि बाहर की तरफ अभिलंबवत है इसका, पर मैं आप लोगों को जस्ट दिखाने के लिए, देखो नब्बे अंश का कोण होगा बस, नब्बे अंश का, तो मान लो कि ये अभिलंबवत हो गया, ठीक है, ये अभिलंबवत हो गया। या तो फिर कैसे बना सकते हैं इसको, ऐसे बना सकते हैं अभिलंबवत, दोनों के अभिलंबवत है ये, ठीक है। मान लो कि बल है, तो अभिलंबवत जो है बिल्कुल दिखाने के लिए हम चित्र में किसी भी दिशा में बना सकते हैं, पर आ, मतलब कि वहां पर एक्सप्लेन कर देना है कि बिल्कुल, क्योंकि आपको टू डी डायग्राम बनाना है, थ्री डी इमेज तो दिखा नहीं सकते हो यहाँ पे, है कि नहीं। तो इस तरह से क्या हो जाएगा, अभिलंबवत आपका बन जाएगा। तो बिल्कुल ये सारी चीजें तो छोटी छोटी बातें हम लोगों ने पहले ही पढ़ ली थी, है कि नहीं। अगर नोट करना चाहो तो जल्दी से फटाफट से आप लोग नोट कर सकते हो, है ना। अब यहाँ पर हम लोगों ने ये सारा चीज तो पढ़ लिया, और बिल्कुल यहाँ पर आप लोग इस डायग्राम में अगर देखना चाहो, इस डायग्राम में आप देख सकते हो कि ये आवेश और ये वेग और ये क्यू वी भी, और इसके ऊपर डिपेंड करता है। ये आपका फॉर्मूला आप लोगों ने नोट कर लिया। इस फॉर्मूला को आप लोग कैसे लिख सकते हो, इस फॉर्मूला को अगर आप जो है सदिश स्वरूप में लिखोगे तो आप बिल्कुल इसको लिख सकते हो इस प्रकार से, और डायग्राम को भी बढ़िया से नीट एंड क्लीन आप लोग बना लेना, ठीक है। इसके बाद हम लोगों ने क्या देखा था, इसके बाद हम लोगों ने देखा था कि मान लो अगर मान लो कि क्या है, अगर विद्युत क्षेत्र भी मौजूद है, क्योंकि जो अभी हम लोग साइक्लोट्रॉन पढ़ेंगे तो वहां पर विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र दोनों ही क्षेत्र रहने वाले हैं, तो इस वजह से उसके पहले हम लोगों को ये भी पढ़ना याद कर लेना है कि चुंबकीय क्षेत्र यहाँ पर हम लोगों ने पहले ही पढ़ लिया है कि अगर दोनों ही मौजूद रहेंगे तो हमारा जो कुल लॉरेंज बल होगा वो कितना हो जाएगा, कुल लॉरेंज बल कितना हो जाएगा, इन दोनों के योग के बराबर होगा। और याद रखना कि जो चुंबक विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र जो होते हैं वो कैसे होते हैं, परस्पर एक दूसरे के लंबवत। जैसे कि मान लो अगर ये चुंबकीय विद्युत क्षेत्र है तो ये क्या होगा, ये चुंबकीय क्षेत्र है तो ये विद्युत क्षेत्र होगा, और दोनों कैसे होते हैं, परस्पर एक दूसरे के अभिलंबवत दिशा में होते हैं। और इनका जो परिमाण होता है, परिमाण की अगर बात करें तो ये क्या होते हैं, बराबर और विपरीत दिशा में होते हैं। कैसे होते हैं, बराबर और विपरीत दिशा में होते हैं। जबकि यहाँ पर जैसे कि अगर मान लो कि हम इसका इसको लिखें, अगर आ, विद्युत के विद्युत बल के रूप में अगर लिखें यहाँ पर, तो इस तरीके से लिख सकते हैं, चुंबकीय बल तो Q V B sine theta जो हम लिखते हुए आए हैं वही हो जाएगा। और यहाँ पर जो कुल बल हो जाएगा, कुल लॉरेंज बल, ठीक है, कुल लॉरेंज बल, कुल लॉरेंज बल है ना, फोर्स लिख देती हूं यहाँ पे, ठीक है। तो ये F बराबर हो जाएगा क्या, विद्युत बल प्लस चुंबकीय बल बराबर ये हो जाएगा क्या, Q E plus Q V B, ये हो जाएगा F, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो है F जो है ये नेट, ये जो है कुल बल है, है ना, क्या है ये, कुल बल है, कुल बल है। और यहां पर ये देख लो, ये देख लिया, ये हो गया। अब यहां पर आगे एक बार देख लो, हम लोगों ने जो है दाहिने हाथ का नियम पढ़ा था, दाहिने हाथ का नियम, बाएं हाथ का नियम हम लोगों ने पढ़ा था। तो दाहिने हाथ के नियम में हम लोगों ने राइट हैंड थंब रूल पढ़ा था, जिसमें हम लोगों का ये जो ये जो हम लोगों का अंगूठा है ये क्या दिखाता है, चुंबकीय, ये जो है विद्युत धारा की दिशा को दिखाता है कि आवेश का कण जो है, गतिमान आवेश का कण कौन से दिशा में गति कर रहा है। और बिल्कुल ये जो हमारी उंगलियां हैं ये किसकी दिशा को दिखाती है, ये जो है हमारे चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को दिखाती है। और इस चुंबकीय क्षेत्र का जो चुंबकीय बल लगेगा तो ये हमारा जो है, ये यहाँ पे आप लोग देख रहे हो, इसको जो है दाहिने हस्त का नियम बोलते हैं, पाम रूल बोलते हैं अंग्रेजी में, राइट हैंड पाम रूल। ये हमारा पाम है, ठीक है, ये हमारा पाम है और बिल्कुल यही आप लोगों का बना हुआ है। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हो कि हमारा ये जो अंगूठा है, हमारा जो ये अंगूठा है यहाँ पे क्या दिखा रहा है, ये विद्युत धारा की दिशा को दिखा रहा है। ये जो है किस दिशा में है, मान लो कि जैसे कि हम लोगों को यहाँ पर धन आवेश लेना है, ठीक है, जब हम लोग साइक्लोट्रॉन पढ़ेंगे तो यहाँ पर उसी के हिसाब से हम लोग पढ़ रहे हैं। तो धन आवेशित कण की गति की दिशा है, ठीक है, धन आवेशित कण की गति की दिशा है। और यहाँ पर ये वाली जो दिशा है ये चुंबकीय क्षेत्र की अगर दिशा है तो यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा कौन सी है, चुंबकीय क्षेत्र यहाँ पे बाह्य चुंबकीय क्षेत्र हम ले रहे हैं। कैसा क्षेत्र ले रहे हैं हम, बाह्य चुंबकीय क्षेत्र ले रहे हैं, तो बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की दिशा हो गई। और यहाँ पर लगने वाला ये वाला जो बल है ना, ये वाला जो बल है ये है चुंबकीय बल। कौन सा बल है ये, चुंबकीय बल, ठीक है। तो ये बाह्य क्षेत्र के कारण जो बल उत्पन्न हो रहा है आवेश पर, वही चुंबकीय बल है। और इसकी दिशा क्या है, यहाँ पर हथेली के लंबवत बाहर की ओर, किधर है, हथेली के लंबवत बाहर की ओर, ठीक है। तो ये हो गया हमारा क्या, राइट हैंड पाम रूल, बिल्कुल हम रिवाइज कर रहे हैं। और ये जो है लेफ्ट हैंड रूल, तो लेफ्ट हैंड रूल में बल बिल्कुल वही मैंने बिल्कुल आप लोगों को दिखा बताया था। एक क्या बोलती तू, तो ये एक क्या बोलती तू, ये बोलती कि मैं हूं चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा। और यहाँ पर जो है ये बिल्कुल आवेशित कण की गति की दिशा है, आवेशित कण की गति की दिशा वी वेग से गति कर रहा है, मतलब कि आई धारा बह रही है। और ये जो है चुंबकीय बल की दिशा जो है हमारे यहाँ पर अंगूठे की तरफ है। तो बिल्कुल इनको आप लोगों को ध्यान में रखना है। और ये आप लोगों ने अगर ध्यान में रख लिया, ठीक है, तो इसके बाद आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर मान लो कि क्या हो रहा है, जैसे कि अब हम लोगों ने कुल बल के बारे में तो बात कर लिया, ठीक है, कुल बल के बारे में हम लोगों ने बात कर लिया, ठीक।
यहाँ पे फिर मान लो कि जैसे कि अगर ये जैसे कि हम लोगों ने लिया था कि ये जो चुंब ये चुंबकीय क्षेत्र और इन दोनों के बीच का कोण अगर ये थीटा कोण अगर क्या है यहाँ पर अगर क्या है थीटा कोण बराबर क्या है नाइन आ, क्या क्या है ये मान लो कि इन दोनों के बीच का कोण क्या है शून्य है, अगर मान लो क्या है इन दोनों के बीच का कोण अगर क्या है शून्य है, तो यहां पर ये वाला जो लॉरेंज चुंबकीय बल होगा क्या होगा, जो लॉरेंज चुंबकीय बल होगा जो साइन जीरो होता है हमारा वो कितना होता है, साइन जीरो बराबर हमारा जीरो होता है। तो यहां से हमारा क्या हो जाएगा कि इन दोनों के बीच का चुंबकीय बल क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। इसका मतलब क्या हो जाएगा, यहाँ पर ये हो रहा है कि चुंबकीय क्षेत्र में जो आवेश गति कर रहा है उसका वेग और चुंबकीय क्षेत्र दोनों ही क्या है एक समान दिशा में है, और एक समान दिशा में होने के कारण क्या है अब यहाँ पर कोई भी चुंबकीय बल कार्य नहीं कर रहा है। और अगर इसका दूसरा केस भी देख लो, दूसरे केस में अगर क्या हो जाएगा थीटा बराबर नब्बे डिग्री हो जाएगा, मतलब दोनों ही एक दूसरे के लंबवत हो जाएंगे। तो जब दोनों ही एक दूसरे के लंबवत हो जाएंगे तो यहाँ पे हम लोगों को जो चुंबकीय बल मिलेगा वो अधिकतम चुंबकीय बल मिलेगा। सारी चीजें हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस कर ली है, पर हम दोबारा पढ़ रहे हैं क्योंकि हम लोगों को यहाँ पर साइक्लोट्रॉन के कॉन्सेप्ट में और उसके पहले हम लोगों को आवेशित कण की गति चुंबकीय क्षेत्र में किस प्रकार से होती है जब हम उसको बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में लेकर के जाते हैं तब। इसके पहले जब हम पढ़ रहे थे तो वहां पर क्या हो रहा था कि आवेशित कण की गति की वजह से चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो रहा था और उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र का परिमाण हम ज्ञात कर रहे थे। यहां पर क्या कर रहे हैं, पहले से चुंबकीय क्षेत्र मौजूद है, उस चुंबकीय क्षेत्र में अगर हम लोग किसी आवेशित कण को क्या करा रहे हैं, गति करा रहे हैं, तो जो बेसिक बल है, बेसिक जो नियम है, बेसिक नियम सारे के सारे क्या रहेंगे, बेसिक जितने भी नियम है सारे के सारे वही रहेंगे, बस अंतर क्या आएगा कि मतलब कि यहाँ पर जो है अंतर इतना ही आएगा कि यहाँ पे बाह्य चुंबकीय क्षेत्र है और इस चुंबकीय क्षेत्र का जो परिमाण है वो क्या रहेगा, पहले से हमारे पास मौजूद रहेगा, और हमको यहाँ पर हर जगह ज्ञात क्या करना होगा, चुंबकीय बल का मान ज्ञात करना होगा। ठीक है, अच्छा ये हो गया। दूसरा यहाँ पर ये भी देख लो कि मान लो जो चुंबक आवेशित कण जैसे कि गति कर रहा है, मान लो कि ये क्या है, ये आवेशित कण है और ये आवेशित कण गति कर रहा है। अगर मान लो कि क्या हुआ कि इसकी मान लो कि इस आवेशित कण की जो गति है वो क्या हो गई, शून्य हो गई, मतलब कि ये इसका कोई वेग ही नहीं है, जीरो हो गया। तो वेग शून्य हो गया मतलब क्या हो जाएगा, सीधा सीधा आप लोगों का इसका जो चुंबकीय बल है, क्या चुंबकीय बल है, क्या हो जाएगा, वो शून्य हो जाएगा। क्योंकि चुंबकीय बल या चुंबकीय क्षेत्र हम लोगों को कब प्राप्त होता है, गतिमान आवेश के लिए प्राप्त होता है। रुके हुए आवेश के लिए तो हम लोगों ने इसके पहले वाले चैप्टर में, फर्स्ट सेकंड चैप्टर में ऑलरेडी पढ़ लिया है, वहां पर सिर्फ और सिर्फ हमको विद्युत क्षेत्र प्राप्त होता है, पर यहां पर हम लोगों को जो है गतिमान आवेश के कारण चुंबकीय क्षेत्र प्राप्त होता है। आवेश की गति अगर शून्य हो गई तो वहां पर क्या हो जाएगा, चुंबकीय क्षेत्र जो है शून्य हो जाएगा। ठीक है, अब जैसे कि ये मेन चीज आप लोगों को पढ़ना है, यहां पर मैं क्या बताना चाह रही हूं आप लोगों को, जैसे कि मान लो आपके पास क्या है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र है, ठीक है, क्या है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र है, और यहाँ पे हमको क्या करना है, आवेशित कण को क्या करना है, गति कराना है। तो यहाँ पर हम जब गति कराते हैं तो जैसे कि मैंने आप लोगों को चुंबकीय बल में ऑलरेडी यहाँ पर बताया था कि अगर मान लो कि ये गति कर रहा है तो अगर थीटा बराबर जीरो है, ठीक है, तो दोनों क्या है, चुंबकीय क्षेत्र और यहाँ पर गतिमान आवेश के कण की दिशा समान है। थीटा बराबर नब्बे डिग्री है तो क्या है यहाँ पर बिल्कुल एक दूसरे के लंबवत है। और अगर इन दोनों के बीच थीटा कोण बना तो तो हर बार इन तीनों ही केस में, एक पहले वाले केस में जब दोनों की दिशा एक जैसी रहेगी, ये दूसरा वाला केस, इसमें जो है कण की गति की दिशा और चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की दिशा एक दूसरे के अभिलंबवत है। और मान लो कि दोनों के बीच का कोण थीटा रहा तो इन तीनों ही केस में अलग अलग पथ पर गति करेगा। तो इसको ही अभी हम लोग जो है सीखने वाले हैं और इसको सीखेंगे। जितने भी नियम अभी तक हम लोगों ने पढ़े हैं उसी की मदद से हम लोग इस कॉन्सेप्ट को समझेंगे। तो जैसे कि यहाँ पर पहला वाला कॉन्सेप्ट आप लोगों के सामने है कि जब आवेशित कण चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में प्रवेश करता है, कब प्रवेश, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में प्रवेश करता है, मतलब कि यहाँ पर आपका थीटा बराबर क्या हो जाएगा, जीरो डिग्री, और ये बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की दिशा थी और आवेशित कण को अगर हम इसी की दिशा में क्या करा दे, गति करा दे, तो किस तरह का पथ बनेगा ये हम लोगों को देखना है, क्या होगा वहां पर, इसको हम डिटेल में समझेंगे। दूसरा केस है कि जब आवेशित कण चुंबकीय क्षेत्र की दिशा के लंबवत प्रवेश करता है, मतलब कि अगर मान लो कि ये चुंबकीय क्षेत्र की दिशा है और ये आवेशित कण इसके लंबवत प्रवेश किया वी वेग से, तब यहां पर किस तरह से चुंबकीय बल लगेगा, और चुंबकीय बल तो इन दोनों के लंबवत ही लगेगा हमेशा, पर यहां पर किस तरह से पथ की गति होगी, मतलब किस पथ पर आवेशित कण गति करेगा, आवेशित कण की गति कैसी होगी, तो इस गति को ही हम लोगों को समझना है। और बिल्कुल ये आता है आप लोगों को एग्जाम में पूछता है कि आवेशित कण की गति के बारे में आप लोगों को एक्सप्लेन करने के लिए दो नंबर का पूछेगा, पर पूछेगा, ध्यान रखना है आप लोगों को इसके बारे में। जब आवेशित कण चुंबकीय क्षेत्र से किसी कोण पर गति करता है, मतलब कि थीटा कोण पर गति करता है, मान लो कि ये चुंबकीय क्षेत्र की दिशा है, बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, और ये आवेशित कण क्या कर रहा है यहाँ पर, आवेशित कण यहाँ पर थीटा कोण में अगर प्रवेश कर रहा है, तब कैसा जो है पथ होगा, इस आवेशित कण की गति का पथ कैसा होगा, इसको वन बाय वन हम लोग समझेंगे। जैसे कि यहाँ पर सबसे पहले हम लोगों को बोल रहा है बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में हम क्या कराते हैं, किसी आवेशित कण को प्रवेश कराते हैं। तो सबसे पहले बाह्य चुंबकीय क्षेत्र, तो जैसे कि इस तरह से जब चुंबकीय क्षेत्र हम बनाते हैं क्रॉस करके, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा किधर होती है, क्रॉस का मतलब होता है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा है अंदर की ओर, ठीक है। पर यहाँ पर इस तरह से जो मैं ड्रॉ कर रही हूँ ना, ये किसको प्रदर्शित करता है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र को प्रदर्शित करता है। किसको प्रदर्शित करता है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र। जैसे आप लोग पहला चैप्टर पढ़े थे तो वहां पर आप लोगों ने एक समान विद्युत क्षेत्र लिया था, तो एक समान विद्युत क्षेत्र कैसे बनता था, ये देखो ऐसे बनता था। ये क्या बनता था, एक समान विद्युत क्षेत्र बनता था। जब हमको एक समान चुंबकीय क्षेत्र बनाना होता है तो इस तरह से हम क्या करते हैं, पेपर पर ड्रॉ करते हैं, और ये क्रॉस जो है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को किधर प्रदर्शित करता है, अंदर की ओर प्रदर्शित करता है। किधर प्रदर्शित करता है, अंदर की तरफ प्रदर्शित करता है, ठीक है।
अब जब चुंबकीय क्षेत्र की दिशा अंदर की तरफ है, ठीक है, अब यहां पर जब आ, इसमें क्या कर रहा है, आवेशित कण अगर प्रवेश कर रहा है तो किसकी दिशा में प्रवेश कर रहा है, क्षेत्र की दिशा में ही प्रवेश कर रहा है। मतलब यहां पर जैसे कि अगर अंदर की ओर यहां पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा है, ठीक है, अंदर की ओर मैं ऐसे बना देती हूँ कि ये अंदर है, ठीक है, ये अंदर है, बिल्कुल अंदर को मैं दिखा नहीं सकती, नहीं तो मेरे को अपना पेन जो है क्या करना पड़ेगा, अपने पेन को जो है बोर्ड के अंदर घुसाना पड़ेगा और बिल्कुल एक होल हो जाएगा, ठीक है। तो ये चुंबकीय क्षेत्र की दिशा मान लो क्या है, अंदर की तरफ है, और आवेशित कण और चुंबकीय क्षेत्र दोनों क्या कर रहा है, एक ही दिशा में गति कर रहा है, तो बिल्कुल दोनों की दिशा एक है। तो यहाँ पे आवेशित कण का वेग v, ठीक है, ये जस्ट शो करने के लिए है आप लोगों का, दोनों की दिशा अंदर की ओर, थीटा बराबर शून्य। तो जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि जब इस तरह से होगा तो आप लोगों का चुंबकीय बल बराबर क्या हो जाएगा, Q V B sine theta, और हम जानते हैं कि साइन जीरो का मान क्या होता है, Q V B sine zero का मान होता है जीरो, जिसकी वजह से आप लोगों को यहाँ पर जो चुंबकीय बल का मान है वो क्या मिलेगा, शून्य मिलेगा। मतलब कि अगर दोनों ही एक ही दिशा में प्रवेश करेगा तो आवेशित कण पर किसी भी प्रकार का कोई भी बल कार्य नहीं करेगा। अब क्योंकि किसी भी प्रकार का कोई बल कार्य नहीं कर रहा है तो यहाँ पर जो आवेशित कण जिस दिशा में चल रहा है उसी में क्या करेगा, निरंतर चलता ही रहेगा, क्योंकि यहाँ पर तो कोई चुंबकीय बल है ही नहीं। अगर चुंबकीय बल होता तो क्या करता, वो इस आवेशित कण की दिशा को मोड़ने का प्रयास करता, दिशा को बदल देता। जैसे कि मान लो कि फुटबॉल जमीन में जा रहा है, ये देखो फुटबॉल जमीन में जा रहा है, ठीक है, सिंपली ये जमीन में जा रहा है और वहां पर बाह्य बल लगाने वाला कोई है ही नहीं, मतलब कि चुंबकीय क्षेत्र, क्योंकि चुंबकीय क्षेत्र ही बाह्य क्षेत्र है जिसकी वजह से चुंबकीय बल लग रहा था, बट यहाँ पर सेम सेम दिशा में होने के कारण कोई बल नहीं लग रहा है। और जब यहाँ पर कोई बल नहीं लग रहा है तो वेग आ, मतलब आवेशित कण जिस दिशा में आगे बढ़ रहा है उसी दिशा में लगातार बढ़ता रहेगा, लगातार बढ़ता रहेगा, जिसकी वजह से इसका जो पथ होगा वो कैसा होगा, सरल रेखीय पथ होगा। इसका पथ कैसा होगा, सरल रेखीय पथ होगा। तो सवाल पूछेगा कि सरल रेखीय पथ कब होगा, तो आप लिख सकते हो वहां पर कि जब आवेशित कण की जो गति है वो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में अगर होगा, बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में अगर उसकी दिशा में ही अगर आवेशित कण प्रवेश करेगा तो वहां पर कैसा गति होगा, सरल रेखीय पथ में गति होगा। ठीक है, ध्यान से सुन रहे हो सभी बच्चे, तनु, तनु, श्वेता, रोशनी, अभिषेक, अभी जल्दी सारे बच्चे ध्यान से सुन रहे हो कि नहीं? हाँ, समझ में आ रहा है? देखो बहुत इंटरेस्टिंग है और ध्यान से आप लोगों को सुनते जाना है। दूसरा वाला तो और इंटरेस्टिंग है और ये है मोस्ट इंपॉर्टेंट, क्योंकि सबसे ज्यादा आप लोगों को यही एग्जाम में पूछता है कि जब आवेशित का चुंबकीय क्षेत्र की दिशा के लंबवत प्रवेश करता है, तो भाई सबसे पहले तो हम बना लेते हैं अपना एक समान चुंबकीय क्षेत्र। ये है मेरा क्या, एक समान चुंबकीय क्षेत्र, एक समान चुंबकीय क्षेत्र। अब मान लो कि यहां पर क्या करेगा, लंबवत प्रवेश करेगा।
तो अब यहां पर दिशा कैसी है, अब यहां पर दिशा कैसी है, अंदर की तरफ है, ठीक है। तो अंदर की तरफ है तो मान लो ये जो है आपकी क्या है, ये गतिमान आवेश है और ये जो है इस तरह से लंबवत प्रवेश कर रहा है, मतलब कि यहाँ पर अंदर की तरफ चुंबकीय क्षेत्र की दिशा है। मान लो कि यहाँ पर मैं लिख देती हूँ कि लंबवत प्रवेश कर रहा है, मतलब दोनों के बीच का कोण कैसा है, नब्बे डिग्री का कोण है, ठीक है, नब्बे डिग्री का कोण है। तो यहाँ पर आपका जो चुंबकीय बल होगा एफ एम, वो क्या हो जाएगा, क्यू वी बी हो जाएगा। आपको जब डेरिवेशन आएगा तो पूरा लिखना है आपको। साइन नाइंटी डिग्री बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ पे साइन नाइंटी डिग्री बराबर क्या होता है, एक होता है, तो ये हो जाएगा क्या, Q V B F M, ये हो जाएगा क्या, अधिकतम बल हो जाएगा, ठीक है, अधिकतम अधिकतम चुंबकीय बल, ठीक। अब यहां पर अधिकतम चुंबकीय बल जो होगा लंबवत लगेगा, तो मान लो कि ये जो है चुंबकीय बल की दिशा है, क्या है ये, चुंबकीय बल की दिशा, ठीक है। अब क्या हुआ, अब चुंबकीय बल जो है इस आवेशित कण पर इधर की तरफ लग रहा है लंबवत, ठीक है। तो क्या करेगा वो, उसको धक्का मारने का प्रयास करेगा। किसको धक्का मारेगा, आवेशित कण को धक्का मारेगा, ठीक है। तो क्योंकि आवेशित कण को धक्का मारेगा तो इसका जो पथ है, इसका पथ सरल रेखीय ना होकर के इसका पथ जो है क्या हो जाएगा, बदल जाएगा, इसका पथ बिल्कुल जो है बदल जाएगा। और यहाँ पर जैसे मान लो कि पहुंचा, तो यहाँ पर जो है क्या हो गया, यहाँ पर आवेशित कण का वेग जो है इस दिशा में हो गया। देखो परिमाण वही रहेगा, केवल और केवल क्या बदल रहा है, यहाँ पर वेग बदल रहा है। और यहाँ पर फिर से इसके लंबवत आपका चुंबकीय बल लगेगा, तो इसके लंबवत चुंबकीय बल की दिशा जो है इस प्रकार से हो जाएगी। पुनः ये आवेशित कण की दिशा को भटकाएगी, बदल देगी। तो आवेशित कण की दिशा बदलेगी, तो यहाँ पर कैसे बदलेगी ये, बिल्कुल फिर से ये दिशा बदलेगी। तो यहां पर आ गई, मान लो यहां पर आ गई, तो यहां पर ये जो है अब ये चुंबकीय बल की दिशा, चुंबकीय बल जो है ये इस तरफ मुड़ गया, मोड़ दिया। चुंबकीय बल का क्या जादू है देख लो, जब चुंबकीय बल नहीं लग रहा था तो कोई जादू नहीं चल रहा था, और बिना जादू के ये क्या हो रहा था, बिल्कुल सरल रेखीय पथ में कैसी गति कर रहा था, सीधी रेखा में गति कर रहा था। पर देखो यहाँ पर तो ये मुड़ गया, मुड़ गया, और इस आधे मोड़ में ये किस तरह के पथ में गति किया, तो आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पर जो पथ बना ये कैसा पथ बना, बिल्कुल यहाँ पे वृत्तीय पथ बन रहा है। और मान लो कि इधर मैं जो है पूरे के पूरे चुंबकीय क्षेत्र को एक्सटेंड कर देती हूँ, ठीक है, इधर पूरा चुंबकीय क्षेत्र है, ठीक है, ये क्या है, पूरा चुंबकीय क्षेत्र है। तो इसी तरह से क्या करेगा ये चुंबकीय क्षेत्र में क्या करेगा, बिल्कुल आवेशित कण को कैसे पथ में गति कराएगा, ये बिल्कुल लगातार ये ऐसे ही करता रहेगा, करता ही रहेगा, करता ही रहेगा, और ये कराएगा क्या, क्या बन गया ये, क्या बन गया ये, कैसा पथ बन गया, कैसा पथ बन गया ये, कौन बताएगा कैसा पथ बन गया? तो बिल्कुल इस तरह से क्या करेगा, अगर लंबवत प्रवेश करेगा तो ये वृत्तीय पथ बनाएगा और इसके रिलेटेड क्वेश्चन आता ही आता है। अगर नीट का एग्जाम है तो वहां पर भी पूछेगा, नीट के एग्जाम में भी पूछेगा आप लोगों को, और अगर आप लोग बोर्ड्स का एग्जाम दिला रहे हो तो वहां पर भी ये एक्सप्लेनेशन में आप लोगों को बिल्कुल पूछा जाता है। तो डायग्राम आपको एकदम नीट एंड क्लीन बनाना है, काफी सुंदर अगर आप बोर्ड का एग्जाम दे रहे हो तो। और अगर बोर्ड का एग्जाम नहीं दे रहे हो तो आप लोगों को क्या करना है, कॉन्सेप्ट को अच्छे से जो है आपको समझना है, ठीक है। अब जैसे कि यहां पर आप लोग ये जो ग्रीन कलर की लाइन देख पा रहे हो, जैसे कि यहां पर पहुंचा तो बल की दिशा क्या हो जाएगी, इधर हो जाएगी। अब कुछ ग्यारहवीं का याद करो, आप ग्यारहवीं का याद करो, आप लोगों ने गति के नियम वाला चैप्टर पढ़ा होगा, आप लोगों ने आ, समतल में गति वाला चैप्टर पढ़ा होगा, वहां पे आप लोगों ने वृत्तीय पथ के बारे में पढ़ा होगा, वृत्ताकार गति के बारे में पढ़ा होगा। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो कि ये जो वृत्ताकार गति, यहाँ पर वृत्तीय पथ जो बना रहा है, यहाँ पर बल जो है हर बार किधर कार्य कर रहा है, यहाँ पर मान लो कि इसका कोई केंद्र है और केंद्र की तरफ बल कार्य कर रहा है, और इस बल को हम लोग क्या बोलते हैं, इस बल को हम बोलते हैं अभिकेंद्रीय बल। क्या बोलते हैं इसको, अभिकेंद्रीय बल। तो बिल्कुल आप लोग देख पा रहे हो यहाँ पर डायग्राम में अभिकेंद्रीय बल हो गया ये, ठीक। आ, इसको हम लिख लेते हैं थोड़ा इधर, अभिकेंद्रीय बल कार्य कर रहा है और यहाँ पर ये जो अभिकेंद्रीय बल कार्य कर रहा है ना, चुंबकीय क्षेत्र में कार्य कर रहा है, ये जो अभिकेंद्रीय बल होगा जो हमारे, क्योंकि देखो यहाँ पर वेग के और चुंबकीय क्षेत्र के अभिलंबवत हमको चुंबकीय बल मिल रहा था, ठीक है। तो ये जो अभिकेंद्रीय बल है वो और कुछ नहीं, चुंबकीय बल ही हमारा क्या है, अभिकेंद्रीय बल है। क्या है, चुंबकीय बल ही हमारा क्या है, अभिकेंद्रीय बल है। तो हम लोगों को यहाँ पर चुंबकीय बल का जो है पहले से मिल चुका है, ये बिल्कुल इसी का इस्तेमाल करेंगे। और अगर अभिकेंद्रीय बल की बात करें तो अभिकेंद्रीय बल को हम प्रदर्शित करते हैं किससे, एफ ऑफ सी से प्रदर्शित करते हैं। और अभिकेंद्रीय बल का मान क्या हो रहा था, वृत्ताकार गति में एम वी का वर्ग बटे आर. क्या था, एम वी का वर्ग बटे आर. और ये आर क्या है यहाँ पर, ये जो है इस वृत्तीय पथ की त्रिज्या है। वी तो वेग है आवेशित कण की गति का, एम जो है आवेशित कण का द्रव्यमान होगा, और ये क्या है यहाँ पे अभिकेंद्रीय बल एम वी का वर्ग बटे आर. अब चूंकि दोनों क्या है एक दूसरे के बराबर है तो ये क्या हो जाएगा यहाँ पर, यहाँ पर हो जाएगा अभिकेंद्रीय बल जिसको हम एफ सी से प्रदर्शित करते हैं, एफ सी बराबर हो जाएगा चुंबकीय बल एफ एम के, और यहां से आपका अभिकेंद्रीय बल एम वी का वर्ग बटे आर, और चुंबकीय बल क्या हो जाएगा क्यू वी बी, अभिलंबवत के केस में क्यू वी बी हो जाएगा। और यहां से क्या देखो क्या कट रहा है, क्या निकल रहा है, क्या हो जाएगा, हाँ ये वेग हट रहा है, ये वेग का वर्ग हट गया और ये हो गया क्या, हमको निकालना क्या है, यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, आर बराबर एम वी बटे क्यू बी। तो यहाँ पर जो वृत्तीय पथ है, तो इस वृत्तीय पथ की त्रिज्या के लिए आप लोगों को फाइनल एग्जाम में बिल्कुल न्यूमेरिकल पूछता है। वृत्तीय पथ की त्रिज्या के लिए आप लोगों को फाइनल एग्जाम में न्यूमेरिकल पूछता है। क्या हो गया, न्यूमेरिकल के लिए आप लोगों को ये क्या मिल गया, एम वी बटे क्यू बी मिल गया। क्या मिल गया, एम वी बटे क्यू वी क्यू बी मिल गया। ये तो वृत्तीय पथ की त्रिज्या हो गई, ठीक है। अब वृत्तीय पथ में आप लोग याद करो कि यहाँ पर जो है बिल्कुल इसका जो है कोणीय आवृत्ति भी होगा। वृत्तीय पथ जब बना रहा है तो इसका क्या होगा, कोणीय आवृत्ति भी होगा। तो इस वेग और कोणीय आवृत्ति के बीच में क्या रिलेशन होता है, v बराबर ओमेगा r होता है, ठीक है। ये क्या है, ओमेगा। तो v बराबर ओमेगा, यहाँ पर ओमेगा क्या है लिख देती हूं मैं, ओमेगा जो है वो है कोणीय आवृत्ति, ठीक है, कोणीय आवृत्ति, ठीक। तो यहां से अगर हम इसको लिखना चाहे तो इसको हम लिख सकते हैं क्या, v बटे आर बराबर हम क्या लिख सकते हैं, ओमेगा लिख सकते हैं। अब इस सूत्र में अगर हम v बटे आर लिखें तो यहां से v बटे आर बराबर क्या हो जाएगा, इधर पक्षांतर करोगे तो q भी ऊपर चला जाएगा और m नीचे आ जाएगा। ये हो जाएगा क्या, q b बटे m हो जाएगा। तो यहां से हम लोगों को क्या मिल जाएगा, कोणीय आवृत्ति का सूत्र मिल जाएगा q b बटे m। क्या मिल जाएगा, क्यू बी बटे एम। ये हम लोगों को कोणीय आवृत्ति का सूत्र मिल गया और इसको भी बॉक्स बना करके लिख लो। बिल्कुल ये जो सूत्र है वो भी आपके काम का है और इन सूत्र का जो निगमन हम कर रहे हैं इसके रिलेटेड न्यूमेरिकल आप लोगों को पूछा ही जाता है, ठीक है। इसके रिलेटेड न्यूमेरिकल आप लोगों को पूछा जाता है। और कोणीय आवृत्ति ये क्या है, कोणीय आवृत्ति ये जो है रेखीय आवृत्ति के रिलेशन में ये होता है two pi nu, two pi nu. ये क्या है, रेखीय आवृत्ति, ठीक है। ये क्या है, रेखीय आवृत्ति न्यू जिसको हम बोलते हैं। अब यहाँ पर ये जो है ये जो है ये ओमेगा का अगर हम जो को मान मिला है उसको हम इक्वेट कर सकते हैं, ठीक है, इसको हम इक्वेट कर सकते हैं। और यहाँ पर हम लोगों को निकालना क्या है, मेन मुद्दा आवर्तकाल निकालना है, क्योंकि जब यहाँ पर आवेशित कण कैसी गति कर रहा है, आवेशित कण यहाँ पर वृत्तीय पथ में गति कर रहा है, ठीक है। तो वृत्तीय पथ में गति करते समय, ठीक है, इसका कुछ ना कुछ आवर्तकाल भी होगा। तो यहाँ से हम लोगों को आवर्तकाल का रिलेशन क्या मिल जाएगा, यहाँ से आवर्तकाल का रिलेशन हम लिख सकते हैं टी बराबर क्या हो जाएगा, एक तो वो एक बटे कोणीय आवृत्ति और एक बटे कोणीय आवृत्ति अगर मैं इसको इधर लिखूंगी, ठीक है, जैसे कि ये जो लिखा है इसको आप कैसे लिख सकते हो, टू पाई बटे ओमेगा, है ना, टू पाई बटे ओमेगा, ये क्या हो जाएगा, एक बटे आवृत्ति, ये किसके बराबर होता है, आवर्तकाल के बराबर होता है, ठीक है, आवर्तकाल के बराबर होता है। और यहाँ पर हमारे पास क्या है, मतलब कि हमको रिलेशन क्या मिला, आवर्त आवर्तकाल बराबर टू पाई बटे ओमेगा, ये मिला हमको रिलेशन। अब ये रिलेशन जो हम लोगों को मिला ये तो हर जगह आप लोगों का काम आता है, आएगा भी आगे। तो यहाँ पर हम मान रख देते हैं किसका, ओमेगा का। तो यहाँ से आवर्तकाल बराबर क्या हो जाएगा, टू पाई बटे क्यू बी और एम जो है ऊपर चला जाएगा, और ये हमको क्या मिल गया, आवर्तकाल के लिए सूत्र मिल गया। किसके लिए सूत्र मिल गया, आवर्तकाल के लिए सूत्र मिल गया। और ये सब हम लोग इसलिए पढ़ रहे हैं, बिल्कुल ये जो आवेशित कण की जो गति है बिल्कुल इंपॉर्टेंट तो है ही, और जब हम लोग अभी साइक्लोट्रॉन पढ़ेंगे तो वहां पर भी साइक्लोट्रॉन में आवेशित कण की गति जो है वृत्तीय पथ में होती है, तो वहां पर भी अगर आप लोगों को आवर्तकाल निकालने के लिए पूछेगा साइक्लोट्रॉन का, तो उसके लिए भी आप लोग जो है बिल्कुल इसी फॉर्मूला का इस्तेमाल करोगे, कोणीय आवृत्ति के लिए भी और बिल्कुल त्रिज्या के लिए भी जो है आप लोग इस तरह के फॉर्मूला का जो है इस्तेमाल करोगे। हाँ बिल्कुल। अब जैसे कि यहाँ पर जो है ये जो वृत्तीय पथ है, ये जो वृत्तीय पथ है वो किस पर निर्भर कर रहा है, यहाँ पर ये वृत्तीय पथ इस वेग पर निर्भर कर रहा है। अगर वेग का मान क्या होगा, अगर जो हमारा वेग है, वेग अगर ये जो है अधिक होगा, ठीक है, तो ये क्या करेगा, ये बड़ा वृत्त बनाएगा। कैसा वृत्त बनाएगा, बड़ा वृत्त बनाएगा, ठीक है। और अगर मान लो कि क्या होगा, वेग का मान जो है कम होगा, तो यहाँ पर जो वृत्तीय पथ है ये कैसा वृत्त बनाएगा, छोटा वृत्त बनाएगा। कैसा वृत्त बनाएगा, छोटा वृत्त बनाएगा। देखो मैंने बहुत ही इंपॉर्टेंट आप लोगों को बहुत, बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स आप लोगों को बताए हैं, बहुत सारे आप लोगों को फॉर्मूला बताए हैं, तो I am sure आप लोगों को क्या होगा, आप लोगों को कंफ्यूजन होगा। कोई दिक्कत नहीं है श्वेता, कोई बात नहीं सलोनी, कोई बात नहीं तनु बेटा, कोई बात नहीं आस्था, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आराम से देखो, आराम से सुंदर सा डायग्राम बनाओ और बिल्कुल हम विद इन अ सेकंड्स आगे बढ़ेंगे और बिल्कुल अच्छे से नोट कर लो। अगर नोट हो गया है तो आप मेरे को जो है कमेंट्स में बता सकते हैं, बिल्कुल कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। चलो हो गया, आगे के फॉर्मूलाज भी सारे नोट कर लो। बिल्कुल मैंने one by one step by step सारे फॉर्मूला आप लोगों को बता दिए, कुछ भी मिस नहीं हुआ है। और ये फॉर्मूला शीट में भी नोट कर लेना, क्योंकि ये आप लोगों को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, मैंने ये स्लाइड में जितना भी फॉर्मूला लिखा है ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है और ये बिल्कुल पूछेगा ही पूछेगा एग्जाम में, इसके रिलेटेड क्वेश्चंस आप लोगों को मिलेंगे ही मिलेंगे। और ये हो गया। चलो अब हम लोगों को तीसरा आवेशित कण का गति का मार्ग पढ़ना है। तो तीसरे वाले में जो है यहाँ पर क्या बोल रहा है कि जब आवेशित कण जो है चुंबकीय क्षेत्र में, बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में किसी कोण पर गति करता है, मतलब कि अगर आवेशित कण की गति ये क्या है, मान लो कि चुंबकीय क्षेत्र की दिशा है, तो यहाँ पर आवेशित कण जो है वी वेग से जो है अगर मान लो कि थीटा कोण के साथ प्रवेश कर रहा है, बाह्य चुंबकीय क्षेत्र के साथ थीटा कोण बनाते हुए प्रवेश कर रहा है, तो आप लोग यहाँ पर चित्र में जो देख रहे हो ना, ये जो चित्र में यहाँ पर देख रहे हो ये है क्या, आवेशित कण, और यहाँ पर ये जो दिशा है यहाँ पर एक्स अक्ष पे ये चुंबकीय क्षेत्र की दिशा दिखाया है आप लोगों को, और यहाँ पर थीटा कोण बनाते हुए ये देखो ये जो है क्या है, थीटा कोण बनाते हुए क्या कर रहा है, थीटा कोण बनाते हुए वी वेग से, यहाँ पर थीटा कोण बनाते हुए वी वेग से जो है आवेशित कण क्या कर रहा है, चुंबकीय क्षेत्र में प्रवेश कर रहा है। तो इसके पीछे जो है क्या है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र है। अब इसकी ये वाली दिशा हम इसलिए नहीं बनाएंगे क्योंकि हम लोगों की जो है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा इस तरफ दर्शाई है, ठीक है। तो अंदर की ओर या बाहर की ओर अगर बताएंगे तो हम लोग प्रॉपर उसके पथ को नहीं दर्शा पाएंगे। तो इस वजह से आप लोगों को डायग्राम अगर बनाना है तो बिल्कुल इसी तरह से डायग्राम बनाना है, बना हुआ है बिल्कुल, मैंने समझाने के लिए बताया आप लोगों को। और इस प्रकार के पथ को हम लोग क्या बोलते हैं, कुंडलिनी मार्ग बोलते हैं। क्या बोलते हैं, कुंडलिनी, कुंडलिनी मार्ग। बिल्कुल जैसे कि आप लोगों ने तार को लपेटा था, जब आप लोगों ने परिनालिका पढ़ा तो बिल्कुल तार को जैसे आप लोगों ने लपेटा था, बिल्कुल उसी तरह से यहाँ पर क्या हो रहा है, इसी तरह से यहाँ पर जो है आवेशित कण जो है कुंडलिनी मार्ग में गति कर रहा है। कैसी गति कर रहा है, कुंडलिनी मार्ग में गति कर रहा है। तो देख लो अभी तक हम लोगों ने थीटा बराबर शून्य डिग्री के लिए भी पढ़ लिया था, थीटा बराबर हम लोगों ने नब्बे डिग्री के लिए भी पढ़ लिया, थीटा बराबर एक सौ अस्सी डिग्री के लिए भी वैसा ही होगा जैसे हम लोग जीरो डिग्री के लिए पढ़े हैं बिल्कुल। पर अगर इसके अलावा इनके अलावा इनके अलावा इनके अलावा अगर किसी और कोण से प्रवेश कर रहा है, थीटा कोण से अगर क्या कर रहा है, थीटा कोण से प्रवेश कर रहा है कौन, आवेशित कण चुंबकीय क्षेत्र में प्रवेश कर रहा है, तो इसके लिए यहाँ पर इस तरह से हम लोगों ने हम लोग देख सकते हैं कि कुंडलिनी मार्ग में गति करेगा। और यहाँ पर इस कुंडली मार्ग की अवश्य त्रिज्या भी होगी, कुंडलिनी मार्ग की त्रिज्या होगी, बिल्कुल ये होगी इसकी कुंडलिनी मार्ग की त्रिज्या, आप लोग देख पा रहे हो, ठीक है। अब यहाँ पर जो है हम लोगों ने r बराबर क्या निकाला था इसके पहले, एम वी बटे क्यू बी निकाला था। क्या निकाला था, एम वी बटे क्यू बी, ठीक है, r बराबर एम वी बटे क्यू बी। बस यहाँ पर अंतर ये आ जाएगा कि यहाँ पर जब हम कुंडलिनी मार्ग लेंगे, ठीक है, तो ये कुंडलिनी मार्ग तीन सौ साठ डिग्री में गोल गोल घूम रहा है, है ना, तो बिल्कुल आगे बढ़ रहा है, गोल गोल घूमते हुए क्या कर रहा है, आगे बढ़ रहा है, ठीक। तो यहाँ पर इस चीज को हटा दो, आगे बढ़ रहा है, ठीक। तो जैसे कि यहाँ पर ये है, तो इसका हम जो है साइन थीटा वाला हिस्सा लेंगे, इसके वेग का हम क्या करेंगे, साइन थीटा वाला हिस्सा लेंगे। मतलब कि जैसे कि ये वेग है, ठीक है, ये वेग है, इसको हम लोग दो घटक में डिवाइड करेंगे। जैसे ये थीटा कोण में प्रवेश कर रहा है तो यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में इसका जो वेग है वो क्या हो जाएगा, v cos theta हो जाएगा, और इसके अभिलंबवत क्या हो जाएगा, v sin theta हो जाएगा। और यहाँ पे हम लोगों ने v sin theta क्यों लिया है, तो v sin theta हम लोगों ने इसीलिए लिया है क्योंकि जनरली हम चुंबकीय क्षेत्र के अभिलंबवत क्या करते हैं, वेग को गति कराते हैं। तो बिल्कुल अभिलंबवत वाला घटक लेकर के हम क्या कर सकते हैं, अभिलंबवत वाला घटक लेकर के हम लोग यहाँ पर जो है कुंडलिनी मार्ग की त्रिज्या ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है। ये v sin theta क्या है, वेग का अभिलंबवत घटक। नोट कर लो, बिल्कुल डायग्राम भी बना लेना, मैं बिल्कुल साइड हो रही हूँ, चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो, नोट करना पक्का ही है आप लोगों को। अब एक चीज यहाँ पर जो लिखा हुआ है, ये त्रिज्या लिखा हुआ है, ये तो आप लोग देख आप लोगों ने देख लिया, त्रिज्या लिखा हुआ है, ये आर त्रिज्या। अब यहाँ पर इनके बीच का जो गैप है ना, इनके बीच का जो गैप है, जैसे बिल्कुल जो हो रहा है इस तरीके से घूम रहा है स्प्रिंग की तरह, स्प्रिंग नुमा संरचना है, स्पाइरल वाइंडिंग, जैसे आपकी कॉपी में स्पाइरल वाइंडिंग होता है, बिल्कुल उसी संरचना में है। इन दोनों के जो बीच का गैप है ना, ये क्या कहलाता है, पिच कहलाता है, ठीक है, पिच कहलाता है। तो बिल्कुल बस जानकारी के लिए मैंने बताया, बाकी आप लोग नोट कर सकते हो। ये तीन आप लोगों का हो गया, ठीक है, ये तीन आप लोगों का हो गया, पथ के बारे में हो गया। अब हम आगे जो है साइक्लोट्रॉन की तरफ आगे बढ़ रहे हैं और साइक्लोट्रॉन में हम लोगों को क्या करना होता है, आवेशित कण को उच्च ऊर्जा से आवेशित करना होता है। उच्च ऊर्जा से आवेशित करने के लिए हम क्या करते हैं, ये जो आवेशित कण जो हम पढ़ रहे हैं इसके वेग को हम क्या करते हैं, उच्च वेग से इसको क्या करते हैं, त्वरित करते हैं, जिसके लिए हमने साइक्लोट्रॉन बनाया। और उसमें जो आवेशित कण हम लेकर के जाते हैं उसको पहले हम छांटते हैं, ठीक है। कैसे छांटते हैं, तो वो हम छांटते हैं वेग वर्णक की सहायता से, वेग वर्णक की सहायता से, ठीक है। तो देखो अब यहां पर जैसे कि मैं आप लोगों को बता रही हूं, क्या साइक्लोट्रॉन के बारे में बता रही हूं, तो साइक्लोट्रॉन के बारे में हम लोगों को जरूरत क्यों पड़ी, तो बिल्कुल हमको इसकी जरूरत इसलिए पड़ी कि जब भी नाभिकीय संरचना के लिए शोध किया जा रहा था, मतलब खोज करी जा रही थी, तो हम लोगों को हमारे पास जो आवेशित कण है, ठीक है, हमारे पास जो आवेशित कण है, क्यू आवेशित कण है जिसको हम वी वेग से गति करवा रहे हैं, इसकी ऊर्जा की आवश्यकता हम लोगों को पड़ी, अति उच्च ऊर्जा की आवश्यकता पड़ी। जाहिर सी बात है कि ये वाली ऊर्जा गतिज ऊर्जा ही होगी क्योंकि गतिमान आवेशित कण है तो, ठीक है। अब इसकी अति उच्च ऊर्जा लाने के लिए, एनर्जी लाने के लिए हम लोगों को क्या करना पड़ा, आ, हम लोगों को इसको जो है उच्च वेग से क्या करना पड़ा, उच्च वेग से त्वरित करना पड़ा, ठीक है, उच्च वेग से त्वरित करना पड़ा। तो जब हम यहाँ पर उच्च वेग से आवेशित कण को त्वरित करेंगे तो यहाँ पर हम लोग कौन सा आवेशित कण लेंगे, तो यहाँ पर जो है हम लोग कण लेते हैं, धन आवेशित कण लेते हैं। कैसा आवेशित कण लेते हैं हम, धन आवेशित कण लेते हैं, ठीक है। अब धन आवेशित कण लेते हैं और इसको हम लोग मतलब कैसे सेलेक्ट करते हैं कि हम लोगों को कौन सा आवेशित कण चाहिए, तो ये वेग वर्णक जो है, ये जो है वेलोसिटी सेलेक्टर के नाम से जाना जाता है, इसको अंग्रेजी में हम बोलते हैं क्या, वेलोसिटी सेलेक्टर। इसका काम क्या होता है, इसका काम ये होता है कि जो हम साइक्लोट्रॉन इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है, वहां पर हम लोगों को एक समान वेग के कणों की आवश्यकता पड़ती है, जिनका कैसे आवेशित कण, धन आवेशित कण होने चाहिए और उनका वेग क्या होना चाहिए, एक समान होना चाहिए। तो होता क्या है कि मान लो कि यहाँ पर आवेशों का स्रोत है, जैसे कि मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में जो है एक डायग्राम दिखाया था, बिल्कुल आप लोगों को यहाँ से मैं दिखा देती हूँ। यहाँ मैंने आप लोगों को डायग्राम दिखाया था। इस डायग्राम में आप लोग देखो कि यहाँ पर जो है आवेशित कणों का स्रोत रखा हुआ है, ठीक है। तो इस आवेशित कणों के स्रोत से अगर मान लो कि हमारे पास बहुत सारे आवेशित कण आ रहे हैं, तो जब हमारे पास बहुत सारे आवेशित कण आएंगे तो क्या होगा, बहुत स्रोत से जब हमारे पास बहुत सारे आवेशित कण आएंगे तो हर आवेशित कण का क्या होगा, हर आवेशित कण का वेग अलग अलग होगा, ठीक है। क्या होगा, अलग अलग वेग होगा। जैसे कि ये स्रोत है, मान लो कि इसका we one है, इसका we to है और इसका क्या है we three है और इसका क्या है we four है मान लो, और यहाँ पर we to है मान लो, ठीक है। तो सबका अलग अलग है इस तरह से। तो होगा क्या, एक निश्चित दिशा में होने चाहिए, ठीक है। कैसे होने चाहिए, निश्चित दिशा में, निश्चित दिशा होनी चाहिए, ठीक है। और क्या होना चाहिए, देखो ये स्रोत है, स्रोत है हमारे पास। अब इसमें से क्या हो रहे हैं, आवेशित कण जो है बाहर निकल रहे हैं। तो आवेशित कण बाहर निकलेंगे, एक ही दिशा में निकलेंगे, परंतु इनका वेग क्या होगा, अलग अलग होगा। सब आवेशित कणों का वेग क्या होगा, अलग अलग होगा। तो हमको क्या चाहिए, एक जैसे वेग के कण चाहिए जिसकी दिशा भी एक ही हो, ठीक है। तो मान लो कि यहाँ पर जो है, मान लो कि we to और we four दोनों का जो वेग है, we to और we four, इन दोनों कणों का वेग क्या है, समान है, ठीक है, और इनकी दिशा भी एक है, ठीक है। तो इस तरह से हम क्या कर रहे हैं, इस वेग वर्णक की सहायता से हम लोग एक समान वेग वाले आवेशित कणों को जो है यहाँ पर चयन कर रहे हैं, चूज कर रहे हैं, ठीक है। तो ये क्या कहलाता है, वेलोसिटी सेलेक्टर कहलाता है। बस इसकी परिभाषा ही पूछेगा, और अगर आपको साइक्लोट्रॉन के बारे में लिखने के लिए आया तो वहां पर आप एक्सप्लेन करके लिख सकते हो कि प्रायः आवेशित कणों के स्रोत से, कहां से, स्रोत से हमको क्या मिलते हैं, आवेशित कण जो है निश्चित दिशा में मिलते हैं, परंतु सबके चाल क्या रहते हैं, अलग अलग, विभिन्न चालों से उत्सर्जित होते हैं, अलग अलग चाल रहते हैं। तो हमें उस दिशा में केवल एक ही चाल चाहिए। कैसी चाल चाहिए, निश्चित चाल। कैसा चाल चाहिए हमको, निश्चित चाल चाहिए। तो हमको अगर एक ही चाल के कण चाहिए तो उसके लिए हम क्या करते हैं, उसके लिए हम क्या करते हैं, आवेशित कणों का चयन करते हैं जिनका वेग एक जैसा होता है, और उसके लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं, वेलोसिटी सेलेक्टर यानी कि वेग वर्णक का इस्तेमाल करते हैं। तो बस इसकी परिभाषा ही पूछ सकता है, और वेग वर्णक का इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर इस वेग वर्णक की सहायता से, इस वेग वर्णक की सहायता से हमको कैसे मिलता है, आ, कैसे मिलता है हम लोगों को यहाँ पर आवेशित कण, तो इसके लिए मैं आप लोगों को बताना चाहूंगी।
कि यहाँ पर इस वेग मतलब कि जैसे कि यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा तो निश्चित है, ठीक है, मतलब वेग एक सम, मतलब इसको हमको चुंबकीय क्षेत्र में लेकर के जाना है, तो जैसे कि हम लोगों को यहाँ पर आवेशित कण मिल गए, ठीक है, क्या मिल गए हम लोगों को, आवेशित कण मिल गए। तो इनका वेग हम लोग कैसे निकालेंगे, इनका वेग तो जैसे कि यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र है, तो मान लो कि ये चुंबकीय क्षेत्र की दिशा है, तो विद्युत क्षेत्र की दिशा कैसी होगी, एक इस चुंबकीय क्षेत्र की दिशा के लंबवत। तो इतना याद रखना कि जो विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र है वो हमेशा जो है एक दूसरे की लंबवत दिशा में ही होता है, एक ही दिशा में दोनों कभी नहीं होता। चुंबकीय क्षेत्र और विद्युत क्षेत्र हमेशा क्या होता है, एक दूसरे के लंबवत दिशा में होता है, ठीक है। तो एक दूसरे के लंबवत दिशा में होता है। तो जैसे कि मैं आप लोगों को लॉरेंज बल पढ़ा रही थी, तो वहां पर ही मैंने आप लोगों को बता दिया था कि जो हमारा विद्युत बल और चुंबकीय बल है इनका परिमाण एक जैसा परंतु क्या होता है, विपरीत। मैं बोल रही हूं उसको लिखना है, इनका परिमाण एक जैसा परंतु क्या होता है, विपरीत होता है, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर क्या करूंगी, दोनों को अगर एक ही साइड में लिखूंगी तो यहाँ पर नेट बल कैसा होगा, नेट बल मतलब कि कुल चुंबकीय मतलब कि कुल बल जो है वो क्या हो जाएगा, शून्य होगा, क्योंकि परिमाण एक और विपरीत है। अब परिमाण एक और विपरीत है, इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पर इसका परिमाण एक है और विपरीत है, जैसे कि ये हो गया एफ ई बराबर एम एफ बी, ठीक है, इसका परिमाण समान है और विपरीत है, इसलिए हमारा क्या हो गया, कुल बल जो है वो क्या होगा, शून्य होगा। और हमारे पास चुंबकीय बल का, यहाँ पर विद्युत बल का हमारे पास पता है कि कितना होता है, एफ ई बराबर क्यू ई होता है, और चुंबकीय बल एफ एम बराबर क्या होता है, मैक्सिमम अधिक, यहाँ पर तो लंबवत की बात चल रही है तो क्या होता है, क्यू वी बी होता है, ठीक है। तो अगर हम दोनों को इक्वेट करेंगे तो यहाँ से क्या हो जाएगा, एफ ई बराबर एफ बी और यहाँ पर क्यू ई बराबर क्यू वी बी, ठीक है। तो यहाँ पर आवेश तो कट जाएंगे और ये जो है वेग आ जाएगा, हम लोगों को आवेश का वेग मिल जाएगा, विद्युत क्षेत्र बटे चुंबकीय क्षेत्र का परिमाण। ये क्या मिल गया हम लोगों को, आवेशित कण का वेग मिल गया, जिसको हम लोग क्या कर रहे हैं, वेग वर्णक की सहायता से हम चयन कर रहे हैं, जिसका वो वेग जो है इसका आप लोगों को जो है ये सूत्र मिलेगा, ठीक है। अब फाइनली हम बात करते हैं किसकी, साइक्लोट्रॉन की। तो भाई साइक्लोट्रॉन पढ़ने के लिए ही हम सारे अभी तक के जितने भी आ, हम लोगों ने कॉन्सेप्ट सीखे हैं वो बिल्कुल इसको सीखने के लिए ही हम यहाँ पर सीख रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो साइक्लोट्रॉन है, ये साइक्लोट्रॉन एक ऐसी युक्ति है, मतलब कि मैंने आप लोगों को पहले ही बताया था, आवश्यकता ही आविष्कार की जननी होती है। आपको नीट का एग्जाम क्रैक करना है, इसलिए आप हमारे वीडियो चैनल पे आ रहे हैं बिल्कुल, और क्लासेस इसी तरह से लगातार आते रहेंगे और आपको हम एग्जाम में अच्छे मार्क्स लाने के लिए आप लोगों के लिए इसी तरह से क्लासेस लेकर आते रहेंगे और आप लोगों के लिए मेहनत करते रहेंगे। बस शुरू से लेकर के आखिरी तक आप लोगों को क्लास में बने रहना है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। आपको मैंने शुरू में ही साइक्लोट्रॉन का डायग्राम दिखाया, रियल में कैसे दिखता है, तो बिल्कुल ये जो है रियल में ये ऐसे दिखता है, रियल में ये ऐसे दिखता है, है कि नहीं। तो बिल्कुल देखो यहाँ पर क्या है, ऊपर एक यहाँ पर आपको ब्राउन कलर का दिख रहा है, नीचे एक ब्राउन कलर का दिख रहा है, बीच में का ये जो हिस्सा है ये क्या है, साइक्लोट्रॉन। तो ये ऊपर और नीचे का जो हिस्सा है ना, ये क्या है, चुंबक है। ये क्या है, चुंबक, ठीक है। क्योंकि हम लोगों को यहाँ पर क्या चाहिए होता है, प्रबल चुंबकीय क्षेत्र चाहिए होता है। कैसा चुंबकीय क्षेत्र चाहिए होता है, प्रबल चुंबकीय क्षेत्र। तो मान लो ये उत्तरी ध्रुव है और ये दक्षिणी ध्रुव है, तो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा जो है इस प्रकार से हो जाएगी, प्रबल चुंबकीय क्षेत्र, ठीक है। और यहाँ पर अब और क्या चाहिए होता है हम लोगों को, विद्युत क्षेत्र चाहिए होता है, ठीक है। तो विद्युत क्षेत्र भी हम लोगों को चाहिए। तो बिल्कुल आप लोग जो है इस डायग्राम में देख सकते हो, इस डायग्राम में आप लोग देख सकते हो कि आपको यहाँ पर उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव दो चुंबक लगे हुए हैं, ठीक है। और यहाँ पर जो है हम लोगों को विद्युत क्षेत्र भी चाहिए होते हैं। तो विद्युत क्षेत्र जो हमको चाहिए वो कैसे विद्युत क्षेत्र होने चाहिए, देखो प्रबल विद्युत क्षेत्र हो गए और यहाँ प्रबल चुंबकीय क्षेत्र हो गए, और जो विद्युत क्षेत्र हमको चाहिए इसमें क्या होता है, आवृत्ति अति उच्च होनी चाहिए, क्योंकि हम लोगों को उच्च वेग से त्वरित कराना है। तो यहाँ पे कैसी होनी चाहिए, उच्च आवृत्ति होनी चाहिए। आवृत्ति का मैंने आप लोगों को कोणीय आवृत्ति का सूत्र बताया है, बिल्कुल वहीं से आप लोगों को साइक्लोट्रॉन की आवृत्ति जो है कैलकुलेट करनी है। उच्च आवृत्ति होनी चाहिए। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, ए सी स्रोत लगाते हैं, क्योंकि ए सी स्रोत जो है बिल्कुल आप प्रत्यावर्ती धारा चैप्टर पढ़ोगे तो आप वैसे दिष्ट धारा और प्रत्यावर्ती धारा दो प्रकार की धाराएं होती है, इतना तो आप लोगों को कम से कम पता ही होगा, ठीक है। जो प्रत्यावर्ती धारा होती है वो बार बार अपनी दिशा क्या करती है, बदलती है, और इसी वजह से यहाँ पर हम लोगों को आवृत्ति प्राप्त होती है। आवृत्ति के बारे बारे में आप लोगों ने ऑक्सीलेशन चैप्टर में दोलन में पढ़ा होगा कक्षा ग्यारहवीं में। तो वहां से हमको क्या है, यहाँ पर उच्च आवृत्ति का हमको विद्युत सोर्स लगाना है, विद्युत सोर्स हम लोगों ने लगाना है, लगाया है स्रोत। यहां से हम लोगों को उच्च आवृत्ति का क्या प्राप्त होगा, उच्च आवृत्ति का विद्युत क्षेत्र प्राप्त होगा, ठीक है। तो दो रिक्वायरमेंट है, ठीक है, दो रिक्वायरमेंट है हमारा। तो बिल्कुल ये तो मैंने आप लोगों को जो रियल इमेज दिखाया है उसके डायग्राम को दिखाते हुए ये मैंने बता दिया। वापस से हम अपने यहाँ पर जो है परिभाषा में आते हैं। साइक्लोट्रॉन एक ऐसी युक्ति है जिसका उपयोग आवेशित कणों के या आयनों को उच्च वेग में त्वरित करने के लिए किया जाता है। किस लिए किया जाता है, उच्च वेग में त्वरित करने के लिए किया जाता है। और या आवेशित कणों को उच्च ऊर्जा, कैसी ऊर्जा, उच्च ऊर्जा तक त्वरित करने के लिए प्रयोग में किया जाता है। और इसकी खोज कब हुई, तो सन उन्नीस सौ चौंतीस में ई ओ लॉरेंज और एम एस लिविंगस्टन नाम के वैज्ञानिक ने की थी। और इन्होंने क्यों की, तो बिल्कुल आवश्यकता ही आविष्कार की जननी थी, जननी थी। यहाँ पर भी नाभिकीय संरचना पर ये लोग क्या कर रहे थे, शोध कर रहे थे। क्या कर रहे थे, नाभिकीय संरचना पर ये लोग शोध कर रहे थे। तो वहां पर क्या हुआ, यहाँ पर उच्च ऊर्जा के आवेशित कण की आवश्यकता हुई। तो उन्होंने क्या किया कि उन्होंने एक साइक्लोट्रॉन नाम के एक युक्ति का निजात किया, जिसका उपयोग किया जाता है आवेशित कण को उच्च ऊर्जा प्रदान करने के लिए या उच्च वेग से त्वरित करने के लिए। तो जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि अगर हम लोगों को किसी आवेशित कण को उच्च वेग से त्वरित करना है तो सबसे पहले तो हम लोगों को उस उच्च, मतलब कि एक समान निश्चित वेग के जो है हम लोगों को आवेशित कण का चयन करना होता है, जिसके लिए हम वेग वर्णक का इस्तेमाल करते हैं। और यहाँ पर जो हम कण लेते हैं वो धन आवेशित कण लेते हैं। कैसा कण लेते हैं हम? धन आवेशित कण लेते हैं। तो मान लो कि यहाँ पे हम धन आवेशित कण अल्फा ले रहे हैं, तो आप लोग इस डायग्राम में देख सकते हो यहाँ पर प्रबल चुंबकीय क्षेत्र और उच्च आवृत्ति का हम लोगों को विद्युत क्षेत्र चाहिए, तो उसके लिए हम लोगों ने जो है दोनों के लिए ही यहाँ पर सोर्स लगा रखे हैं। प्रबल चुंबक के लिए दोनों तरफ हम लोगों ने बड़े बड़े ताकतवर बलशाली मैग्नेट चुंबक लगा रखे हैं और यहाँ पर ए सी स्रोत लगा दिया है जिससे हम लोगों को उच्च आवृत्ति का विद्युत क्षेत्र प्राप्त हो सके। और ये दोनों ही एक दूसरे के लंबवत होगा, मतलब चुंबकीय क्षेत्र और विद्युत क्षेत्र क्या होगा, एक दूसरे के लंबवत दिशा में होगा, ये तो पक्का ही है। अब होगा क्या, यहाँ पर अंदर में आप लोग इसकी संरचना देख सकते हो, तो अंदर में आप लोगों को जो है दो डिस्क दिखाई दे रही है, ठीक है, एक दो डिस्क, ये दोनों जो है क्या है, डी नुमा संरचना की है, इसीलिए इसको हम लोग क्या बोलते हैं, डी वन और डी टू। ये है क्या एक्चुअली में, ये है क्या एक्चुअली में, ये खोखला इलेक्ट्रोड कक्ष है। क्या है? खोखला इलेक्ट्रोड कक्ष है, जहां पे हमारा जो आवेशित कण है वो क्या करेगा, गति करेगा, ठीक है। अब इसकी संरचना को यहाँ पर आप, अब हम बीच पे ही फोकस करेंगे, बीच पे ही फोकस करेंगे। अब यहाँ पर इसको हम लोग डी वन और डी टू से जो है नामांकित करते हैं, इसको हम बोलते हैं क्या, डीस, डीस वन और डीस टू। तो खोखला इलेक्ट्रोड कक्ष है ये, जिसमें डी वन और डी टू, इसी में हमारा आवेशित कण गति करेगा। और यहाँ पर ये जो P बिंदु है, तो यहाँ पर हम एक धन आवेशित कण लेते हैं, अल्फा ले लो, प्रोटॉन ले लो, जो भी लेना चाहो आप ले सकते हो। तो हम लोगों ने जब यहाँ पर क्या लिया, धन आवेशित कण लिया, ठीक है, तो क्या किया, जैसे ही हम लोगों ने यहाँ पर आ, मतलब यहाँ पर हम लोगों ने क्या लगाया, आ, प्रबल चुंबकीय क्षेत्र और उच्च आवृत्ति का विद्युत विद्युत क्षेत्र लगाया, ठीक है। और ये आवेशित कण जो है बिल्कुल बहुत ही छोटे से जगह में यहाँ पर बीच में रखा जाता है, दोनों डीस के बीच में, और बाजू में खोखले इलेक्ट्रोड कक्ष रखे हुए हैं, ठीक है, इलेक्ट्रोड कक्ष रखे हुए हैं। और बिल्कुल यहाँ पर इसको अंदर में यहाँ पर प्रवेश करा करके बीच में सेंटर में छोड़ दिया जाता है आवेशित कण को, ठीक है। अब जैसे ही हम यहाँ पर ए सी स्रोत को ऑन करेंगे, चालू करेंगे और चुंबकीय क्षेत्र को चालू कर आ, मतलब कि देना स्टार्ट करेंगे, क्षेत्र उत्पन्न करेंगे, तो इस मतलब बाह्य चुंबकीय क्षेत्र और बाह्य विद्युत क्षेत्र की उपस्थिति में क्या होगा, बाह्य चुंबकीय क्षेत्र और बाह्य विद्युत की उपस्थिति में यहाँ पर सबसे पहले जो हमारा डी वन है ना, पहले क्या हो जाएगा, ये डी वन जो है ये धनात्मक पॉजिटिव हो जाएगा, धनात्मक आवेशित हो जाएगा, और डी टू जो है वो क्या हो जाएगा, ऋणात्मक आवेशित हो जाएगा, ठीक है। एक बार ये धनात्मक आवेशित होगा, ऋणात्मक आवेशित होगा, तो ये धन आवेश है, तो पहले क्या होगा, ये ऋण आवेशित प्लेट से क्या करेगा, आकर्षित होगा। क्या करेगा ये आवेशित कण जो है ऋण आवेशित प्लेट से आकर्षित होगा, आकर्षित होकर के ये क्या करेगा, अर्ध अर्धवृत्त में गति करेगा, अर्धवृत्त में गति करेगा। इतना हो गया, इतना हो गया।
बिल्कुल। इसके आगे ये क्या करता है, इसके आगे यहाँ पर जो है ये वापस से, क्योंकि हमने क्या दिया है, एसी स्रोत दिया है, ठीक है, एसी स्रोत दिया है, तो एक बार धनात्मक एक बार ऋणात्मक, तो हर बार क्या होगा, दोनों ही जो खोखले हमारे यहाँ पर डीस हैं इनका जो आवेश है लगातार बार बार बदलते रहेगा, क्योंकि एसी स्रोत है हमारे पास, ठीक है। तो आधा जब गति कर रहा है ना, अर्धवृत्त में जब यहाँ पर गति किया तब क्या था, डी वन हमारा सॉरी डी वन हमारा धन आवेशित, डी वन हमारा कैसा था, धन आवेशित, और ये डी टू हमारा कैसा था, ऋण आवेशित। अब अगले अर्धवृत्त में क्या होगा, अगले अर्धवृत्त में ये जो डी वन है आपका ऋण आवेशित हो जाएगा और डी टू जो है क्या हो जाएगा, धन आवेशित हो जाएगा, ठीक है। तो अब क्या होगा, क्योंकि अब डी वन ऋण आवेशित हो गया तो ये क्या होगा, इस डी वन से आकर्षित होगा। क्या होगा, इस डी वन से आकर्षित होगा, और डी वन से आकर्षित होने के बाद जो है यहाँ पर पुनः से पुनः से बार बार क्या हो जाएगा, ये बदल जाएगा। तो यहाँ पर फिर से ये क्या हो जाएगा, फिर से ये जो डी वन है वो धन आवेशित होगा। ये क्यों बदल रहा है, क्योंकि हम लोगों ने एसी स्रोत दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है, एसी स्रोत दिया हुआ है। तो फिर ये जो है डी टू वाले डी की तरफ आकर्षित होगा और पुनः अगली बार ये फिर से बदलेगा, तो फिर से बदलेगा तो ये फिर से डी वन में आकर्षित होगा। तो इस तरह से धन आवेश जो है हमेशा ऋण आवेश की तरफ आकर्षित होता जाएगा। तो जब भी जिस भी डीस में ऋण आवेश उत्पन्न हो जाएंगे इलेक्ट्रोड कक्ष में, तो वहां पर वो आकर्षित होकर के अर्धवृत्त मतलब अर्धवृत्त में इस तरह से गति करता रहेगा और आ, कुल मिलाकर के पूरा गति करेगा। लगातार इसकी जो वेग है इसकी बढ़ती जाएगी, लगातार इसकी वेग बढ़ती जाएगी। और जैसे जैसे इसका वेग बढ़ते जाएगा, जैसे जैसे इसका वेग बढ़ते जाएगा, तो वेग बढ़ेगा तो क्या बढ़ेगा, इसका ऊर्जा भी बढ़ते जाएगा। क्या ऊर्जा भी बढ़ते जाएगा। तो ऊर्जा कैसे बढ़ेगा, ऊर्जा ऊर्जा कैसे बढ़ेगा, क्योंकि यहाँ पर जो गति कर रहा है, यहाँ पर कैसी गति कर रहा है, यहाँ पर गतिज ऊर्जा में गति कर रहा है, ठीक है। कैसी गति कर रहा है, गति मतलब जो गति कर रहा है गतिशील है आवेश, तो यहाँ पर कौन सी ऊर्जा होगी, गतिज ऊर्जा होगी। और गतिज ऊर्जा का सूत्र हम लोगों को पता है एक बटे दो एम वी का वर्ग। क्या होता है, एक बटे दो एम वी का वर्ग। तो यहाँ पर ये जो गतिज ऊर्जा है इसकी इसकी जो उच्च ऊर्जा हम लोगों को चाहिए, ये किस पर निर्भर कर रहा है, ये जो है आवेशित कण के वेग पर निर्भर कर रहा है। किस पर निर्भर कर रहा है, आवेशित कण के आवेशित कण के वेग पर। तो जैसे जैसे इसका वेग क्या होगा, जैसे जैसे इसका वेग जो है बढ़ता जाएगा, ठीक है, यहाँ पर आ, लिख देती हूँ, जैसे जैसे इसका वेग बढ़ता जाएगा, ठीक है, वैसे वैसे क्या होगा, इसका ऊर्जा जो है वो क्या होते जाएगा, यहाँ पर इसकी जो ऊर्जा है वो लगातार बढ़ती जाएगी, ठीक है, ऊर्जा लगातार बढ़ती जाएगी, जिसके लिए हम लोगों ने साइक्लोट्रॉन का इस्तेमाल किया। और इसका सिद्धांत क्या कहता है, साइक्लोट्रॉन इस सिद्धांत पर कार्य करता है कि जब धन आवेशित कण को हमको क्या कराना है, उच्च आवृत्ति वाले विद्युत क्षेत्र में प्रबल चुंबकीय क्षेत्र का उपयोग करते हुए बार बार हम क्या करवाते हैं, गति करवाते हैं, तो आवेशित कण त्वरित हो जाती है। ठीक है, आवेशित कण क्या हो जाती है, त्वरित होगी। त्वरित कैसे होगी कि इसका वेग बार बार बदल रहा है, ठीक है, बार बार चेंज हो रहा है, बदल रहा है, ठीक है, तो बार बार वेग बदल रहा है तो मतलब यहाँ पर वेग में परिवर्तन हो रहा है समय के साथ बार बार, तो इसका त्वरण भी क्या होगा, बार बार बढ़ता जाएगा और यहाँ पर जो है ऊर्जा बहुत ही अधिक क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी हमारी जो आवेशित कण की गतिज ऊर्जा है। और यही हमको चाहिए था। अब बढ़ते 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 जब ये क्या हो जाएगा, बढ़ते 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 जब एकदम जितना हमको चाहिए उतना बढ़ जाएगा, तो यहाँ पर निर्गम झिल्ली झिर्री लगी होती है, तो यहाँ पर से क्या हो गया, आवेशित कण जो है क्या हो गया, यहाँ से जो आवेशित कण है वो निकल के बाहर चला गया, ये निकल के चला गया आवेशित कण हमारा। और जहां पर नाभिकीय संरचना में हम लोगों को शोध के समय में इसका जरूरत था वहां पे हम लोगों ने इस्तेमाल कर लिया। और आगे ऐसे बहुत सारे खोज हुए होंगे जहां पर हम लोगों को अति उच्च ऊर्जा से आवेशित कण की जरूरत पड़ी होगी, है कि नहीं। तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पर डायग्राम भी सुंदर सा बनाओगे, डायग्राम भी सुंदर सा बनाओगे और इसको पूरे अच्छे से आप लोग लिख लोगे। और यहाँ पर जैसे कि यहाँ पर जैसे कि हाफ इसमें जो आ, मतलब कि यहाँ पर जैसे कि कहना चाहिए आधे में जो अर्ध अर्ध आवर्तकाल इसका है जो है ना, एक डिस्क का जो आवर्तकाल है, हर बार इसकी क्या होगी, ऊर्जा बढ़ेगी। हर बार इस आवेश की ऊर्जा क्या है, आवेश की ऊर्जा बढ़ेगी। ऊर्जा बढ़ेगी मतलब कि यहाँ पर इस आवेश का वेग हर बार क्या होगा, बढ़ते जाएगा। इस आवेश का वेग हर बार बढ़ते जाएगा और वेग बढ़ेगा तो हम लोगों को उच्च ऊर्जा जो है लगातार प्राप्त होती जाएगी। तो बिल्कुल डायग्राम बना लो, जो भी मैंने बोला थ्योरी को अच्छे से दिमाग में डाल लो। और आधे में, हर आधे में, हर आधे चक्कर में जो इसकी ऊर्जा बढ़ेगी, ठीक है, ये क्यू वी ऊर्जा बढ़ेगी और पूरे चक्कर में जो ऊर्जा होगी ये हाफ साइकिल में है, आधे चक्कर में, ठीक है, आधे चक्कर में मतलब कि इसका जब आवर्त, आधे चक्कर में मतलब इसका आवर्तकाल क्या होगा, टी बाई टू, है ना, और पूरे चक्कर का आवर्तकाल क्या होगा, टी होगा। और यहाँ पर इस पूरे चक्कर के लिए जिसकी ऊर्जा होगी वो क्या होगी, टू क्यू वी. ऊर्जा क्या होगी इसकी, टू क्यू वी होगी, ठीक है। तो ये साइक्लोट्रॉन आप लोगों का पूरा हो गया है, सारा कुछ हम लोगों ने देख लिया है। बिल्कुल जो भी है आप नोट करना चाहो तो कर सकते हो, नोट कर लिया नोट, वेरी गुड, बहुत अच्छी बात। देखो डायग्राम वगैरह सब कुछ बहुत अच्छे से बनाना, ठीक है। और यहाँ पे क्या लिखा हुआ है एक बार हम इसको देख लेते हैं। प्रत्यावर्ती विभवांतर की आवृत्ति डीस के अंदर, ठीक है, प्रत्यावर्ती विभवांतर की आवृत्ति मतलब कि जो हम लोगों ने स्रोत लगाया था, तो स्रोत जो हम लोगों ने लगाया था, ठीक है, तो ये स्रोत आखिरकार में क्या है, विभवांतर ही है। तो इस विभवांतर की आवृत्ति क्या है, उच्च आवृत्ति का हम लोगों ने यहाँ पर लगाया था, है कि नहीं।
डीस के अंदर आवेशित कण की परिक्रमा आवृत्ति के बराबर होनी चाहिए, ठीक है, आवृत्ति के बराबर होनी चाहिए। इसे साइक्लोट्रॉन का अनुनादी स्थिति कहते हैं। मतलब कि जब डीस के अंदर, मतलब देखो हम लोगों ने उच्च आवृत्ति का यहाँ पर विद्युत क्षेत्र जो है उपलब्ध करवाया है, दिया है किसको, आवेशित कण को गति करने के लिए। तो जब ऐसा कोई क्षण आएगा, क्या जब ऐसा क्षण आएगा जब स्रोत का जो आवृत्ति है, किसका, ये जो है स्रोत की आवृत्ति है ना, विद्युत क्षेत्र जो हम लगा रहे हैं उच्च विभवांतर का, यहाँ पर वी विभवांतर का उच्च आवृत्ति का जो विद्युत क्षेत्र प्रत्यावर्ती विभवांतर हम लगा रहे हैं, इसकी जो आवृत्ति है वो किसकी आवृत्ति के बराबर हो जाएगी, कण की आवृत्ति के बराबर हो जाएगी, ठीक है। तो इस कंडीशन को क्या बोलते हैं, अनुनादी स्थिति बोलते हैं। और इस स्थिति में क्या प्रतिबंध होता है, तो ये हम पढ़ लेते हैं। साइक्लोट्रॉन के कार्य करने का प्रतिबंध यह है कि रेडियो आवृत्ति प्रत्यावर्ती विभवांतर की आवृत्ति और डिस्क के अंदर आवेशित कण की परिक्रमण आवृत्ति के बराबर होनी चाहिए। इस प्रतिबंध को हम क्या कहते हैं, अनुनादी प्रतिबंध कहते हैं। इसका मतलब यह है कि हम लोगों ने जो यहाँ पे प्रत्यावर्ती विभवांतर लगाया है, ठीक है, यहाँ पर जो इसकी आवृत्ति है वो किसकी आवृत्ति के बराबर होनी चाहिए, डिस्क के अंदर, डिस्क के अंदर कण की आवृत्ति के बराबर होनी चाहिए। और किसकी आवृत्ति के बराबर होना चाहिए, हाँ ये बिल्कुल, ये दोनों जो है ये पर, मतलब कि यहाँ पर जो कण अंदर में परिक्रमा कर रही है, ये दोनों आवृत्ति क्या होनी चाहिए, बराबर होनी चाहिए। बिल्कुल ये जो है कंडीशन अप्लीकेबल है, तो इसीलिए हम लोग क्या बोलते हैं कि भाई ये तो प्रतिबंध लगा है, ये तो होना ही पड़ेगा, तो इसको हम लोग अनुनादी प्रतिबंध के नाम से जानते हैं। और बिल्कुल अनुनादी प्रतिबंध के केस में जो है आप लोग चाहो तो बुक्स में जो है जितना भी आप लोगों को हम लोगों ने यहाँ पर डेरिवेशन करके देखा है, ठीक है, जितने भी फॉर्मूले मैंने आप लोगों को डिराइव करके बताए हैं, क्या क्या फॉर्मूले मैंने आप लोगों के लिए डराइव किए थे, ये आवर्तकाल, ये कोणीय आवृत्ति, ये त्रिज्या, ये सारे जो है आप लोगों के वहां पर अनुनादी प्रतिबंध में एप्लीकेबल होंगे। तो इसके लिए भी चाहो तो आप लोग बुक से कर सकते हो, क्योंकि ऑलरेडी मैंने करवा दिया है, तो ये चीज मैं आप लोगों के लिए होमवर्क में छोड़ रही हूँ। और बराबर आप लोग यहाँ पर लिख सकते हो, टी बराबर हमारे पास क्या आया था, टू पाई एम बटे क्यू बी आया था, है ना। और क्या आया था, आर बराबर हमारे पास एम वी बटे क्यू बी आया था। कोणीय आवृत्ति का सूत्र क्या मिला था हम लोगों को, कोणीय आवृत्ति का सूत्र क्या मिला था हम लोग देख सकते हैं यहाँ पर, ओमेगा बराबर, ओमेगा बराबर हम लोगों को क्यू बी बटे एम, ठीक है, हाँ ओमेगा बराबर हमको मिला था, यहां पे लिख लो क्यू बी बटे एम, ठीक है। उसके अलावा v बराबर ओमेगा आर, ये v वेग है ना, v वेग बराबर ओमेगा आर और ओमेगा बराबर क्या टू पाई we, ये न्यू, इस टू पाई न्यू है, ये ये जो है रेखीय आवृत्ति है, है ना, न्यू रेखीय आवृत्ति, और टी बराबर टू पाई बटे ओमेगा, ये सब रिलेशंस भी आप लोगों को क्या है न्यूमेरिकल्स करने में जो है काम आते हैं, ठीक है, न्यूमेरिकल्स करने में काम आते हैं। और ये रहा आप लोगों के सामने साइक्लोट्रॉन से संबंधित न्यूमेरिकल। इस न्यूमेरिकल में क्या बोल रहा है कि साइक्लोट्रॉन की दोलित्र आवृत्ति दस मेगाहर्ट्ज है, ठीक है, दोलित्र आवृत्ति दस मेगाहर्ट्ज है। प्रोटॉनों को त्वरित करने के लिए, प्रोटॉन धनावेशित कण होते हैं जिसको त्वरित करने के लिए प्रचलन चुंबकीय क्षेत्र का मान कितना होगा, मतलब हमको चुंबकीय क्षेत्र का यहाँ पे क्या करना है, मान जो है ज्ञात करना ज्ञात करना है। यदि दीस की त्रिज्या साठ सेंटीमीटर है, मतलब आर बराबर हम लोगों को कितना दिया हुआ है यहाँ पर साठ सेंटीमीटर दिया हुआ है, तो त्वरक द्वारा उत्पन्न प्रोटॉन पुंज की गतिज ऊर्जा एम ई वी में परिकलित कीजिए। गतिज ऊर्जा, ठीक है, काइनेटिक एनर्जी, गतिज ऊर्जा आप लोगों को मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में निकालना है, और जिसके लिए आप लोगों को कुछ मान दिए हुए हैं। यहाँ पर प्रोटॉन का आप लोगों को क्या दिया हुआ है, मास दिया हुआ है, और आप लोगों को इलेक्ट्रॉन का आवेश दिया हुआ है, ठीक है, क्योंकि प्रोटॉन का आवेश किसके बराबर होता है, इलेक्ट्रॉन के आवेश के ही बराबर होता है, और इसका मास अलग होता है, तो यहाँ पे आप लोगों को प्रोटॉन का मास भी दिया हुआ है। और क्या दिया हुआ है यहाँ पर आप लोगों को, ये रिलेशन दिया हुआ है कि एक एम वी एम मतलब मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट बराबर कितने जूल होते हैं। तो क्योंकि हम लोगों का जो आंसर आएगा वो किसमें आएगा, जूल में आएगा, इसको आप लोगों को कन्वर्ट करना होगा किसमें, मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, क्योंकि हम लोगों को ज्ञात किसमें करने के लिए बोला है, मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में हम लोगों को ज्ञात करने के लिए बोला है, ठीक है। तो यहां पर सिंपली आपको करना क्या है, देख लो ध्यान से, ट्राई कर लेना आप लोग बिल्कुल इसको घर में। मैं थोड़ा बहुत आप लोगों को बता देती हूँ कि सबसे पहले आप चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात कर लेना, ठीक है, चुंबकीय क्षेत्र आप लोग ज्ञात कर लेना। चुंबकीय क्षेत्र आप लोग कैसे ज्ञात कर सकते हो, तो इसके लिए आप लोगों को सूत्र जो इस्तेमाल करना है मैं यहाँ पे लिखवा देती हूँ, टू पाई एम क्यू और ये वी। ये कैसे आया है सूत्र, ये हम लोगों ने जो है क्यू बी यहाँ पर हम लोगों को मिल रहा था, याद है, क्यू बी हम लोगों को मिल रहा था यहाँ पर जब हम आवर्तकाल निकाल रहे थे। देखो ये सूत्र कहाँ से आया, आवर्तकाल बराबर टू पाई एम बटे क्यू बी, ये था सूत्र। हमको चाहिए क्या, चुंबकीय क्षेत्र चाहिए, तो बी बराबर यहाँ पर क्या हो जाएगा, बी बराबर टू पाई एम बटे टू पाई एम बटे क्यू टी हो जाएगा, ठीक है। आवर्तकाल, अब यहाँ पे हम लोगों को आवर्तकाल तो दिया नहीं है, आवृत्ति दिया है। आवर्तकाल और आवृत्ति में रिलेशन क्या होता है, आवर्तकाल और आवृत्ति में रिलेशन होता है एक बटे न्यू का। तो हम क्या कर सकते हैं, वन बाई टी के जगह में यहाँ पर लिख सकते हैं टू पाई एम बटे क्यू, और ये हो गया क्या, आवृत्ति, जो हम लोगों को सवाल में दिया हुआ है। तो बिल्कुल इस सूत्र के इस्तेमाल से हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र चुंबकीय क्षेत्र का हम मान ज्ञात कर सकते हैं, ठीक। अब ये आप लोग फॉर्मूला में जस्ट सारी वैल्यू पुट कर लेना और मान ज्ञात कर लेना, ठीक। अब इसके बाद हम लोगों को क्या बोला है, ऊर्जा ज्ञात करने के लिए बोला है, ठीक है, ऊर्जा ज्ञात करने के लिए बोला है। तो अगर हम लोगों को यहाँ पर ऊर्जा चाहिए तो उसके लिए हम लोगों को क्या चाहिए, यहाँ पर गतिज ऊर्जा चाहिए। तो गतिज ऊर्जा बराबर क्या हो जाएगा, एक बटे दो एम वी का वर्ग, और एम वी के वर्ग के लिए यहाँ पर हमको वेग चाहिए आवेशित कण का, जो कि हम लोगों को दिया हुआ नहीं है, पर हम लोगों को यहाँ पर आवृत्ति दी हुई है, ठीक है। तो हमारे पास रिलेशन है क्या, हमारे पास रिलेशन है आ, वेग बराबर, है ना, ये कोणीय वेग, कोणीय वेग और कोणीय आवृत्ति भी इसको बोलते हैं, और ये आर, ठीक है। अब इस ओमेगा की जगह हम क्या रख सकते हैं, टू पाई ये न्यू, क्योंकि ये हम लोगों को सवाल में यहाँ पर गिवन है, है ना, आवृत्ति हम लोगों को इस फॉर्म में गिवन है, और बिल्कुल ये इसके आप जो है मात्रक से आप पहचान सकते हैं कि क्या आप लोगों को दिया हुआ है, ये है क्या, वेग। तो यहां से आप लोगों को क्या निकल जाएगा, इस सूत्र से आप लोगों को वेग निकल जाएगा, ठीक है। इस सूत्र से आपको वेग का मान ज्ञात हो जाएगा। अब इस वेग के मान को आपको क्या करना है, यहाँ पर ऊर्जा के सूत्र में रखना है, और जो भी मान आएगा ये आप लोगों का आएगा किसमें, जूल में आएगा। इसको आप लोगों को क्या करना है, मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आप लोगों को कन्वर्ट करना है। तो इस तरह से साइक्लोट्रॉन के रिलेटेड न्यूमेरिकल आपको पूछ सकता है बोर्ड एग्जाम में, पर फाइनल नीट वगैरह में ज्यादातर आप लोगों को जो है वृत्तीय पथ वाला क्वेश्चन आता है, बायोसेवर्ट के अनुप्रयोग या परिनालिका के रिलेटेड क्वेश्चन आएगा। ये क्वेश्चन रेयर चांसेस है, बट हाँ आप लोगों को थोड़ी बहुत प्रैक्टिस इसकी भी रखनी चाहिए अगर पूछा तो, ताकि आप लोग अटेम्प्ट कर पाओ, ठीक है। तो गाइस देखो, हम लोगों का जो ये चैप्टर शुरू हुआ था, ठीक है, हम लोगों का ये चैप्टर शुरू हुआ था, बिल्कुल हम लोग क्या कर रहे थे, एक चालक तार ले रहे थे, जो विद्युत धारा में हम लोगों ने चालक तार में क्या बहाई थी, विद्युत धारा बहाई थी। तो ये विद्युत धारा जब यहाँ पर बह रही थी तो आवेश के बहने के कारण विद्युत धारा बह रही है। किसके बहने के कारण, बिल्कुल आवेश के प्रवाह के कारण यहाँ पर विद्युत धारा बह रही है, ठीक है। और ये विद्युत धारा बहने के कारण क्या उत्पन्न होता है, यहाँ पर आसपास जो है ये चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करता है। तो बिल्कुल ये चुंबकीय क्षेत्र जब उत्पन्न करता है तो अगर हम इसके पास किसी भी प्रकार का मतलब कुछ धातु का चीज लेकर के जैसे आते हैं, मतलब कि लोहे का बना कुछ चीज लेकर के आते हैं या कोई दूसरा तार लेकर के आएंगे, तो इसकी वजह से वहां पर क्या आ, मतलब क्या अनुभव होगा, लॉरेंज बल अनुभव करेगा। तो बिल्कुल हम लोगों ने लॉरेंज बल के बारे में भी पढ़ा था, क्या पढ़ा था हम लोगों ने, Q V B sine theta, ठीक है। तो इतना चीज तो हम लोगों ने पूरा पूरा पढ़ लिया था, और आज इसी को जो है हम लोग बिल्कुल थोड़ा सा मॉडिफाई करके पढ़ेंगे कि कैसे होगा क्या होगा। तब तक थोड़ी बहुत बातें कर लेते हैं। श्वेता कुमारी गुड इवनिंग बेटा, Richa good evening, Vartika good evening, Shahid good evening everyone. बहुत सारे बच्चे बिल्कुल शुरू से लेकर आखिरी तक बने रहना है सभी बच्चों को। और बिल्कुल सभी बच्चों में से मैं जानना चाहूंगी आज का टॉपिक शुरू करने से पहले कि आप लोगों की पढ़ाई कैसी चल रही है, और बिल्कुल आप लोगों को जो भी टॉपिक अभी तक मैंने करवाया है उसमें कोई दिक्कत तो नहीं है। लॉरेंज बल का टॉपिक बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, आप सभी को पता है कि हर जगह आप लोगों को लॉरेंज बल, राइट हैंड थंब रूल और राइट हैंड थंब रूल, और उसके अलावा जो हम लोगों ने लेफ्ट हैंड फ्लेमिंग के लेफ्ट हैंड रूल और फ्लेमिंग के राइट हैंड रूल, मतलब कि फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम, बाएं हाथ का नियम, और इसके पहले की क्लास में हम लोगों ने साइक्लोट्रॉन पूरा कवर किया था। साइक्लोट्रॉन कवर करने से पहले हम लोगों ने देखा था कि किस तरह से जो गतिमान आवेश है जब चुंबकीय क्षेत्र में गति करते हैं तो उन पर बल कैसे हम ज्ञात करते हैं, उनका मतलब आ, मतलब जब पथ की जो दिशा होती है, पथ के लिए जो उनकी गति की दिशा होती है वो दिशा कैसे होती है और किस तरह से वो सरल रेखीय पथ पर, वृत्तीय पथ पर और आ, कुंडलिनी मार्ग पर जो है गति करते हैं। तो ये सारा टॉपिक हम लोगों ने देख लिया है। तो इन टॉपिक्स में भी हम लोगों ने लॉरेंज बल का बिल्कुल इस्तेमाल किया था। जब अभी हम लोग इस विद्युत धारावाही चालक तार के लिए हम लोग क्या करेंगे, चुंबकीय बल का कैलकुलेशन करेंगे। तो यहां पर भी हम लोगों को क्या करना है, यहां पर भी जो है हम लोगों को चुंबकीय बल का कैलकुलेशन करना है। ठीक है, क्या करना है हम लोगों को, चुंबकीय बल का कैलकुलेशन करना है। बिल्कुल हम लोग यहाँ पर जो इस्तेमाल करने वाले हैं इसके पढ़े हुए पहले वाले पढ़े हुए कॉन्सेप्ट्स में से, तो बिल्कुल हम लोग अनुगमन वेग का जो हमारा एक कॉन्सेप्ट है, जहां पर हम लोगों ने किसी चालक तार में विद्युत आवेश के प्रवाह के कारण विद्युत धारा का एक सूत्र निकाला था। क्या निकाला था, आई बराबर N E A V D, ये हम लोगों ने जो है सूत्र निकाला था। तो इस सूत्र का हम लोग इस्तेमाल करेंगे। तो कौन कौन से बेसिक कॉन्सेप्ट है जो इस्तेमाल होने वाले हैं, तो एक लॉरेंज बल हो गया, एक ये हो गया, ठीक है, और एक जो होता है क्या होता है क्यू एन ई, मतलब कि जब आवेश बहते हैं तो इलेक्ट्रॉन के बहाव की वजह से जो है आवेश का प्रवाह होता है और बिल्कुल एन संख्या में आवेश होते हैं, मतलब कि एक चालक तार लेते हैं। तो बिल्कुल अनुगमन वेग के कॉन्सेप्ट में ही हम लोगों ने यह भी पढ़ा था कि प्रति मीटर क्यूब प्रति मीटर क्यूब आयतन के चालक तार में दस की घात उनतीस इलेक्ट्रॉन, मतलब बहुत ज्यादा इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है, तो इसलिए हम लोग यहाँ पर एन लिखते हैं। और जब ये आवेश जो है जब ये आवेश जो है कैसे मतलब जब ये आवेश जो है एल लंबाई के चालक तार से बहते हैं, कैसे बहते हैं, एल लंबाई के चालक तार से बहते हैं और जितने अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल से बहते हैं, तो वहां से हम लोगों को आवेश का ये जो है सूत्र मिलता है। बिल्कुल इन्हीं के इन्हीं कॉन्सेप्ट से, इन्हीं बेसिक कॉन्सेप्ट से जो है आज का ये आ, विद्युत धारावाही चालक पर चुंबकीय बल का कॉन्सेप्ट जो है हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग जो है क्या लेंगे, सबसे पहले हम लेंगे एक समान चुंबकीय क्षेत्र। ठीक है, क्या लेंगे हम लोग, एक समान चुंबकीय क्षेत्र। ठीक है, तो मान लो कि आपका जो एक समान चुंबकीय क्षेत्र है वो बिल्कुल इस तरह से इस दिशा में है। ठीक है, ये चुंबकीय क्षेत्र की दिशा है, मान लो क्या है, ये चुंबकीय क्षेत्र की दिशा है। ठीक है, और मान लो कि यहाँ पर जो है क्या रखा हुआ है, ये क्यू आवेश रखा हुआ है। ठीक है, ये जो है हमारा मान लो कि धनात्मक आवेश क्यू ले लिए हम। ठीक है, अब ये जो क्यू आवेश है बिल्कुल इस विद्युत आ, मतलब ये मान लो कि वाई एक्सिस है आप लोगों का और ये जो है एक्स एक्सिस में गति कर रहा है वी वेग से। ठीक है, ये क्या है, एक्स अक्ष, बिल्कुल एक दूसरे से नब्बे अंश का कोण बना रहा है, परंतु यहां पर आप लोगों को दिखाना पड़ेगा तो उसके लिए इसी तरह से मेरे को चित्र बनाना पड़ेगा। ठीक है, तो इन दोनों के लंबवत एक क्या लग रहा है, मान लो कि इन दोनों के लंबवत एक बल लग रहा है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, बिल्कुल चुंबकीय बल बोलते हैं। और लेफ्ट हैंड रूल से हम लोगों ने इस चुंबकीय बल को निकाला था, या तो फिर हम थंब रूल भी लगा सकते हैं। जैसे कि मान लो कि आवेश जो है इस दिशा में बह रही है, मतलब कि विद्युत धारा की दिशा ये है, तो हम लोगों के पास क्या होता था, जो चुंबकीय बल रेखाओं की जो दिशा होती थी, इस तरह से हम क्या करते थे, चुंबकीय बल रेखाओं की दिशा हम अपने जो है दाहिने हाथ के अंगूठे के नियम से निकालते हैं, बिल्कुल ऐसे निकालते हैं ना, दाहिने हाथ के अंगूठे के नियम से। किसको किसको याद है भाई, जल्दी से जो है कमेंट करके थम्स अप दिखा देंगे मेरे को। दाहिने हाथ के अंगूठे का नियम बिल्कुल थम्स अप दिखा देंगे, बिल्कुल थंब रूल थम्स अप दिखा करके श्योर कर देंगे मुझे। आकाश गुड इवनिंग बेटा, श्वेता कुमारी बेटा क्लास एकदम क्लियर चल रही है। जो बच्चे नए आए हैं प्लीज जिनका यूजर नेम नहीं डला हुआ है अपना नाम मुझे जरूर बताएंगे। सभी बच्चों का नाम मैं देख रही हूँ, Lakshmi, Ruby, Vivek, M B B S boy, Prashant, Indrajeet, Ankur, सभी बच्चे बिल्कुल ध्यान से सुनेंगे। अदिति बेटा good evening, Arvind Yadav good evening everyone. बिल्कुल सबके कमेंट्स मैं देख रही हूँ, सबके नाम याद है मुझे, कौन मेरे बच्चे हैं, कौन पढ़ाई करते हैं, कौन नहीं पढ़ाई करते हैं, कौन फालतू बातें करते हैं, सब कुछ मुझे बहुत अच्छे से पता है। तो बिल्कुल ये थंब रूल के द्वारा हम लोग क्या करते हैं, इस तरह से हम चुंबकीय क्षेत्र की दिशा निकालते हैं। ये हम लोगों को क्या बता रही है कि हमारा चुंबकीय बल रेखाएं कैसे बन रही है और चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या है, ठीक है। अभी हम लोगों को यहाँ पर क्या करना है, ये धारावाही किसी एक धारावाही चालक के कारण अगर हम लोगों को चुंबकीय क्षेत्र निकालना है, ठीक है, चुंबकीय बल निकालना है, तो उसके लिए हम लोगों को चुंबकीय क्षेत्र की आवश्यकता पड़ेगी। तो हम लोगों ने चुंबकीय क्षेत्र का सूत्र क्या निकाला था, इस तरह से म्यू नॉट बटे क्या था, चार पाई था कि टू पाई था, जल्दी से बताओ। म्यू नॉट बटे चार पाई दो आई बटे आर. ये हमारे पास क्या था, किसी अनंत धारावाही चालक तार के कारण चुंबकीय चुंबकीय क्षेत्र का सूत्र था जो हम लोगों ने निकाला था। कहां पर निकाला था ये सूत्र हम लोगों ने, ये सूत्र हम लोगों ने ज्ञात किया था जब हम लोगों ने बायोसेवर्ट का नियम पढ़ा था, तो बायोसेवर्ट के नियम के अनुप्रयोग में हम लोगों ने ये सूत्र ज्ञात किया था, ठीक है। यहाँ पर भी हम लोगों को क्या लेना है, विद्युत धारावाही चालक लेना है, पर यहाँ पर हमारे पास चालक तार के कारण विद्युत क्षेत्र तो है ही, चालक तार के कारण मतलब अगर हम विद्युत धारा बहा रहे हैं तो इसके कारण ये चुंबकीय क्षेत्र तो उत्पन्न हो ही रहा है, परंतु हम लोग क्या कर रहे हैं, इसको पहले से कोई हमारे पास क्या है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र है, तो इस एक समान चुंबकीय क्षेत्र पर अगर हम लोग रख रहे हैं, ठीक है, अगर हम लोग रख रहे हैं और इस पर अगर मान लो कि क्या कर रहा है, आवेश जो है बिल्कुल इस दिशा में गति कर रहा है, आवेश इस दिशा में गति कर रहा है, इसका मतलब क्या हो गया, विद्युत धारा की दिशा ये है यहाँ पर, तो विद्युत धारा की दिशा ये है, तो आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पर जो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा होगी क्या होगी, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा बिल्कुल अगर राइट हैंड थंब रूल लगाएंगे तो उसके अनुसार इधर की दिशा में होगी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा। ये तो धारावाही चालक तार के कारण जो उत्पन्न हो रही है वो, और जो हम लोगों ने एक समान चुंबकीय क्षेत्र लिया है बिल्कुल उसको भी हम लोगों ने उसी दिशा में लिया है। तो जाहिर सी बात है कि जो एक समान चुंबकीय क्षेत्र हम लोगों ने लिया है तो उस चुंबकीय क्षेत्र के कारण इस धारावाही चालक पर क्या लगेगा, बल लगेगा। क्या लगेगा, बल लगेगा। कौन सा बल लगेगा, तो बिल्कुल लॉरेंज बल लगेगा। तो ये लॉरेंज बल कैसे निकलेगा, Q V B sine theta, ठीक है, Q V B sine theta, जहां पर थीटा क्या है, हम लोगों का जो गति कर रहा है, जिस वेग से गति कर रहा है और जिस चुंबकीय क्षेत्र में गति कर रहा है, तो इन दोनों के बीच का जो कोण है ठीक है, इन दोनों के बीच का जो कोण है वो क्या कहलाता है, थीटा कहलाता है। और बिल्कुल यहाँ पर थीटा कहला रहा है। और इसके अलावा जब आवेश यहाँ पर गति कर रहा है तो ये जो चालक तार हम लोगों ने लिया है, तो मान लेते हैं कि इस चालक तार का जो अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है वो क्या है, ए है, और इस चालक तार की जो लंबाई है वो क्या है, एल है। अगर चालक तार की लंबाई एल है तो जब हम लोग क्या करेंगे, जब हम लोग यहाँ पर Q का मान रखेंगे तो Q का मान, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि इलेक्ट्रॉन्स के बहने के कारण आवेश प्रवाह हुए हैं, इलेक्ट्रॉन्स की संख्या कितनी है, N है, और ये इलेक्ट्रॉन्स कितनी लंबाई के चालक तार में बह रहे हैं, तो बिल्कुल L लंबाई के चालक तार में बह रहे हैं, जिनके अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल क्या है, A है। तो बिल्कुल इस मान को हम लोगों को यहाँ पर लॉरेंज बल के इस वैल्यू में जो है यहाँ पर हम लोगों को जो है Q के जगह में इस मान को रखना है। चलो भाई जल्दी से सभी बच्चे रख देंगे। अदिति, सिया, अंजलि, आर्यन, इंद्रजीत, सभी बच्चे, ममता, फटाफट से, मानस, आकाश, बिल्कुल ये सब तो पढ़ाई थे, बिल्कुल हाँ मैं पढ़ाई थी, पर आपको जो है बिल्कुल यहाँ पर से पढ़ना है, कंटिन्यू करना है। और बिल्कुल आगे जो पढ़ाऊंगी बल आघूर्ण, वो टॉपिक आप आप लोगों के लिए नया होगा। आकाश से बात कर रही हूं मैं, ठीक है बच्चे, सारे बच्चे ध्यान देंगे। जल्दी से यहाँ पर लॉरेंज बल में जो है क्यू का मान रखेंगे, तो क्यू का मान रखने पर हमारा समीकरण क्या हो जाएगा, एन ई ए एल, और ये क्या हो जाएगा, वी बी साइन थीटा हो जाएगा। क्या हो जाएगा, वी बी साइन थीटा। और जैसे कि मैंने आप लोगों को बेसिक कॉन्सेप्ट आप लोगों को बताया था कि हम लोगों ने अनुगमन वेग का जब टॉपिक पढ़ा था तो वहां पर जो विद्युत धारा का प्रवाह हो रहा था, अनुगमन वेग से जो विद्युत धारा का प्रवाह हो रहा था, तो उसके लिए हम लोगों ने विद्युत धारा का सूत्र निकाला था ये इस तरह से। जब n संख्या के इलेक्ट्रॉन्स जो क्या करते हैं, अगर L लंबाई की चालक तार से जिसके अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल A है उसमें गति करते हैं, तो उसका वेग क्या होता है, माध्य वेग, अनुगमन वेग कहलाता है V D. और उसके लिए हम लोगों को ये विद्युत धारा का सूत्र मिला था। सभी को याद है कि नहीं? सभी बच्चे हम सब दिखाएंगे। ब्रजेश याद है कि नहीं? बिल्कुल। शिवम याद है कि नहीं? अलका, कृष्ण, सिया, सभी बच्चे, आर्यन याद है कि नहीं? Very good. चलो तो अब यहां पर हम लोगों को क्या मिल जाएगा, यहां पर आप लोग देख सकते हो इस समीकरण में एन ई ए और ये वी, इसके जगह में हम लोग क्या रख सकते हैं, इसके जगह में हम रख सकते हैं आई। क्या रख सकते हैं हम इसके जगह में, आई। पहले से हमारे पास यहाँ पर L है और यहाँ पे क्या आ गया, B आ गया, और ये क्या हो गया, साइन थीटा हो गया। तो यहाँ पर हम लोगों को विद्युत धारा के रूप में, यहाँ पर हम लोगों को विद्युत धारा के फॉर्म में लॉरेंज बल का एक नया सूत्र मिल गया जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और इसी सूत्र के आधार पर आगे के कैलकुलेशन होने हैं। आप लोग आगे चल के जब और भी डिटेल्स में जो है आप लोग पढ़ोगे, अगर चुंबकीय क्षेत्र के बारे में पढ़ोगे, चुंबकीय बल के बारे में पढ़ोगे, तो वहां पर आप लोगों को यह सूत्र बहुत ज्यादा काम आने वाला है। तो बिल्कुल इसको कंठस्थ याद रख लेने लेना है।
और I think ये टॉपिक तो आप लोगों ने टेंथ में भी पढ़ा है। क्या करा है आप लोगों ने, टेंथ में भी पढ़ा है। तो बिल्कुल यहाँ पर हम लोग लिख लेते हैं, इस एल को हम जो है इधर पक्षांतर करके भी लिख सकते हैं। ये क्या हो जाएगा, आई बी साइन थीटा। ये जो है एल को पक्षांतर करके भी लिखा जाता है, जैसे रूप लिखना चाहोगे आप लिख सकते हो, ठीक है। फिलहाल हम इसी को कंटिन्यू करते हैं। और अगर मान लो कि यहाँ पर क्या रहेगा, थीटा बराबर नब्बे डिग्री। थीटा बराबर नब्बे डिग्री से क्या मतलब हो जाएगा, थीटा बराबर नब्बे डिग्री से ये मतलब हो जाएगा कि जो हम लोगों ने ये हम लोगों ने जो राइट हैंड रूल निकाला था, राइट हैंड रूल निकाला था, जहां से हम लोग क्या कर रहे थे, लेफ्ट हैंड रूल और राइट हैंड रूल में हम लेफ्ट हैंड रूल से जो है चुंबकीय बल की दिशा निकाल रहे थे। क्या निकाल रहे थे, चुंबकीय बल की दिशा निकाल रहे थे। तो हमारा जो चुंबकीय बल जो जब हम लोग यहाँ पर कैलकुलेट कर रहे थे बाएं हाथ के नियम से, फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम, बाएं हाथ का नियम, किसका नियम, फ्लेमिंग का, याद है कि नहीं, फ्लेमिंग का, फ्लेमिंग का बाएं हाथ का नियम। तो यहां पर हम लोगों को ये जो थीटा कोण है वो किसके किसके बीच का कोण मिल रहा था, विद्युत धारा और चुंबकीय क्षेत्र के बीच का कोण थीटा मिल रहा था। तो अगर थीटा बराबर क्या होगा, नब्बे डिग्री होगा, तो इसका मतलब हमारा साइन नब्बे डिग्री बराबर क्या हो जाएगा, साइन नब्बे डिग्री बराबर एक हो जाएगा। और साइन नब्बे डिग्री बराबर एक जब हम लोग यहाँ पर रखेंगे, साइन नब्बे डिग्री बराबर एक रखने पर जो हम लोगों को चुंबकीय बल का मान है I L B, या फिर इसको जो है बी I L लिख सकते हो, बिल, बिल बिल्कुल यहाँ पर जो है आ, मतलब बिल है ना, चूहे का बिल है कि सांप का बिल है पता नहीं है, जो भी है बिल है कि इलेक्ट्रिसिटी का बिल है, काम करते हैं, ये हमारा इलेक्ट्रिसिटी का बिल है, ठीक है। बिल्कुल हम विद्युत धारा के बाद चुंबकीय बल पढ़ रहे हैं तो वहां पर भी तो होगा ही। तो बिल्कुल ये कौन सा बिल है, इलेक्ट्रिसिटी का बिल है। तो यहाँ पर आप लोगों को चुंबकीय बल कैसे मिलता है, एक धारावाही चालक तार के लिए चुंबकीय बल जो है अधिकतम चुंबकीय बल क्या मिलता है आप लोगों को, बिल मिलता है। ये हो गया आप लोगों का अधिकतम चुंबकीय बल। क्या हो गया, ये अधिकतम चुंबकीय बल हो गया। तो बिल्कुल ये एक चालक तार के कारण जिस पर विद्युत धारा आई प्रवाहित हो रही है तो उसके लिए चुंबकीय बल का सूत्र है। क्या है, चुंबकीय बल का सूत्र है, ठीक है। तो बिल्कुल आप यहां पर इसको भी लिख सकते हो B I L sine theta, और ये मेन सूत्र हो गया। अब इसके बाद अगर हम सेकंड कंडीशन की बात करें तो जाहिर सी बात है कि दूसरा कंडीशन क्या हो सकता है, कौन बताएगा? आकाश जल्दी से बताओ दूसरा कंडीशन क्या हो सकता है। ब्रजेश जल्दी से बताओ, अदिति, शिवम, सुमित, अंजलि, लक्ष्मी जल्दी से बताओ क्या हो सकता है सेकंड कंडीशन क्या हो सकता है, फटाफट से बता दो। सिया जल्दी से बता दो, जल्दी क्विकली बताएंगे। तो बिल्कुल इसके लिए जो है चुंबकीय क्षेत्र का जो दूसरा कंडीशन हो सकता है वो थीटा बराबर किसके लिए हो सकता है, थीटा बराबर जीरो डिग्री के लिए हो सकता है। किसके लिए हो सकता है? थीटा बराबर जीरो डिग्री के लिए। तो यहां पर ही मैं लिख देती हूं कि अगर थीटा बराबर जीरो डिग्री हुआ, ठीक है, अगर थीटा बराबर जीरो डिग्री हुआ तो क्या होगा? पहले भी हम लोग देख चुके हैं कि जो हमारा आवेश गति कर रहा है, है ना, इसकी दिशा और चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, इन दोनों के बीच का कोण क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। इसका मतलब क्या हो गया? इसका मतलब ये हो गया कि विद्युत धारा और चुंबकीय क्षेत्र के बीच का कोण क्या हो जाएगा? विद्युत धारा और चुंबकीय क्षेत्र के बीच का कोण हो जाएगा क्या? थीटा बराबर जीरो डिग्री, ठीक है। तो इस केस में क्या मिलता है हम लोगों को? इस केस में ये मैं यहाँ पर रब कर देती हूँ और यहाँ पर लिख देती हूँ अधिकतम का केस, ठीक है। और यहाँ पर हम लोग बात कर लेते हैं किसके, न्यूनतम के केस की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर ये ये लो, चलो ये बना दिया मैंने बॉक्स और ये बॉक्स में लिख दे रही हूं मैं। और यहाँ पर हम लोगों को चुंबकीय बल क्या मिल जाएगा? शून्य मिल जाएगा। क्यों मिलेगा शून्य? शून्य इसलिए मिलेगा कि दोनों के बीच का कोण अगर शून्य हो गया तो यहाँ पे साइन जीरो डिग्री बराबर क्या होता है? साइन जीरो डिग्री बराबर शून्य होता है और ये हम लोगों को न्यूनतम बल का केस मिल जाएगा। तो इस तरह के आ, मतलब कि इस तरह से जब जो है विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो कोई भी चुंबकीय बल कार्य नहीं करता है, कोई भी चुंबकीय बल कार्य नहीं करता है। इसका मतलब वहां पर कोई भी प्रकार का चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न नहीं होगा और मतलब सॉरी चुंबकीय क्षेत्र तो होगा, सॉरी कोई भी प्रकार का चुंबकीय बल कार्य नहीं करेगा और वो सरल रेखीय पथ में गति करेगा, जो हम लोगों ने ऑलरेडी पिछले लेक्चर में पढ़ लिया है। तो ये दो केसेस हो गए हैं आप लोगों के लिए, बहुत ज्यादा सिंपल है। मेन हम लोगों को ये इक्वेशन डिराइव करना मेन था, ये इक्वेशन हम लोगों ने डिराइव कर लिया है। आगे सभी को यहां तक क्लियर है? सभी को जल्दी से सभी बच्चे कमेंट करके बताएंगे। हाँ, वेरी गुड। तो आगे जब हम लोग पढ़ेंगे तो हम लोग दो समानांतर विद्युत धाराओं के बीच बल पढ़ेंगे, दो समानांतर विद्युत धाराओं के बीच। तो यहाँ पर हम लोगों ने ये जो ब्लू कलर की तार ली है, तो जैसे कि अभी हम लोगों ने एक तार के लिए देखा, ठीक है, एक धारावाही चालक के लिए क्या देखा, एक विद्युत धारावाही चालक के लिए लिख सकते हो आप लोग पूरा, एक विद्युत धारावाही चालक पर चुंबकीय बल क्या निकाला हम लोगों ने, चुंबकीय बल F बराबर B I L sine theta, ठीक है। क्या निकाला हम लोगों ने, B I L sine theta. अब अभी हमारे पास क्या है, दो धारावाही चालक तार है, तो दो धारावाही चालक तार है, तो इस डायग्राम को मैं वापस से बना के आप लोगों को एक्सप्लेन कर रही हूं। सब बच्चे मेरे साथ डायग्राम बनाएंगे अपने कॉपी में। अगर आप लोग कितनी बार भी ये टॉपिक पढ़ चुके हो फिर भी आप लोगों को दोबारा लिख करके प्रैक्टिस करना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ये क्वेश्चन डेरिवेशन आप लोगों को आता ही है एग्जाम में और बिल्कुल इसके रिलेटेड क्वेश्चन आप लोगों को कॉम्पिटिशन एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो बिल्कुल यहाँ पर अगर हम लोगों को दो धारावाही चालक तार के लिए लेना है तो हम लोग क्या ले सकते हैं, इस तरह से मैंने एक चालक तार लिया, इस पर मान लो कि मैंने क्या बहाई, I one धारा बहाई, और यहाँ पर मैंने दूसरा धारावाही चालक तार लिया, इस पर मैंने क्या बहा दिया, आई टू धारा बहा दिया, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर इसके कारण चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न, मतलब कि यहाँ पर अपना इसका चुंबकीय क्षेत्र होगा और इसका अपना चुंबकीय क्षेत्र होगा, राइट, इसका अपना चुंबकीय क्षेत्र होगा। पर आप लोग यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र बी वन और यहाँ पर बी टू लिखा हुआ है। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर क्या हो रहा है, मतलब कि धारा बहने के कारण चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न तो हो रहा है, पर हम क्या कर रहे हैं, इन चालक तार को सबसे पहले जो इसके पहले का केस हम लोगों ने पढ़ा तो यहाँ पर हम लोगों ने एक समान चुंबकीय क्षेत्र में रखा, जो पहले से चुंबकीय क्षेत्र मौजूद था वहां ले जाके मैंने क्या रख दिया, धारावाही चालक तार को रख दिया। बात समझ में आ रही है? पहले से यहां पर क्या मौजूद था, पहले से यहां पर देखो फिर से बना के बता रही हूं, पहले से यहां पर चुंबकीय क्षेत्र मौजूद था और पहले से जब यहां पर चुंबकीय क्षेत्र मौजूद था तो मैंने क्या किया, यहां पर मैंने एक धारावाही चालक तार लेकर गई और यहां पर इस धारावाही चालक तार में मैंने क्या किया, आवेश को वी वेग से बहाया, जिसके कारण यहां पर चुंबकीय बल F लगा, ठीक है। और यहाँ पर मान लो कि ये चालक तार जो है अंदर की तरफ चुंबकीय क्षेत्र की दिशा है, क्या है, अंदर की तरफ चुंबकीय क्षेत्र की दिशा है, तो आपका ये चालक तार जो है यहाँ पर इस तरीके से लगा रखा हुआ है, जिसमें विद्युत धारा की दिशा आपकी ये है। चुंबकीय क्षेत्र कहाँ है, चुंबकीय क्षेत्र जो है अंदर की ओर है। किधर है चुंबकीय क्षेत्र, अंदर की ओर। क्या चुंबकीय क्षेत्र यहाँ पर अंदर की ओर है, ठीक है। तो इस तरह से पहले से एक समान चुंबकीय क्षेत्र मौजूद है और इस धारावाही चालक के कारण जो उत्पन्न होगा सो अलग। पर जब हम यहाँ पर सेकंड केस की बात कर रहे हैं, जहां पर बात को ध्यान से सुनना, बात को ध्यान से सुनना बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रही हूं कि जहां पर जब सेकंड केस की बात कर रहे हैं, दो समानांतर विद्युत धाराओं के बीच में बल लग रहा है, तो होगा क्या, इस चालक तार में जो विद्युत धारा उत्पन्न, मतलब इस चालक तार में जो चुंबकीय क्षेत्र का प्रभाव होगा जिसकी वजह से चुंबकीय बल उत्पन्न होगा, तो वो किसके कारण होगा, इस दूसरे वाले चुंबकीय क्षेत्र के कारण उत्पन्न होगा। इसी वजह से यहां पर चुंबकीय बल उत्पन्न करने के लिए किसका प्रभाव मौजूद होगा, इस सेकंड वाले चालक तार का चुंबकीय क्षेत्र होगा। बात समझ में आ रही है? सेकंड वाले का चुंबकीय क्षेत्र कैसे आएगा, क्योंकि यहां पर इस धारावाही चालक तार में जो चुंबकीय बल उत्पन्न हो रहा है, यहां पर जो डायग्राम में आप देख पा रहे हो I one पर जो एफ वन बल उत्पन्न हो रहा है उसके बाजू वाले पड़ोसी के कारण हो रहा है। मतलब होता है ना कि आजकल क्या होता है कि पड़ोसी के घर में अगर लड़ाई होती है तो बहुत ज्यादा मजा आता है पड़ोसी को, ठीक है। तो ऐसा कल्चर चल पड़ा है जो कि बहुत गलत बात है। यहाँ पर भी वही हो रहा है, पड़ोसी का जो चुंबकीय क्षेत्र है उसकी वजह से इसको बहुत असर हो रहा है कि कौन क्या बोल रहा है, लोग क्या कहते हैं, क्या कहेंगे लोग, ठीक है, बिल्कुल क्या कहेंगे लोग, इस बात का बहुत असर होता है। आपको भी अपनी लाइफ में बिल्कुल क्या कहेंगे लोग, इसका अपने जिंदगी पर कोई असर नहीं पड़ने देना चाहिए, क्योंकि आप लोग भी पढ़ने वाले स्टूडेंट हो एंड I can understand कि आप जो है अपने आसपास सब सबके मतलब कि लोग पूछते हैं कि यार क्या पढ़ाई कर रहे हो, क्या कर रहे हो, तो उसकी वजह से हमारा दिमाग डिस्टर्ब हो जाता है। कभी कोई हमको कुछ बोल देता है तो उसकी वजह से हमारा दिमाग डिस्टर्ब होता है, तो बिल्कुल होना नहीं चाहिए, पर यहाँ पर भी वही हो रहा है। तो बिल्कुल आपको समझाने के लिए मैं यहाँ पर बता रही हूँ कि यहाँ पर सेकंड वाले के कारण पहले वाले चालक तार पर क्या उत्पन्न होगा, चुंबकीय बल उत्पन्न होगा। ठीक उसी प्रकार से इस सेकंड वाले धारावाही चालक तार पर क्या होगा, इस सेकंड वाले धारावाही चालक तार पर जिसमें आई टू धारा प्रवाहित हो रही है, पहले वाले के चुंबकीय बल के कारण क्या होगा, पहले वाले के चुंबकीय चुंबकीय क्षेत्र के कारण, यहाँ पर पहले वाले चुंबकीय क्षेत्र के कारण दूसरे वाले चालक तार में भी क्या उत्पन्न होगा, चुंबकीय बल उत्पन्न होगा। सभी को बात समझ में आई, सभी को क्लियर है? अगर क्लियर है तो प्लीज आप लोग कमेंट करके जल्दी से थम्स अप दिखा देंगे। आकाश, रंजन, श्वेता, शाहिद, साधन, सुमित, अभिषेक, इंद्रजीत, रंजीत, कमल, अदिति, अंजलि, ब्रजेश, सभी बच्चे, अलका जल्दी से थम्स अप दिखा देंगे। और बिल्कुल यहां पर यहां पर जो है ये जो डायग्राम मैंने आप लोगों के लिए यहां पर बना करके दिखाया है, तो यहां पर क्या हो रहा है, इन दोनों का अपना अपना चुंबकीय क्षेत्र है और चुंबकीय क्षेत्र की दिशा तो जाहिर सी बात है भाई, राइट हैंड थंब रूल लगाएंगे तो इस तरह से अगर हम लोग इसमें धारा पलट देते तो यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की धारा भी बदल जाती। तो बिल्कुल ये तो बच्चों वाली बातें हो गई, ये तो बहुत ही आसान हो गया आप लोगों के लिए, इसमें कोई भी दिक्कत की बात नहीं है। मेरे सब बच्चे होशियार हैं और बहुत ही आसानी से इस बात को समझ सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, इसके चुंबकीय क्षेत्र का प्रभाव यहां पर हो रहा है, इसके चुंबकीय क्षेत्र का प्रभाव यहां पर हो रहा है, ठीक है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है यहां पर, जिसकी वजह से यहां पर जो है इस दूसरे वाले के दूसरे वाले तार के चुंबकीय क्षेत्र की वजह से यहां पर चुंबकीय बल उत्पन्न हो रहा है, जिसको हम क्या कह रहे हैं, एफ वन कह रहे हैं। और यहां पर पहले वाले के चुंबकीय क्षेत्र के कारण चुंबकीय बल उत्पन्न हो रहा है, जिसको हम क्या कह रहे हैं, एफ टू कह रहे हैं। क्या कह रहे हैं, एफ टू कह रहे हैं। अब जैसे कि हम लोगों ने जब एक विद्युत धारावाही चालक तार को एक समान चुंबकीय क्षेत्र में जब रखा था, एक विद्युत धारावाही चालक तार को जब एक समान चुंबकीय क्षेत्र में रखा था, तो वहां पर जो चुंबकीय बल उत्पन्न हुआ था, तो इस चुंबकीय बल के लिए हम लोगों को ये वाला सूत्र मिला था, ठीक है। तो यहाँ पर बिल्कुल हमारे पास क्या है, दो तार है, ये पहला और ये दूसरा। तो इन दोनों के लिए हम लोगों को चुंबकीय क्षेत्र का सूत्र लिखना है। जल्दी से कमेंट में लिख करके बताएगा, जो बच्चा कमेंट में लिख करके बताएगा वो बिल्कुल मेरा फेवरेट बच्चा होगा, ठीक है। एंड आप लोग इतनी तारीफें करते हो कमेंट्स में कि मैम आप बहुत अच्छा पढ़ाती हो, मैम आप बहुत क्यूट लग रही हो, मैम आप बहुत अच्छे से समझाती हो, मैम आपकी वजह से हमारे लिए फिजिक्स इतनी आसान हो गई, सुन करके मुझे बहुत खुशी होती है। और बिल्कुल मतलब कि मेरी निगाहें इतनी तेज है कि मैं इतने तेजी से बोलते हुए इतने तेजी से बोलते हुए आप लोगों को कॉन्सेप्ट समझाते हुए और बिल्कुल पढ़ाने में ध्यान रखने के साथ साथ आप लोगों के कमेंट्स भी मैं लगातार पढ़ रही हूँ, सबके कमेंट्स मेरी नजर में हैं। जब भी मुझे समय मिलता है तो बिल्कुल मैं आप लोगों के कमेंट्स आप लोगों को पढ़ के सुनाती हूँ। और जो बच्चे लेट आए हैं बेटा, मैं हम लोग जो है आज चुंबकीय बल की बात कर रहे हैं। जब किसी चालक तार में विद्युत धाराओं का प्रवाह होता है तो किस तरह से चुंबकीय बल उत्पन्न होता है और बल युग्म के कारण, मतलब कि जब हम लोगों को बल के जोड़े मिलेंगे, जब हम लोगों को बल के जोड़े मिलेंगे तो उसकी वजह से बल आघूर्ण कैसे उत्पन्न होगा, इसके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। कोमल रानी, कमल राज, अलका, लक्ष्मी, स्वीटी, सभी बच्चे ध्यान से सुन रहे हो। अदिति, चलो वेरी गुड, मेरी वजह से आपको फिजिक्स पढ़ने में बहुत मजा आता है। अदिति मेरी स्वीट बच्ची, लवली बच्ची, लवली गुड इवनिंग बेटा। तो बिल्कुल हम जो है ध्यान से यहाँ पर क्या लिखेंगे, बल का सूत्र लिखेंगे। कमेंट बॉक्स में आप लोग मेरी तारीफ करते हो, अच्छा लगता है, पर साथ ही साथ सूत्र भी लिख के बता दो भाई। आकाश, श्वेता, रंजन, जल्दी से बेटा फटाफट से आप सूत्र लिख करके बता दो। वेरी गुड, कोई तो बता दो यार, कोई तो बता दो जल्दी से। आप लोगों को कमेंट बॉक्स में जो है सूत्र लिख करके बताना है, तब मैं जल्दी से क्विकली आगे बढ़ूंगी। तो भाई यहां पर क्या लिख सकते हैं हम, बल का सूत्र। तो चलो भाई मैं आप लोगों को बताती हूं कि यहां पर हमारे पास क्या है, F बराबर B I L sine theta, ठीक है। और यहां पर मेरे पास क्या है, एफ वन और एफ टू। आपके कमेंट्स का इंतजार है मुझे, कौन बच्चा कमेंट करके जल्दी से बताएगा, बिल्कुल मैं देखना चाहूंगी। यहां पर भी मेरे पास आएगा, पर ये जो हमारा चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय बल जो एफ वन उत्पन्न हो रहा था वो किसके कारण हो रहा था, सेकंड वाले तार के चुंबकीय क्षेत्र के कारण हो रहा था, सेकंड वाले तार के चुंबकीय क्षेत्र के प्रभाव के कारण हो रहा था। इस वजह से हम लोग क्या करेंगे, इस वजह से हम लोग यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र में क्या रखेंगे, बी टू रखेंगे, और यहाँ पर क्या रखेंगे, I one धारा, क्योंकि किस पर उत्पन्न हो रही है, चुंबकीय बल जो उत्पन्न हो रहा है किस पर उत्पन्न हो रहा है, I one धारा पर उत्पन्न, I one धारा वाले तार पर उत्पन्न हो रहा है। और L लंबाई की चालक तार, दोनों की लंबाई क्या है, बिल्कुल दोनों की ही लंबाई क्या है, समान है। और यहाँ पर साइन थीटा तो साइन थीटा ही रहेगा, दोनों के बीच का कोण, विद्युत धारा और चुंबकीय क्षेत्र के बीच का कोण। तो यहाँ पर जो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो रहा है धारा धारावाही चालक तार के कारण, वो क्या है, बिल्कुल हम लोगों ने जो राइट हैंड थंब रूल में पढ़ा था, इसके हिसाब से इसके हिसाब से यहाँ पर थीटा कोण क्या है, नब्बे डिग्री है। तो यहाँ पर आप लोगों का थीटा कोण अगर नब्बे डिग्री है तो बिल्कुल आप लोग इसको साइड में लिख सकते हो कि यहां पर हमारा जो चुंबकीय क्षेत्र चुंबकीय क्षेत्र और धारा के बीच का जो कोण है वो नब्बे डिग्री है, जिसकी वजह से हमारा क्या हो जाएगा, साइन नब्बे डिग्री बराबर क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। तो सबसे पहली बात हम लोग क्या कर सकते हैं, यहां पर इसको इग्नोर कर सकते हैं, पर फिलहाल लिख लो, फिलहाल लिख लो, कोई बात नहीं, आगे नेक्स्ट स्टेप में लिख लेना। देखो भाई थ्योरी एग्जाम है, डेरिवेशन है, तो डेरिवेशन को स्टेप बाय स्टेप लिखना है, हर स्टेप आपको पूरे तरीके से कंप्लीट थ्योरी के साथ लिखना है। जो मैं बोल रही होती हूँ उसको आप लोगों को अपनी कॉपी में नोट करना होता है। क्या करना होता है बेटा, अपनी कॉपी में नोट करना होता है। बिल्कुल अदिति है, श्वेता है, आकाश है, ब्रजेश है, अंजलि है, सारे मेरे बच्चे सब जानते हैं, बिल्कुल बहुत ही अच्छे से जानते हैं और बहुत ही प्यारा नोट्स बनाते हैं। सभी बच्चों को टेलीग्राम में ज्वाइन हो जाना है ताकि मैं आप लोगों को क्लास की पी डी एफ शेयर कर सकूं, जिसके लिए वीडियो के लास्ट में मैं आप लोगों को अपना कॉन्टेक्ट डिटेल्स देती हूं, तो वहां से आप लोग मेरे को टेलीग्राम में जरूर कनेक्ट करो। हमारा अपना टेलीग्राम का ग्रुप जिसमें मैं पर्सनली सभी बच्चों को कनेक्ट करती हूं, तो सारे बच्चे, ज्यादा से ज्यादा बच्चे अगर उस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करेंगे तो मेरे और भी बहुत सारे वहां पर बच्चे ऑलरेडी जो हैं बिल्कुल हैं, वो सब आपको पढ़ने में मदद करेंगे। आपको नोट्स चाहिए, पी डी एफ चाहिए, क्लास की लिंक चाहिए, जो भी चाहिए, सारे बच्चे एक दूसरे को मदद करते हैं। मेरे बच्चों में यही सबसे बड़ी क्वालिटी है कि कोई भी जो है स्वार्थी नहीं होता, सब एक दूसरे के लिए करते हैं। मैंने अपने बच्चों को यही सिखाया है। अब आप सब मेरे बच्चे हो, हम सबका इतना बड़ा परिवार है और इस बड़े से परिवार के सारे बच्चों को मैं बताना चाहूंगी कि टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना। और पी डी एफ के लिए सब बच्चे कमेंट करते हो तो बेटा पी डी एफ आप लोगों को मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, जिसके लिए लास्ट में जो मैं डिटेल्स आप लोगों को शेयर करती हूँ ठीक है, वो डिटेल्स जो है आप लोग उस पर मेरे को कांटेक्ट करो। एंड आकाश, अदिति, ब्रजेश, अंजलि जो पुराने बच्चे हैं, तनु है, बहुत सारे बच्चे पुराने बच्चे हैं जो बहुत दिनों से मेरे से रेगुलर क्लासेस अटेंड कर रहे हैं, आप सभी बच्चों से मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि यहाँ पर जो है आप लोग टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है कमेंट बॉक्स में डाल दिया करो। और बिल्कुल मैं भी जो है आ, कोशिश करूंगी कि कमेंट बॉक्स में आप लोगों को टेलीग्राम चैनल का लिंक डाल दूं ताकि आप लोग जो है ज्वाइन कर सके। जो पढ़ने वाले सीरियस बच्चे हैं और जिनको वाकई में जिंदगी में कुछ करना है तो सिर्फ वही बच्चे ज्वाइन करेंगे, ठीक है, वही बच्चे ज्वाइन करेंगे, क्योंकि हम लोगों का बहुत ही डिसेंट ग्रुप है जिसमें हम लोग बहुत ही सेलिब्रेट करते हैं, पढ़ाई करते हैं, एंजॉय करते हैं, बातें करते हैं, डाउट सॉल्व करते हैं, सब कुछ करते हैं, ठीक है। तो सारी अच्छी बातें हम वहां पे करते हैं, बुरी बातें कोई नहीं करता। क्यों भाई अदिति, ठीक बोल रही हूं कि नहीं? श्वेता कुमारी, अंजलि, आकाश बेटा ठीक बोल रही हूं कि नहीं? क्यों, है ना? चलो वेरी गुड। तो यहां पर सेकंड वाले के लिए देखो कमेंट में मैंने ना किसी के भी सूत्र नहीं देखा, ठीक है, कमेंट में मैंने किसी का भी सूत्र नहीं देखा अभी तक के किसी ने कमेंट करके नहीं बताया। श्वेता क्या कर रही हो? आकाश बेटा तुम पढ़ चुके हो ना, जल्दी से कमेंट में मेरे को सूत्र लिख के बताओ। क्या कर रही हो अदिति, जल्दी से, अभी तक के सूत्र नहीं लिखा बेटा, ऐसे नहीं चलेगा यार, जल्दी से बता दो क्या आएगा यहाँ पर सूत्र। ये जो है आप लोगों का एफ टू बल किसके कारण उत्पन्न हो रहा है? ये पहले वाले चुंबकीय क्षेत्र के कारण उत्पन्न हो रहा है, जबकि दूसरे वाले चालक तार में धारा बह रही है आई टू, और यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, साइन थीटा हो जाएगा। और ये दोनों ही थीटा क्या है, नाइंटी डिग्री के कोण बनेंगे। क्या बनेंगे, नाइंटी डिग्री के कोण बनेंगे। तो यहाँ पर आप लिख सकते हो क्योंकि यहाँ पर हमारा जो थीटा है वो क्या है, थीटा बराबर नाइंटी डिग्री है, तो इस वजह से हमारा ये साइन नाइंटी डिग्री क्या हो जाएगा, दोनों ही सूत्र में क्या हो जाएगा, साइन नाइंटी डिग्री बराबर वन हो जाएगा, ठीक है। पर हम लोगों को करना क्या है, यहाँ पर हम लोगों को जो है चुंबकीय क्षेत्र का सूत्र चाहिए। तो बी वन के लिए चुंबकीय क्षेत्र का सूत्र और बी टू के लिए चुंबकीय क्षेत्र का सूत्र। तो मैंने तो पहले ही आप लोगों को बता दिया था कि हम लोग कौन कौन से बेसिक कॉन्सेप्ट्स का इस्तेमाल करने वाले हैं। तो यहाँ पर हम लोग जो है अनंत धारावाही चालक तार के लिए जो बायो-सेवर्ट के नियम के अनुसार हम लोगों को ज्ञात है, इस सूत्र का हम लोगों को इस्तेमाल करना है। देखो मैं आप लोगों को यहाँ पे डेरिवेशन करवा रही हूँ ना, तो मैं सीधे सीधे फॉर्मूला फॉर्मूला लिख रही हूँ, सारी थ्योरी को मैं बोल रही हूँ, सारी थ्योरी को मैं बोल रही हूं, सुन के लिखना है। क्या करना है, सुन के कॉपी में नोट करना है। प्रशांत क्या बोला मैंने, सुन के कॉपी में नोट करना है। सुधांशु, आंचल, सुन के कॉपी में नोट करना है। तो नोट भी करते जाओ कि हम लोगों को बायो-सेवर्ट के नियम से पता है चुंबकीय क्षेत्र का क्या सूत्र होगा अनंत धारावाही चालक तार के लिए, म्यू नॉट बटे चार पाई, और यहाँ पे क्या हो जाएगा दो I one और बटे आर, ठीक है। तो बटे आर ये जो है ये क्या है, इन दोनों के बीच की दूरी। तो बिल्कुल ये चीज आप मिस हो गया था, लिख सकते हो, इन दोनों के बीच की दूरी है। लिखना कैसे है डेरिवेशन एग्जाम में, डेरिवेशन पूरा हो जाने के बाद आप लोगों को मैं जरूर बताऊंगी, ठीक है। और यहाँ पर दूसरे वाले के लिए क्या हो जाएगा, दूसरे वाले के लिए आप लोग चुंबकीय क्षेत्र लिख सकते हो म्यू नॉट बटे चार पाई, ये हो जाएगा दो आई टू बटे आर, ठीक है। ये दूसरे वाले के कारण चुंबकीय क्षेत्र, इन दोनों ही चुंबकीय क्षेत्र के सूत्र को हम लोगों को क्या करना है, यहाँ पर ये जो बी वन और बी टू है इनकी जगह में रख देना है। तो ये मान लो कि इक्वेशन वन, इक्वेशन टू और ये क्या हो गया इक्वेशन थ्री और इक्वेशन फोर। जल्दी से मान रख दो पहले और दूसरे समीकरण में बी वन और बी टू का मान रखने पर, पहले और दूसरे समीकरण में बी वन और बी टू का मान रखने पर हम लोगों को क्या मिल जाएगा समीकरण, यहाँ पे हम लोगों को मिल जाएगा एफ वन बराबर क्या मिल जाएगा म्यू नॉट बटे चार पाई, और यहाँ पे क्या हो जाएगा बी टू के जगह में टू I to बटे आर, ठीक है, टू I to बटे आर. और यहां पर क्या है हमारे पास पहले से I one है, तो ये है हमारे पास I one और ये है हमारे पास L, और ये साइन थीटा तो हम लोगों ने क्या मान लिया है, साइन थीटा तो हम लोगों ने एक मान लिया है, तो साइन थीटा को मैं हटा रही हूं। ठीक इसी प्रकार से हम लोगों को क्या मिल जाएगा, ठीक इसी प्रकार से हम लोगों को सेकंड वाले क्वेश्चन एफ टू के लिए चुंबकीय बल मिल जाएगा म्यू नॉट बटे चार पाई, और ये हो जाएगा क्या दो I one बटे आर, है ना, दो I one बटे आर, और पहले से यहाँ पर क्या मौजूद था आई टू एल मौजूद था। इसको मॉडिफाई करके जब हम लिखेंगे तो क्या लिख सकते हैं, ये हम लिख सकते हैं एफ वन और बटे में हम यहाँ पर ले आते हैं क्या एल, और यहाँ पे हो जाएगा क्या म्यू नॉट बटे चार पाई, और ये लिखा जाएगा आपका दो I one I to बटे आर, ठीक है। और ठीक इसी तरीके से ये सेकंड वाला चुंबकीय बल एफ टू बटे एल, और ये हो जाएगा म्यू नॉट बटे चार पाई, और ये हो जाएगा दो I one I to बटे आर, ठीक है। तो बिल्कुल ये दो समीकरण हम लोगों को प्राप्त हुए हैं, और ये समीकरण आप लोगों को जो है एग्जाम में पूछा जाता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट समीकरण है। इसका डेरिवेशन व्यंजक उत्पन्न करिए, पूरा व्यंजक उत्पन्न करने के लिए आप लोगों को देता है। और यहाँ पर इसका जो मात्रक होगा newton per metre. Newton per metre क्यों होगा, क्योंकि हम लोगों ने क्या किया है यहाँ पर, हम लोगों ने इस एल लंबाई को जो है यहाँ पर पक्षांतर किया है। तो इस रूप में मैंने क्यों लिख करके दिया है, क्योंकि होता क्या है परीक्षा में जब डेरिवेशन आता है, शिवानी, श्वेता, परीक्षा में जब डेरिवेशन आता है आकाश, तो कैसे पूछता है, इस फॉर्म में पूछता है, ठीक है। F बटे L का सूत्र निकालो, दो दो समानांतर दो समानांतर विद्युत धाराओं के बीच बल का सूत्र निकालो, व्यंजक स्थापित करो, या तो पूछेगा कि ये जो है ये हम लोगों को व्यंजक सिद्ध करो, क्या पूछेगा, ये व्यंजक सिद्ध करो। तो सिद्ध करो वाला सवाल आसान हो जाता है क्योंकि पहले से वहां पे सूत्र दिया रहता है, गलती होने का चांसेस नहीं होता। बीच का डेरिवेशन तो आप लोग बना ही सकते हो, सूत्र को देखते हो तो डेरिवेशन भी याद आ जाता है। पर कोई बात नहीं, मेरे सारे बच्चे इतने ब्रिलियंट बच्चे, मेरे चैंपियन बच्चे, you guys are champion, तो मेरे सभी चैंपियन बच्चे ये डेरिवेशन अच्छे से कर लेंगे कि नहीं, जल्दी से मुझे कमेंट में लिख करके बताएंगे बेटा। सारे बच्चे ये डेरिवेशन एग्जाम में कर लेंगे। श्वेता, शिवानी मौर्य, शिवानी मौर्य भी, कोई बात नहीं बेटा, जल्दी से आप सभी बच्चे मुझे YouTube में कमेंट करके बताएंगे फटाफट। ब्रजेश, महेश, वेरी गुड, सभी बच्चों के कमेंट्स आने आने लग गए हैं। वेरी गुड बेटा, very good. Alka very good, Abhi very good, Ansari very good बेटा, Monu Patel very good, Aditi very very good, सभी बच्चे मेरी मेरे सभी बच्चे, पायल वेरी गुड, बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स आ रहे हैं। बहुत इंपॉर्टेंट डेरिवेशन हम लोगों ने कर लिया, सभी को क्लियर है, एकदम अच्छे से क्लियर है। बता दो भाई कोई डाउट है, कोई दिक्कत है तो पूछ सकते हो, बिल्कुल अच्छे से पूछ सकते हो, ठीक है। तो ये डेरिवेशन हम लोगों ने पूरा कर लिया है और यहाँ पर यहाँ पर ये डेरिवेशन के साथ हम लोगों को जो है ये क्वेश्चन हम लोगों को देख लेना है, ठीक है। ये क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है हम लोगों को, इसके पहले भी एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन आया था क्या, एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन देखते हैं हम, विद्युत धारावाही चालक तार पर बल, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, यहाँ पर हम क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन है आप लोगों के सामने, जो डेरिवेशन अभी हम लोगों ने किया है इसी के रिलेटेड आप लोगों के सामने क्वेश्चन है कि किसी निर्धारित स्थान पर पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का क्षैतिज घटक, क्षैतिज घटक आप लोगों को दिया हुआ है, पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का ये क्षैतिज घटक आप लोगों को दिया हुआ है प्रश्न में तीन गुणा तीन गुणा दस की घात माइनस पांच टेस्ला, ठीक है, तथा इस क्षेत्र की दिशा भौगोलिक दक्षिण से भौगोलिक उत्तर की ओर है, ठीक है। कैसी है इसकी दिशा? भौगोलिक दक्षिण से भौगोलिक उत्तर की ओर है, ठीक है। क्षैतिज घटक दिया हुआ है इसका, क्षैतिज घटक दिया हुआ है मतलब कि क्षैतिज घटक का मतलब क्या हो गया, बी कॉस थीटा या बी साइन थीटा। चलो कोई बात नहीं, सवाल को पूरा पढ़ लेते हैं, देखते हैं क्या होता है आगे। किसी अत्यधिक लंबे सीधे चालक से एक एम्पियर की अपरिवर्ती धारा प्रवाहित हो रही है। कितनी धारा प्रवाहित हो रही है? एक एम्पियर की अपरिवर्ती धारा प्रवाहित हो रही है। जब यह तार किसी क्षैतिज मेज पर रखा जाता है तथा विद्युत धारा के प्रवाह की दिशाएं पूर्व से पश्चिम की ओर हो, दक्षिण से उत्तर की ओर हो, किसकी? विद्युत धारा की प्रवाह की दिशाएं, तो तार के प्रत्येक एकांक लंबाई पर बल कितना होगा? प्रत्येक एकांक लंबाई पर बल की बात पूछ रहा है, तो आपको यहां पर सूत्र लगेगा F बटे एल म्यू नॉट बटे चार pi two I one I two बटे क्या लगेगा आर, ठीक है, two I one I two बटे आर। और प्रति एकांक लंबाई का मतलब क्या हो गया, यहां पर आप लोगों को क्या दिया हुआ है, एल बराबर एकांक लंबाई दिया हुआ है, तो यहां पर आप लोगों को क्या मिल जाएगा, ये सूत्र से आप लोगों को चुंबकीय चुंबकीय बल का जो है मान मिल जाएगा। ट्राई करो, सभी बच्चे ट्राई करेंगे, बिल्कुल आपको समय दिया है मैंने, एक मिनट का इंतजार कर रही हूं मैं। कौन बच्चे सॉल्व करके बताएंगे, कौन बच्चा सॉल्व करके बताएगा मुझे आंसर?
कौन बच्चा सॉल्व करके बताएगा मुझे आंसर जल्दी से फटाफट से, ठीक है। एक सूत्र, ये एक सूत्र था हमारे पास, और क्या इससे सॉल्व कर सकते हैं हम लोग? अभी अभी हम लोगों ने डेरिवेशन कंप्लीट किया है, क्या हम लोग इससे सॉल्यूशन कर सकते हैं? यस या नो, जल्दी से बताओ। तो भाई हम लोगों को यहाँ पर दिया क्या क्या है, तो देख लो, हम लोगों को यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र का मान दिया हुआ है, विद्युत धारा का मान दिया हुआ है, ठीक है। तो एक ही विद्युत धारा का मान दिया हुआ है, ठीक है। तो ये वाला सूत्र तो हमारा यहाँ पर एप्लीकेबल हो नहीं रहा है। तो हमारे पास एक और सूत्र था जो इसके पहले हम लोगों ने पढ़ा था, क्या? B I L sine theta. क्या सूत्र था हमारे पास? B I L sine theta. तो क्या हमारे पास इस सूत्र से हमारा सॉल्यूशन बन पाएगा? क्या हमारा इस सूत्र से सॉल्यूशन बन पाएगा? यहां से हम क्या कर सकते हैं, F बटे L लिख सकते हैं, ये L एकांक लंबाई हो गई, और यहाँ पे क्या आ जाएगा, चुंबकीय क्षेत्र, विद्युत धारा, और ये क्या हो जाएगा, साइन थीटा। तो हाँ, यस, हो सकता है, समझ में आ रहा है कि कैसे इस सूत्र से हमारा सॉल्व हो सकता है। इसके लिए हम लोगों को सवाल में देखना है कि हम लोगों को सवाल में दिया क्या है और निकालना क्या है। तो एकांक लंबाई के लिए चुंबकीय बल निकालना है, चुंबकीय क्षेत्र दिया है, और क्या दिया है हमारे पास, यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र दिया है और विद्युत धारा का मान दिया है। हमारे पास क्या दिया हुआ है, विद्युत धारा का मान दिया हुआ है। तो क्या आप लोग यहाँ पर वैल्यू रख सकते हो? क्या आप लोग वैल्यू रख सकते हो? और आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर क्या बोल रहा है कि इस क्षेत्र की दिशा, इस क्षेत्र की दिशा दक्षिण से भौगोलिक उत्तर की ओर है। किधर है? दक्षिण से भौगोलिक उत्तर की ओर है। तो बिल्कुल यहाँ पर इतना तो है कि आप लोगों का थीटा बराबर क्या होगा, नब्बे डिग्री होगा। क्या होगा? थीटा बराबर नब्बे डिग्री, मतलब कि विद्युत धारा और चुंबकीय क्षेत्र के बीच का कोण नब्बे डिग्री होगा। तो ये वाला पार्ट भी हट जाएगा। और बिल्कुल अगर आप चुंबकीय क्षेत्र और क्या करोगे, चुंबकीय क्षेत्र और विद्युत धारा का यहाँ पर गुणा करोगे तो सिंपली आप लोगों को मान आ जाएगा, बल का मान आ जाएगा, ठीक है। तो बल का मान क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा भाई बल का मान? पहले के केस में निकालना है कि पूर्व से पश्चिम की ओर, ठीक है, ए आंसर आएगा, ठीक है, ए आंसर। यहां पर क्या निकालना है आप लोगों को, पूर्व से पश्चिम की ओर, ठीक है। तो यहां पर पूर्व से पश्चिम की ओर का मतलब क्या होता है, इस सवाल का मतलब मैं आप लोगों को समझा देती हूं कि यहां पर मतलब ये हो रहा है कि थीटा जो है हमारा क्या है, नब्बे डिग्री है। हमारा विद्युत धारा और चुंबकीय बल के बीच, चुंबकीय क्षेत्र के बीच का कोण, किसके किसके, विद्युत धारा और चुंबकीय क्षेत्र के बीच का कोण हमारा नब्बे डिग्री है। और यहाँ पर हम लोगों को क्या बोल रहा है कि बिल्कुल हम लोगों को बल का दिशा मतलब बल एकांक लंबाई के लिए चुंबकीय बल ज्ञात करने के लिए बोल रहा है। तो आप लोगों को पता है कि बल की जो दिशा होती है वो भी क्या होती है, चुंबकीय क्षेत्र और किसके लंबवत होती है, चुंबकीय क्षेत्र और विद्युत धारा के लंबवत होती है। हमारे left hand left hand Fleming के बाएं हाथ के नियम से क्या होता है, हमारी जो बल की दिशा होती है चुंबकीय क्षेत्र और विद्युत धारा की दिशा के अभिलंबवत होती है। तो यहाँ पर क्योंकि हमारे पास क्या है, थीटा बराबर नाइन्टी डिग्री है, थीटा बराबर नाइन्टी डिग्री है, ठीक है। तो इस वजह से हम लोगों को क्या मिलेगा, यहाँ पर जो एकांक एकांक लंबाई के लिए जो चुंबकीय बल का मान मिलेगा वो क्या मिलेगा, तीन गुणा क्या मिल जाएगा यहाँ पे, तीन गुणा दस की घात माइनस पांच लिखा हुआ है, ठीक है, तीन गुणा दस की घात माइनस पांच और एक एम्पियर की परिवर्ती धारा, ठीक है, एक एम्पियर की परिवर्ती धारा। तो यहाँ पर आप लोगों को करना क्या है, यहाँ पे आपको करना क्या है, एक से गुणा करना है। तो सिंपली आपको क्या मिल जाएगा, ये तीन गुणा दस की घात माइनस पांच और ये क्या हो जाएगा मान न्यूटन पर मीटर, ठीक है, न्यूटन पर मीटर, क्योंकि ये एकांक लंबाई के लिए है। तो बिल्कुल इस बात को आप लोगों को ध्यान रखना है। देखो बल का जो मान होता है वो क्या होता है, बल का जो मात्रक होता है न्यूटन में होता है, पर यहाँ पर हम न्यूटन पर मीटर क्यों लिख रहे हैं, क्यों लिख रहे हैं, क्योंकि हम लोग प्रति एकांक लंबाई के लिए निकाल रहे हैं। किसके लिए निकाल रहे हैं, प्रति एकांक लंबाई के लिए निकाल रहे हैं, इस वजह से हम लोग यहाँ पर न्यूटन मीटर लिख रहे हैं। तो बिल्कुल इस चीज का आप लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है, कि न्यूटन पर मीटर क्यों निकाल रहे हैं, ठीक है। अब दूसरा हम लोगों को पूछ रहा है कि जब दक्षिण से उत्तर की ओर, क्या दक्षिण से उत्तर की ओर तार की प्रति एकांक लंबाई पर बल कितना होगा, ठीक है। अब दक्षिण से उत्तर की ओर निकालना है। पहले हम लोगों को क्या दिया था कि जो चुंबकीय क्षेत्र है हमारा, तो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा हम लोगों को दक्षिण से उत्तर की ओर ही दिया हुआ था, ठीक है। और यहाँ पर हम लोगों को बी में क्या बोल रहा है, दक्षिण से उत्तर की ओर ही निकालने के लिए बोल रहा है। इसका मतलब क्या हो रहा है यहाँ पर, इसका मतलब ये हो रहा है, ठीक है, बिल्कुल मैं यहाँ पर आप लोगों को साइड में लिख करके बता देती हूँ कि जो हम लोगों का बी वाला है इसको मैं मिटा रही हूँ, ठीक है, इसको मैं मिटा रही हूँ और बिल्कुल यहाँ पर हम लोगों ने लिखा हुआ है। तो जो हमारा बी वाला ऑप्शन है तो वहां पे हमको पूछ रहा है दक्षिण से उत्तर की ओर, और हम लोगों को चुंबकीय क्षेत्र का भी दिशा किधर दिया हुआ है, दक्षिण से उत्तर की तरफ ही दिया हुआ है। मतलब यहाँ पे बल की दिशा और चुंबकीय बल की दिशा और चुंबकीय क्षेत्र की दिशा एक ही दिशा में है, मतलब हमारा जो इनके बीच का कोण जीरो हो जाएगा, ठीक है, इनके बीच का कोण जीरो हो जीरो हो जाएगा। इसका मतलब क्या होगा, किसी भी प्रकार का यहाँ पर चुंबकीय बल उत्पन्न नहीं होगा। तो सेकंड केस में जो दक्षिण से उत्तर दिशा दिया हुआ है, प्रश्न में भी हम लोगों को क्षेत्र की दिशा दक्षिण से उत्तर दिशा दी हुई है, तो एक समान दिशा में तो क्या है, बल उत्पन्न होगा ही नहीं, तो वहां पर चुंबकीय बल का मान क्या होगा, शून्य होगा। सभी बच्चों को क्लियर है ये क्वेश्चन? वेरी गुड, सभी बच्चों को ओके। चलो अब हम हम लोग जो है अपना नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करते हैं, हमारा लास्ट और इंपॉर्टेंट टॉपिक एक समान चुंबकीय क्षेत्र में धारावाही कुंडली पर बल आघूर्ण, धारावाही कुंडली पर बल आघूर्ण। तो बिल्कुल आप लोग देख सकते हैं धारावाही कुंडली का मतलब क्या होता है। तो भाई कुंडली का मतलब होता है कि इस तरीके से मान लो कि कोई वृत्ताकार पाश है और इसमें बहुत सारे क्या लपेटे हुए हैं, फेरे लपेटे हुए हैं, या फिर इस तरीके से सोलेनॉइड के बारे में, या फिर हम लोगों ने क्या पढ़ा था, परिनालिका के बारे में पढ़ा था, या फिर हम लोगों ने क्या पढ़ा था, इस तरीके से हम लोगों ने टॉराइड के बारे में पढ़ा था। किसके बारे में पढ़ा था, टॉराइड के बारे में। तो हम लोग क्या बोलते हैं इसको, कुंडली बोलते हैं। यहाँ पर क्या है, कुंडलियां लपेटी गई है, ठीक है। पर यहाँ पर जब हम लोग बल आघूर्ण देख रहे हैं, यहाँ पर जब हम लोग बल आघूर्ण देख रहे हैं तो हम लोग क्या ले रहे हैं, सबसे पहले हम लोग यहाँ पर ले रहे हैं क्या, एक समान चुंबकीय क्षेत्र। तो पहले अध्याय में जैसे आप एक समान विद्युत क्षेत्र बनाते थे, वैसे ही यहाँ पर क्या बनाओगे, एक समान चुंबकीय क्षेत्र बनाओगे। और इस एक समान चुंबकीय चुंबकीय क्षेत्र में क्या लिया गया है, एक आयताकार कुंडली ली गई है। कैसी ली गई है, आयताकार कुंडली ली गई है। और इस आयताकार कुंडली को यहां पर एक समान चुंबकीय क्षेत्र में स्वतंत्रता पूर्वक लटकाया गया है। जब किसी एक समान चुंबकीय क्षेत्र में क्या लिया गया है, स्वतंत्रता पूर्वक लटकी गई किसी कुंडली में क्या करते हैं, धारा प्रवाहित करते हैं। तो करवा दो भाई, यहाँ पर इसके चारों कोनों को हम लोगों ने नाम दे दिया ए बी सी डी, और यहाँ पर हम लोगों ने इसमें विद्युत धारा भी प्रवाहित करवा दी ए बी सी डी के डायरेक्शन में। किस डायरेक्शन में धारा प्रवाहित करवा दी हम लोगों ने, ए बी सी डी के डायरेक्शन में हम लोगों ने विद्युत धारा का प्रवाह करवा दिया, ठीक है। तो क्या हो रहा है आगे कि इस कुंडली पर बल युग्म लगता है। इस कुंडली पर क्या लगता है, बल युग्म लगता है। कैसे लगता है इसकी बात हम करेंगे कि क्या करती है ये, इस कुंडली पर बल युग्म लगता है जो कुंडली को घुमाकर उसके तल के चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत करने का प्रयास करता है। मतलब कि यहां पर जो है आप लोग इस चित्र में देखेंगे, यहां पर देखो एक समान चुंबकीय क्षेत्र है, यहां पर क्या हो रहा है, क्योंकि यहां पर आयताकार कुंडली रखी गई है जिसमें विद्युत धारा बहाई गई, तो हो क्या रहा है कि पहले से चुंबकीय क्षेत्र मौजूद है, पहले से चुंबकीय क्षेत्र मौजूद है, और यहां पर जो क्या हो रहा है, यहां पर जब क्या बह रही है, ये विद्युत धारा बह रही है, तो ये चुंबकीय क्षेत्र के अभिलंबवत नब्बे डिग्री के कोण पर है, ठीक है। कैसे है, नब्बे डिग्री के कोण पर है, तो यहां पर क्या उत्पन्न होगा, इन दोनों के अभिलंबवत चुंबकीय बल उत्पन्न होगा, जो कि हम लोगों ने फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम से पढ़ा था। चुंबकीय बल की दिशा क्या होगी, इन दोनों के अभिलंबवत दिशा होगी। चुंबकीय बल की दिशा कैसी होगी, इन दोनों के अभिलंबवत होगी। तो मान लो कि जैसे कि यहां पर विद्युत धारा की दिशा ये है, ये चुंबकीय क्षेत्र की दिशा है, ठीक है, ये चुंबकीय क्षेत्र की दिशा है, ये विद्युत धारा की दिशा है, तो अभिलंबवत बल कैसा होगा, मान लो कि इस तरह से आप लोग दिखा सकते हो यहां पर एक्स वाई और जेड एक्सिस करके ये जो है चुंबकीय बल का दिशा होगा। मान लो कि यहाँ पर जो है हम लोग मान लेते हैं कि इस साइड ए बी के साइड, ए बी के साइड में क्या हो रहा है, चुंबकीय बल कितना उत्पन्न हो रहा है, एफ वन उत्पन्न हो रहा है, ठीक है, एफ वन उत्पन्न हो रहा है। और यहाँ पर सी डी के साइड, सी डी के साइड अब यहाँ पर भी क्या होगा, नब्बे डिग्री का कोण बन रहा है विद्युत धारा और चुंबकीय बल के बीच में, तो सी डी के साइड में यहाँ पर चुंबकीय बल उत्पन्न होगा। कैसे, ये रही विद्युत धारा की दिशा और ये रही चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, ठीक है, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा और ये विद्युत धारा की दिशा, और यहाँ पर चुंबकीय बल उत्पन्न होगा इस तरह से। ये क्या हो गया, चुंबकीय बल, इसको हम लोग लिख देते हैं क्या, एफ टू। क्लियर समझ में आ रहा है सभी को? ये रहा चुंबकीय बल, बिल्कुल अलग कलर से दिखा देती हूँ ताकि आप लोगों को क्लियर हो। यहाँ पे क्या उत्पन्न हो रहा है, एफ टू। इतना सभी को क्लियर है? क्लियर है? लेफ्ट हैंड, बाएं रूल, बाएं हाथ के नियम से, बिल्कुल बाएं हाथ के नियम से ये चुंबकीय बल उत्पन्न हो रहा है। सभी को क्लियर है एफ वन और एफ टू कैसे उत्पन्न हो रहा है? अब मेरे को ये बताओ कि जो हम लोगों का इस धारावाही कुंडली है, ठीक है, इसमें से जो ए डी वाला हिस्सा है, ठीक है, और कौन सा, ये सी डी वाला हिस्सा, क्या इसके कारण चुंबकीय बल उत्पन्न होगा? अदिति, आकाश, सुधांशु, साक्षी, कुलदीप, अलका, वर्तिका, विभा, जल्दी से मेरे को कमेंट करके बताएंगे क्या यहाँ पर ये जो दो हिस्से ऊपर और नीचे के हैं, एडी का हिस्सा और बीसी का हिस्सा, क्या इसके कारण चुंबकीय बल उत्पन्न होगा? कौन बताएगा, जल्दी से बताओ, क्या इसके कारण चुंबकीय बल उत्पन्न होगा? यस या नो, हाँ कि नहीं, जल्दी से बताएंगे, यस और नो। चुंबकीय बल उत्पन्न होगा कि नहीं, यस और नो। तो भाई यहाँ पर वेरी गुड, सारे बच्चे आंसर कर रहे हैं, I am so glad. और बिल्कुल मेरा दिल गार्डन गार्डन हो गया, जैसा कि अदिति कहती है कि मैम अब जब आप फिजिक्स पढ़ाती हो तो हमारा दिल गार्डन गार्डन हो जाता है, जब आपकी क्लास हम अटेंड करते हैं तब हमारा दिल गार्डन गार्डन हो जाता है। तो बिल्कुल जब मेरे बच्चे मेरे सवाल का जवाब देते हैं तो मेरा दिल गार्डन गार्डन हो जाता है, ठीक है। तो बिल्कुल दिल गार्डन गार्डन हो गया। और यहाँ पर क्या हो रहा है कि यहाँ पर ए और डी के कारण, देखो यहाँ पर ए बी और बी सी के कारण क्या उत्पन्न हुआ, यहां पर बी सी के कारण एफ टू उत्पन्न हुआ, परंतु हमारे पास परंतु हमारे पास यहां पर क्या होगा, एडी के कारण, यहां पर लिख देती हूं एडी के कारण और किसके कारण, बीसी के कारण हमारे पास यहाँ पर कोई भी चुंबकीय बल उत्पन्न नहीं होगा। इसके कारण चुंबकीय बल का मान जीरो होगा। क्यों जीरो होगा? क्योंकि जो विद्युत धारा है और चुंबकीय क्षेत्र है, इन दोनों की दिशा क्या है, सेम है। इन दोनों की दिशा क्या है, सेम है। और जब भी समान दिशा में होगा तो कोई भी प्रकार का चुंबकीय बल उत्पन्न नहीं होगा। इस वजह से यहाँ पर ये जो आयताकार कुंडली है, इसके दो साइड ही यहाँ पर चुंबकीय बल उत्पन्न कर रहे हैं। और ये जब चुंबकीय बल उत्पन्न कर रहे हैं तो इनकी वजह से क्या उत्पन्न हो गया यहाँ पे, बल युग्म, ठीक है, बल युग्म।
युग्म का मतलब क्या होता है? जोड़ा, ठीक है। युग्म का मतलब क्यों क्या होता है? जोड़ा। जैसे कि आ, हम लोगों के यहाँ राधा कृष्ण की जोड़ी को युगल किशोर की जोड़ी कही जाती है, ठीक है, बिल्कुल। क्यों? मतलब कि अब डांडिया का सीजन भी आ रहा है तो वहां पर बिल्कुल मतलब जो है जोड़ी में डांस करते हैं बहुत जगह, है कि नहीं? तो बिल्कुल उसी तरह से यहाँ पर युग्म में, जोड़े में जो है बल उत्पन्न हो रहा है, बिल्कुल बल के जो दो जोड़े उत्पन्न हो रहे हैं, एफ वन और क्या उत्पन्न हो रहा है, एफ टू उत्पन्न हो रहा है, और ये दोनों क्या है, परिमाण में समान होंगे, क्योंकि विद्युत धारा और चुंबकीय क्षेत्र एक जैसा ही है, वही धारा बह रही है पूरी कुंडली में, तो विद्युत धारा और चुंबकीय क्षेत्र एक जैसा है, इसलिए इनके कारण उत्पन्न होने वाला चुंबकीय बल क्या होगा, समान परिमाण का होगा, लेकिन कैसा होगा, विपरीत दिशा में। कैसे उत्पन्न होगा? विपरीत दिशा में। अब देखो ये जो विपरीत दिशा में चुंबकीय बल उत्पन्न हो रहे हैं, ये चुंबकीय बल क्या करेंगे, ये चुंबकीय बल जो है कोशिश में लगे रहेंगे, बिल्कुल प्रत्यानयन बल लगाएंगे। जैसे कि हम लोगों ने विद्युत द्विध्रुव का केस पढ़ा था, विद्युत द्विध्रुव के केस में जब विद्युत क्षेत्र में हम लोग क्या कर रहे थे, एक समान विद्युत क्षेत्र में जब हम विद्युत द्विध्रुव को रख रहे थे, इस तरह से थीटा कोण पर रख रहे थे, तो वहां पर भी बल युग्म उत्पन्न हो रहा था, जिसके कारण बल आघूर्ण आ रहा था। तो उसी तरीके से यहां पर भी बल बल युग्म उत्पन्न हो रहा है, जिसके कारण बल आघूर्ण उत्पन्न होगा। चुंबकीय क्षेत्र में बल आघूर्ण उत्पन्न हो रहा है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में विपरीत दिशा में है ये दोनों बल, और ये क्या करेंगे, प्रयास में लाने की कोशिश करेंगे। किस प्रयास में लाने की कोशिश करेंगे, किस प्रयास में रहेंगे ये ये इस प्रयास में रहेंगे कि ये जो है इनको क्या करें, ये जो है बिल्कुल इनको जो है घुमा करके क्या करेंगे, घुमा करके क्या करेंगे, चुंबकीय क्षेत्र के नब्बे डिग्री कोण में लाने का प्रयास करेंगे। क्या करेंगे, चुंबकीय क्षेत्र के नब्बे डिग्री के कोण में लाने का प्रयास करेंगे। विद्युत क्षेत्र के केस में क्या होता था, विद्युत द्विध्रुव को बिल्कुल विद्युत क्षेत्र की दिशा में लाने का प्रयास करते हैं, और यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर कुंडली को बार बार कुंडली को बार बार एग्जैक्ट नब्बे डिग्री के कोण में लाने का प्रयास करते रहेंगे। बिल्कुल नब्बे डिग्री के कोण में लाने के प्रयास में क्या होगा, ये जो है रोटेट करेगा, घूमेगा। क्या करेगा, ये कुंडली जो है वो घूमेगा, ठीक है। तो जब ये घूमेगा तो जिसकी वजह से क्या उत्पन्न होगा, बल आघूर्ण उत्पन्न होगा। क्या उत्पन्न होगा, बल आघूर्ण उत्पन्न होगा। तो यहां पर क्या उत्पन्न हो रहा है, बल आघूर्ण उत्पन्न हो रहा है। तो यहां पर बल आघूर्ण को हम लोग किसके आ, किस अक्षर से प्रदर्शित करते हैं, यहां पर बल आघूर्ण को जो है हम लोग टाउ से प्रदर्शित करते हैं। अंग्रेजी में हम इसको क्या कहते हैं, टॉर्क। क्या बोलते हैं इसको अंग्रेजी में हम लोग, टॉर्क, ठीक है। तो यहां पर क्या उत्पन्न हो रहा है, बल युग्म आघूर्ण उत्पन्न हो रहा है। तो जब हम लोग क्या करते हैं, इसको साइड से देखते हैं, ठीक है, बिल्कुल हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ पर हम लोगों ने कुंडली को रख दिया है और ये कुंडली को हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ पर साइड से देख रहे हैं। देखो यहाँ पर कुंडली रखी हुई है, पर बिल्कुल हम लोग जब इसको साइड से रख रहे हैं ना, तो हम लोगों को दिखाई नहीं दे रही है ये, ठीक है, बिल्कुल ये दिखाई नहीं दे रही है क्योंकि इसके सिरे बिल्कुल इस तरह से पास में है। और यहाँ पर साइड से कुंडली को हम लोगों ने क्या कर दिया है, ए बी सी डी कुंडली जो लिया है उसको हम लोगों ने रख दिया है और बिल्कुल इस तरह से रखा हुआ है। और ये जो लाइन खींची गई है यहाँ पर, ये जो लाइन खींची गई है इसको हम लोगों ने क्या माना है, ये लाइन को हम लोगों ने कुंडली का अक्ष माना है। क्या माना है, कुंडली का अक्ष माना है। तो बिल्कुल ये क्या है, यहाँ पर कुंडली का ये जो है अक्ष है और ये कुंडली का ये वाला जो हिस्सा क्या हो जाएगा, इसका लंबवत अक्ष हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो आ, मतलब कि देखो ये जो कुंडली है इसको हम लोगों ने तिरछा रख दिया, तो यहाँ पे हमारा ये वाला क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा पहला वाला बल, इसको हम लोगों ने एफ वन से जो प्रदर्शित किया था। बस इस डायग्राम को जो है थीटा कोण पर बना करके आप लोगों को दिखाया गया है। जो पहले सीधा सीधा बना था उसको जब हम लोगों ने स्वतंत्रता पूर्वक रखा तो इस तरह से रख करके दिखाया गया है। और बिल्कुल ये कोशिश में रहेगा इसको लाने के प्रयास में कि इसको वापस से मतलब जो है ये थीटा कोण को वो क्या करेगा, जीरो करने की कोशिश में रहेगा। थीटा कोण को यहाँ पर क्या करेगा, जीरो करने की कोशिश में रहेगा, ठीक है। तो आ, मतलब यहाँ पर, ठीक है, तो यहां पर जब हम लोग इस बल आघूर्ण को निकालेंगे, ठीक है, इस बल आघूर्ण को निकालेंगे तो एकांतर कोण के नियम से ये वाला कोण जैसे कि हमारा थीटा है, बिल्कुल यहाँ पर जो है थीटा कोण पर रखा गया है, तो बिल्कुल ये वाला कोण भी हमारा क्या हो जाएगा, थीटा हो जाएगा। एकांतर कोण के नियम से तो गणित के हिसाब से हो रहा है, तो कम से कम इतनी गणित तो आती होगी, ये मैं मान के चलती हूँ। अरविंद, सुधांशु, नीतू, ठीक है, इतना मान के चलती हूँ, ठीक है। अब इसके आगे इसके आगे क्या करना है, जब हम लोगों को बल आघूर्ण निकालना है तो बल आघूर्ण के लिए जो है क्या सूत्र होता है, बल आघूर्ण के लिए सूत्र होता है कि जो यहाँ पर बल लग रहा है तो उसमें से किसी एक बल का परिमाण, ठीक है, और दोनों बलों के बीच की दूरी, क्या, दोनों बलों के बीच की लंबवत दूरी। ये सूत्र याद रखना ना बिल्कुल भी आसान है, बिल्कुल भी आसान है। आप लोगों ने याद करो, जब आप लोगों ने द्विध्रुव आघूर्ण पढ़ा था तो द्विध्रुव आघूर्ण के लिए भी आप लोगों ने क्या लिया था, आवेश का परिमाण लिया था, और आवेश के परिमाण के साथ साथ आप लोगों ने क्या लिया था, दोनों ध्रुवों के बीच की लंबवत दूरी। क्या लिया था, दोनों ध्रुवों के बीच की लंबवत दूरी। तो उसी तरीके से आप लोगों ने चुंबकीय क्षेत्र के लिए बल युग्मा, चुंबकीय क्षेत्र के लिए भी आप लोगों ने बल आघूर्ण पढ़ा था, तो ठीक वहां पर भी आप लोगों ने क्या लिया था, चुंबकीय क्षेत्र के लिए बल आघूर्ण, तो वहां पर भी आप लोगों ने बल लिया था और दोनों बलों की बीच की दूरी, ठीक है, क्या लिया था, दोनों बलों के बीच की दूरी। तो बिल्कुल ठीक इसी तरीके से यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र में भी हम लोग क्या लेंगे, बल आघूर्ण लेंगे, और दोनों बलों के बीच की लंबवत दूरी क्या हो जाएगी, तो दोनों बलों के बीच की लंबवत हम लोग दूरी यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर एक बल हमारा लग रहा है क्या, एफ वन, दूसरा बल यहाँ पर लग रहा है हमारा क्या, एफ टू, और इन दोनों बलों के बीच की जो लंबवत दूरी है, तो इन दोनों बलों के बीच की लंबवत दूरी जो है ये वाली दूरी हो जाएगी, ठीक है। अब ये वाली दूरी को हम लोगों ने बी साइन थीटा क्यों लिखा है, तो इसके लिए हम लोग यहाँ पर कंसीडर किए हैं, क्या कंसीडर किए हैं हम लोगों ने, ए बी बराबर बी, ए बी बराबर सी डी बराबर हम लोगों ने एल माना है, और क्या माना है हम लोगों ने, ए डी बराबर सी बी बराबर हम लोगों ने यहाँ पर बी माना है, ठीक है, ए बी बराबर सी बी बराबर हम लोगों ने बी माना है। और बिल्कुल ये जो हिस्सा है हम लोगों ने ये वाला हिस्सा, ये ये हमारा एल हो गया और ये हमारा क्या हो गया, बी हो गया, और यहाँ पर ये वाला हिस्सा जो है बिल्कुल हम लोगों ने इस तरह से थीटा कोण पर रखा हुआ है। तो जब हम लोग ये थीटा कोण यहाँ पर रखे हुए हैं और यहाँ पर क्या करूंगी, जब मैं इसके घटक निकालूंगी तो ये वाला पोर्शन मेरा क्या हो जाएगा, ये वाला पोर्शन मेरा बी कॉस थीटा हो जाएगा और ये वाला हिस्सा मेरा क्या हो जाएगा, बी साइन थीटा हो जाएगा, और ये वाले हिस्से के बराबर ही मेरा जो है ये वाला हिस्सा आएगा, लंबवत दूरी, दोनों बलों के बीच की लंबवत दूरी। तो यहां से हमारा ये क्या हो जाएगा, ये बल हो जाएगा हमारा F और दोनों बलों के बीच की लंबवत दूरी, तो ये क्या हो जाएगा, B sine theta. क्या हो जाएगा ये, B sine theta, ठीक है, बी साइन थीटा हो जाएगा। इतना सभी बच्चों को क्लियर है, यस या नो, जल्दी से कमेंट करके बताएंगे, बिल्कुल जल्दी से, वेरी गुड, ठीक है। तो यहां पर जो है हमारे पास जो थीटा, मतलब कि यहां पर जो है हमारे पास ये जो कोशिश कर रहा है, यहां पर जो प्रत्यानयन, ये बल को हम लोग क्या बोलते हैं, इस बल को हम लोग बोलते हैं प्रत्यानयन बल। आप सभी को पता है कि ये क्या कर रहा है, ये क्या कर रहा है, बिल्कुल प्रयास कर रहा है जो हमारा विद्युत धारा है, विद्युत धारा है और जो हमारा चुंबकीय क्षेत्र है उसको नब्बे डिग्री में लाने का प्रयास कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोगों को क्या लगेगा, अधिकतम बल का सूत्र लगेगा। तो यहाँ पर अधिकतम बल का सूत्र हमारे पास क्या होता है, बी I L बराबर क्या होगा, बी I L बराबर ये होगा, अधिकतम बल का सूत्र लगेगा, थीटा बराबर, मतलब देखो ये थीटा और ये थीटा अलग अलग है, ठीक है, अधिकतम, ठीक है, ये वाला कोण और ये वाला कोण अलग है, ठीक है, ये वाला कोण और ये वाला कोण अलग है, और बिल्कुल यहाँ पर थीटा बराबर क्या है, नब्बे डिग्री, क्योंकि अधिकतम बल के केस में हम लोगों का यहाँ पर हम लोगों ने साइन थीटा को गायब कर दिया, और ये वाला थीटा अलग इसलिए है, ये वाला कोण जो है बिल्कुल इस तरह से मतलब आ, क्या करा गया है, बल युग, मतलब इस तरह से कुंडली को बिल्कुल तिरछा रखा गया है, किसी कोण पर रखा गया है, तिरछा रखा गया है, किसी कोण पर रखा गया है, तो हमेशा वो बल जो है क्या करेगा, कोशिश करेगा। तो यहाँ पर जब हम क्या करेंगे, बल आघूर्ण निकालने के लिए जब सूत्र रखेंगे तो ये बी I L हम लोग यहाँ पर रखेंगे, ठीक है, और यहाँ पर बी I L रखेंगे, और यहाँ पर हमारे पास दोनों बलों के बीच की दूरी कितनी है, दोनों बलों के बीच की दूरी ये हो जाएगी क्या, बी साइन थीटा, क्या हो जाएगी, बी साइन थीटा। और यहाँ पर ए मतलब कि यहाँ पर एल इंटू बी जो हम लोगों को दिया हुआ है, ठीक है, एल इंटू बी जो दिया हुआ है, ये हम लोगों का क्या निकल जाएगा, क्षेत्रफल निकल जाएगा, किसका, कुंडली का। किसका क्षेत्रफल होगा, कुंडली का क्षेत्रफल होगा। तो बिल्कुल हम लोग क्या कर सकते हैं, यहां पर हम लोग इस L और B के जगह में क्या रख सकते हैं, कुंडली का क्षेत्रफल रख सकते हैं। तो ये हो जाएगा क्या, B I A, B I A, और ये क्या हो जाएगा, साइन थीटा हो जाएगा, ठीक है। तो ये एक कुंडली के लिए है, किसके लिए है, एक कुंडली के लिए है। अगर हमारे पास एन फेरों की कुंडली हो, क्या हो, अगर हमारे पास एन फेरों की कुंडली हो तो एन फेरों की कुंडली के लिए हमारे पास यहाँ पर बल आघूर्ण का सूत्र क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा N B I A sine theta, ठीक है, N B I A sine theta. तो अगर बल आघूर्ण का जो अधिकतम का केस है, बल आघूर्ण का अधिकतम का केस है, वो भी आप लोगों का थीटा बराबर नब्बे डिग्री के लिए क्या होगा, बल आघूर्ण सबसे ज्यादा अधिकतम होगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट सूत्र है, बिल्कुल एग्जाम में पूछा जाता है। इसको ही आगे मैं यहाँ पर लिख देती हूँ। यहाँ पे क्या मिला हम लोगों को, टाउ बराबर N B I A sine theta, ठीक है। तो यहाँ पर थीटा बराबर जब नब्बे डिग्री रहेगा तो क्या रहेगा, टाउ आप लोगों का अधिकतम रहेगा, ठीक है। और बिल्कुल यहां पर जब थीटा बराबर क्या रहेगा, जीरो डिग्री, तो टाउ आपका क्या रहेगा, न्यूनतम, है ना, न्यूनतम का केस हो जाएगा। अधिकतम और न्यूनतम का केस तो काफी ज्यादा आसान है। देखो मैं इसको ना याद करने का ट्रिक बताती हूँ, ठीक है। अधिकतम के लिए ये क्या हो जाएगा, बी आई और ये एन और ए, ठीक है। तो मान लो कि आपके ग्रुप में कोई बीना नाम की लड़की है, मान लो कि कोई ग्रुप में आपके क्या है, बीना, बीना, ठीक है। कोई है क्या बीना हमारी क्लास में, है क्या कोई बीना? नीतू है, बीना नहीं है, राइट। अरविंद है पर बीना नहीं है, इंद्रजीत है, सुमित है, श्वेता कुमारी है, और कौन कौन है, रंजन है, बहुत सारे बच्चे हैं पर शायद कोई बीना नहीं है। पर फिर भी मान लो कि आपकी किसी क्लासमेट का नाम बीना है, मेरी क्लासमेट एक हुआ करती थी, बीना नाम था उसका, और बिल्कुल उसी तरह से आपको भी मान लेना, मेरी तो थी भाई, आपको मान लेना है कि आपकी कोई क्लासमेट है बीना। अधिकतम बल आघूर्ण का केस होगा ये, ठीक है, अधिकतम बल आघूर्ण का केस होगा। और यहाँ पर एन जो है फेरों की संख्या है, इसके रिलेटेड आप लोग क्या कर सकते हो, डिफरेंट डिफरेंट सूत्र लिख सकते हो। यहां पर बी को छोड़ के ये जो एन आई ए है, ठीक है, ये एन आई ए इसको हम लोग स्मॉल एम से प्रदर्शित करते हैं, और ये जो स्मॉल एम है ये जो है किसका सूत्र है, चुंबकीय आघूर्ण का। किसका सूत्र है ये, चुंबकीय आघूर्ण का। आने वाले चैप्टर में आप लोग पढ़ोगे, पांचवें चैप्टर का हिस्सा है ये, ठीक है। तो जब ये चुंबकीय आघूर्ण का सूत्र है तो यहां से क्या हो जाएगा, टाउ बराबर एम बी साइन थीटा। क्या हो जाएगा ये, टाउ बराबर एम बी साइन थीटा हो जाएगा। ये भी इंपॉर्टेंट सूत्र है और ये वाला भी इंपॉर्टेंट सूत्र है, इसके रिलेटेड आप लोगों को न्यूमेरिकल भी पूछे जाते हैं। I think सारे सूत्र हो गए हैं। जड़त्व आघूर्ण का भी सूत्र आता है, तो बिल्कुल टाउ बराबर जो है I d omega by d t, ये जो है जड़त्व आघूर्ण के केस में होता है बल आघूर्ण। तो बिल्कुल इस तरह से बहुत सारे सूत्र होते हैं और इसके इक्वल हम लोग B I N A B I N A sine theta या फिर हम लोग एम बी साइन थीटा भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये सारे जो हैं बल आघूर्ण के अलग अलग रूपों में सूत्र हैं। क्या है, बल आघूर्ण के अलग अलग रूपों में सूत्र है। तो इस तरह से हम लोगों ने ये डेरिवेशन पूरा कर लिया, जहां पर एक समान चुंबकीय क्षेत्र में धारावाही कुंडली पर बल आघूर्ण का सूत्र हम लोगों ने ज्ञात कर लिया। सारे अलग अलग रूप भी मैंने आप लोगों को लिखवा दिए हैं, तो बिल्कुल मैं साइड हो रही हूँ, जल्दी से चाहो तो नोट कर लो। डायग्राम अच्छे से आप लोगों को प्रॉपर बनाना है, ए और बी दोनों ही डायग्राम आप लोगों को बनाने हैं। एंड I hope कि आप लोगों को सब कुछ समझ में आ गया होगा।
और इसके रिलेटेड हम एक क्वेश्चन भी यहाँ पर देख लेते हैं। दो सौ ग्राम द्रव्यमान तथा एक दशमलव पांच मीटर लंबाई के किसी सीधे तार से दो एम्पियर विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है। अदिति, आकाश, श्वेता कुमारी, ब्रजेश, भूमिका, रूबी, नीतू, इंद्रजीत, राकेश, सबको क्लियर है जो भी मैंने बताया? अलका, सभी को क्लियर है? जल्दी से न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे, बहुत ही आसान सवाल है और बिल्कुल हमारे क्लास का समय भी हो चुका है और इस न्यूमेरिकल के साथ हम लोग अपनी इस क्लास को जल्दी से खत्म करेंगे। पर जल्दी से ट्राई करना है आप लोगों को। टू एम्पियर की विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है, यदि किसी एक समान क्षैतिज चुंबकीय क्षेत्र द्वारा वायु के बीच में निलंबित चुंबकीय क्षेत्र का परिमाण आप लोगों को क्या करना है, ज्ञात करना है। यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र का परिमाण आप लोगों को तो ज्ञात क्या करना है, चुंबकीय क्षेत्र का परिमाण, ठीक है। दिया क्या है, दो एम्पियर की धारा, और क्या दी हुई है, लंबाई दी हुई है एक दशमलव पांच मीटर, और क्या दिया हुआ है, द्रव्यमान दिया हुआ है दो सौ ग्राम, और क्या दिया हुआ है, बस इतना ही दिया हुआ है। चुंबकीय क्षेत्र का परिमाण निकालना है। ट्राई करो, कौन ट्राई कर रहा है, जल्दी से बताओ आंसर, जल्दी से बताओ आंसर। हम लोगों को क्या निकालना है, देखो बल बराबर हमारे पास क्या है, B I L sine theta, ठीक है। और देखो भाई यहाँ पर m बराबर हम लोगों को अभी अभी सूत्र मिला था, तो यहाँ पर ये जो स्मॉल m है ना, वो यहाँ पर हमारे मैग्नेटिज्म में चुंबकीय आघूर्ण कहलाता है, ठीक है, चुंबकीय आघूर्ण कहलाता है। जबकि हमारे पास जो है, आप लोगों ने इसके पहले पढ़ा होगा, भार बराबर कितना पढ़ा होगा, mg, ठीक है, भार बराबर क्या पढ़ा होगा आप लोगों ने, mg पढ़ा था। तो यहाँ पे ये जो है द्रव्यमान कहलाता था, ठीक है। यहाँ पे हम लोग चुंबकीय क्षेत्र का ज्ञात करेंगे तो ये कैसे ज्ञात कर सकते हैं, B बराबर I L sine theta बटे में क्या कर रही हूँ, बटे में F कर दे रही हूँ, बटे में क्या कर दे रही हूँ, F कर दे रही हूँ। पर यहाँ तो हम लोगों को बल का मान नहीं दिया है, यहाँ हम लोगों को लंबाई दी है, हम लोगों को विद्युत धारा दिया हुआ है, और कहीं ना कहीं यहाँ पर जो है विद्युत धारा जो प्रवाहित हो रही है सीधे तार में, तो यहाँ पर जो थीटा है, थीटा कहीं ना कहीं यहाँ पर क्या होगा, कहीं ना कहीं पक्का नब्बे डिग्री होगा, क्योंकि थीटा का मान तो दिया नहीं है और हम लोगों को चुंबकीय क्षेत्र निकालने के लिए बोल रहा है, तो हाँ भाई बिल्कुल थीटा का मान यहाँ पर क्या होगा, नब्बे डिग्री होगा, ठीक है। और यहाँ पर हम लोगों को बल कैसे ज्ञात करेंगे, तो यहाँ पर देखो कि यहाँ पर जो है भार दिया हुआ है, तो भार का मतलब क्या हो गया, यहाँ पर भार के लिए हमारे पास बल का सूत्र है एम जी, ठीक है। तो जो चुंबकीय बल है, चुंबकीय बल का जो सूत्र है, इसको हम लोग क्या करेंगे, इस सूत्र से इक्वेट करेंगे। तो यहाँ पर अगर तुम लोग क्या करोगे, बल का मान रख दोगे, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, चुंबकीय क्षेत्र बी बराबर I L बटे क्या हो जाएगा, ये एम जी हो जाएगा, क्योंकि थीटा तो हमारा क्या हो गया, नब्बे डिग्री हो गया। अब यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र का परिमाण निकालना है। दो एम्पियर की विद्युत धारा, एक दशमलव पांच मीटर की लंबाई, द्रव्यमान दो सौ ग्राम दिया हुआ है। दो सौ ग्राम को किलोग्राम में बदलना होगा, हर मान को एस आई मात्रक में रखना है आप लोगों को, ठीक है। हर मान को आप लोगों को क्या करना है, एस आई मात्रक में आप लोगों को रखना है, ठीक है। तो देखो भाई, सबसे बड़ी गड़बड़ तो यहाँ पर ये हो गई है कि जब हम लोग इन चीजों को पक्षांतर करेंगे तो ये वाली चीजें नीचे आएंगी, तो बिल्कुल करेक्ट कर लो। यहाँ पर F ऊपर आएगा और नीचे में क्या आएगा, B L sorry I L sine theta, ठीक है। तो यहां से हमारा सूत्र पलट जाएगा, ये हो जाएगा क्या, एम जी बटे I L, ठीक है। तो ये हो जाएगा एम जी बटे I L, तो एम जी दो सौ ग्राम द्रव्यमान, तो ये हो जाएगा क्या, दो सौ गुणा दस की घात माइनस तीन, इसको हम लोगों ने किलोग्राम में बदल दिया। गुरुत्वीय त्वरण का मान क्या होता है, गुरुत्वीय त्वरण का मान होता है दस या फिर नौ दशमलव आठ, जो भी रखना चाहो। और नीचे में क्या हो जाएगा, दो एम्पियर का विद्युत धारा हो जाएगा, लंबाई एक दशमलव पांच। सॉल्व करोगे तो चुंबकीय क्षेत्र का परिमाण आ जाएगा, ठीक है। सॉल्व करोगे तो चुंबकीय क्षेत्र का परिमाण आ जाएगा शून्य दशमलव छह पांच टेस्ला। क्या आ जाएगा, शून्य दशमलव छह पांच टेस्ला। तो भाई यहां पर आप लोग देख सकते हो कि सबसे पहली बात यह है कि मैं ना, नाम आप लोग देख रहे हो चल कुंडली धारा मापी, इसका मतलब यह है कि यहाँ पर एक कुंडली होगी, जैसे कि इसके पहले इस चैप्टर में हम लोगों ने पढ़ा था आयताकार कुंडली के बारे में, जस्ट इसके पहले वाले लेक्चर में हम लोगों ने पढ़ा था, जहां पर हम लोगों ने बल युग्म आघूर्ण यानी कि बल आघूर्ण टाउ का कैलकुलेशन किया था। तो कुंडली से क्या समझ में आता है कि कुंडली है, यहां पर जो कुंडली होगी वो बिल्कुल आयताकार कुंडली ही होगी, जैसे कि आप लोगों ने पिछले पिछले लेक्चर में आप लोगों ने देखा था, पढ़ा था, ठीक वैसी ही कुंडली होगी। चल कुंडली मतलब कि चलती हुई मूविंग कुंडली होगी। कैसी होगी, बिल्कुल मूविंग कुंडली होगी, चलती हुई कुंडली होगी। और इस चल कुंडली से हम लोग क्या करते हैं, विद्युत धारा को मापते हैं। किसको मापते हैं, विद्युत धारा को मापते हैं। और जो विद्युत धारा को हम लोग नापते हैं, इस विद्युत धारा का जो रेंज होता है वो होता है माइक्रो एम्पियर में, मतलब कि बहुत ही अल्प विद्युत धारा को मापने के लिए हम लोग क्या करते हैं, चल कुंडली धारा मापी का प्रयोग करते हैं। नाम से ही पूरा बता दिया गया है, अगर नाम को ही समझ जाओगे, नाम के अर्थ को समझ जाओगे तो आगे का एक्सप्लेनेशन और भी आसान हो जाएगा। किसी विद्युत परिपथ में अल्प विद्युत धारा के मापन के लिए जिस युक्ति का उपयोग किया जाता है उसे क्या कहते हैं, धारा मापी, या फिर अंग्रेजी में बोलते हैं गैल्वेनोमीटर, जिसको हम ज्यादातर जी अक्षर से प्रदर्शित करते हैं। क्या, गैल्वेनोमीटर। सिमरन बेटा क्या, वर्तिका, खुशबू, क्या बोलते हैं, गैल्वेनोमीटर बोलते हैं। और इस सिद्धांत पर कार्य करता है, इसका सिद्धांत यहां पर बताया गया है, तो ये सिद्धांत बहुत इंपॉर्टेंट है। केवल सिद्धांत भी आप लोगों को परीक्षा में, बोर्ड एग्जाम में पूछ सकता है। अगर कंपटीशन एग्जाम की बात करें तो ये सिद्धांत आप लोगों को पता होना चाहिए, ताकि आप लोग इसके जो न्यूमेरिकल के कॉन्सेप्ट है, मतलब जो डेरिवेशन है, उसको आप लोग समझ पाओगे, ठीक है। महेंद्र, किशन, अदिति, जैनी, संजना, ठीक है, नागेश, समझ में आ रहा है, गुड़िया, शिवानी मौर्य, रुचि सिंह, अब इसके बाद हम सिद्धांत को देख लेते हैं, क्या बोलता है सिद्धांत। यदि किसी समान या नियत चुंबकीय क्षेत्र में, मतलब पहले से कोई चुंबकीय क्षेत्र रहेगा, दो चुंबक रहेंगे जिसके उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव को हम लोग लेंगे, में क्या करते हैं, एक कुंडली रखते हैं। ठीक है भाई, एक कुंडली रखते हैं, नाम से ही पता चल रहा है कुंडली होगा, है ना। तो वहां पर क्या होता है कि जब हम लोग इस कुंडली में धारा प्रवाहित करते हैं तो कुंडली में बल आघूर्ण कार्य करता है टाउ, जो हम लोगों ने पांचवें लेक्चर में पढ़ा था, बल आघूर्ण टाउ। तथा इस बल आघूर्ण का मान कुंडली में प्रवाहित धारा के परिमाण पर निर्भर करता है। किस पर निर्भर करता है? धारा, ये कुंडली में प्रवाहित धारा पर निर्भर करता है, क्योंकि आप लोगों ने देखा था क्या था, बीना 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 साइन थीटा, जहां पर इसको हम एम बी साइन थीटा भी क्या कर रहे थे, लिख रहे थे। यहां पर किस पर निर्भर कर रहा था बल आघूर्ण? विद्युत धारा के परिमाण पर निर्भर कर रहा था। अर्थात जितनी धारा प्रवाहित होगी उतना ही कुंडली में बल आघूर्ण उत्पन्न होगा। बहुत ही आसान है, साइड हो रही हूं मैं, अगर कोई डाउट है सिद्धांत में तो पूछ सकते हो। आदित्य, सानिया, अंश बेटा, इरशाद, साक्षी पाठक, श्वेता कुमारी, गुड इवनिंग बेटा, शिवानी मौर्य, बिल्कुल बेटा पी डी एफ डाल दूंगी ग्रुप पर, टेलीग्राम चैनल पर मैं पी डी एफ डाल दूंगी, बिल्कुल डाल दूंगी। पर ये बताओ कोई डाउट है, कोई दिक्कत है तो पूछ लो बेटा। गुड़िया, सुमित, आदित्य, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये सिद्धांत। अलका, आनंद, जैनी, समझ में आ रहा है? जल्दी बताएंगे सारे बच्चे, फटाफट कमेंट्स करके बताते जाएंगे। और यहां पर आप लोग देखेंगे सभी बच्चे कि ये जो गैल्वेनोमीटर मैंने पहले आप लोगों को चित्र यहां पर दिखाया था, तो भाई ये जो है एक मीटर यहां पर आप लोग देख पा रहे हो। आजकल डिजिटल मीटर्स आने लग गए हैं, तो डिजिटल मीटर्स जो गैल्वेनोमीटर्स है वो डिजिटल मीटर्स इस तरह के दिखाई देते हैं। सबीरा, अलका, सनी, सभी बच्चे बताएंगे समझ में आ रहा है कि नहीं। अब यहां पर हम देखेंगे धारा मापी के प्रकार, तो जो गैल्वेनोमीटर है तो बिल्कुल आप लोग देख सकते हो कि यहां पर अल्प धारा को नापने के लिए इस गैल्वेनोमीटर का इस्तेमाल किया जा रहा है। तो इसको विद्युत परिपथ में क्या कर दिया गया है, जोड़ दिया गया है, बिल्कुल जोड़ दिया गया है। तो कनेक्शन कैसे किया गया है आप लोग देख सकते हो कि यहां पर तार में यहां पर इसको श्रेणी क्रम में जोड़ा गया है। कैसे जोड़ा गया है? बिल्कुल श्रेणी क्रम में जोड़ा गया है, बीच में तार के बीच में जोड़ा गया है। और यहां पर क्या कर रहा है आप लोग देख पा रहे हो, ये विद्युत परिपथ में जो है विद्युत अल्प धारा को नापने के लिए इसका इस्तेमाल किया जा रहा है। ठीक है शिवानी, चलो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर कि क्या लिखा हुआ है, दो भाग में बांटा गया है, एक चल कुंडली धारा मापी और एक जो है चल चुंबक धारा मापी। ठीक है, तो हम लोगों को धारा मापी का दो प्रकार यहाँ पर पता चला, जिसमें से हम लोगों को चल कुंडली धारा मापी के बारे में पढ़ना है। चल कुंडली धारा मापी के दो प्रकार है, निलंबित और किलकित कुंडली धारा मापी। तो दोनों ही प्रकार में क्या होगा, सिद्धांत में थोड़ा सा अंतर है, बाकी जो आप लोगों का डेरिवेशन होगा वो लगभग सेम है, केवल सिद्धांत अलग है और इसकी संरचना अलग है। जाहिर सी बात है सिद्धांत अलग है, मतलब कि जो संरचना हम पढ़ेंगे, ब्रजेश गुड इवनिंग बेटा, ब्रजेश गुड इवनिंग, संरचना जो हम पढ़ेंगे वो अलग है। ठीक है आदित्य, शिवानी, शिवानी, संजना, रोहित, कृष्ण, अमन, सभी को समझ में आ रहा है। अनीश बेटा, साक्षी पाठक, महेश कुमार बेटा समझ में आ रहा है, श्वेता। चलो आगे जो हम लोगों ने दो प्रकार इसके पढ़े हैं चल कुंडली धारा मापी के, इसके दोनों प्रकार को एक एक करके हम लोगों को इसका जो पूरा संरचना है इसमें क्या क्या समझना है आपको। संरचना आपको इसकी समझनी है, संरचना के बाद आपको सिद्धांत समझना है, सिद्धांत के बाद आप लोगों को क्या समझना है, इसका कार्यविधि समझना है। और कार्यविधि तो आप लोग बहुत ही आसानी से समझ जाओगे क्योंकि आप लोगों को मैं यहाँ पर बिल्कुल एनिमेशन के माध्यम से प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगी, ठीक है। इंदिरा, आंचल, साक्षी, शिवानी समझ में आ रहा है, ब्रजेश, श्वेता कुमारी, शिवानी मौर्य समझ में आ रहा है बेटा, अदिति, वर्तिका, अरविंद यादव, साधना, ठीक है। चलो वेरी गुड, सबके कमेंट्स में देख पा रही हूं आप सभी के समझ में आ रहा है, बहुत अच्छी बात है। और बिल्कुल संरचना का तो कुछ भी नहीं है, बिल्कुल जैसे कि आप लोगों ने यहाँ पर सबसे पहले धारा मापी का सिद्धांत देखा था कि यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, कुंडली को क्या करते हैं, कुंडली को हम लोग क्या करते हैं, चुंबकीय क्षेत्र के बीच में रखते हैं और उसमें धारा प्रवाहित करते हैं, तो क्या उत्पन्न होता है, बल आघूर्ण उत्पन्न होता है, बल आघूर्ण उत्पन्न करता है। और बिल्कुल इस बल आघूर्ण के मान जो है किस पर निर्भर करता है कि हम उसमें कितनी विद्युत धारा बहा रहे हैं उस पर निर्भर करता है, जिसकी वजह से वो धारा को नापने का काम करता है। और बिल्कुल यहाँ पर जो पहला वाला है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर भी ठीक उसी तरह से सिद्धांत की तरह यहाँ पर इसकी संरचना चित्र में आप लोग देख पा रहे हो कि यहाँ पर जो है दो चुंबक लिए गए हैं और इन दो चुंबक के बीच में हम लोगों ने क्या रखी है, आयताकार ये कुंडली रखी है और इस आयताकार कुंडली को विद्युत रोधी के ऊपर लपेटा जाएगा। जाहिर सी बात है यार, विद्युत रोधी या कुचालक वस्तु के ऊपर लपेटेंगे नहीं तो क्या हो जाएगा, शॉर्ट सर्किट हो जाएगा, है कि नहीं। कॉमन सेंस भी आप लोगों को जिंदा रखना है, फिजिक्स पढ़ रहे हो, फिजिक्स की क्लास में कॉमन सेंस जिंदा रहना चाहिए। वेदांत, शिवानी, महेंद्र, साक्षी, अभिषेक, जैनी, सबीरा, सभी बच्चे अपने कॉमन सेंस को जागृत रखना है, ठीक है। अरे वाह, खुराक मंत्री, हे भगवान, देख रहे हो आदित्य, सुमित, शैलजा, देख रहे हो वर्तिका, श्वेता कुमारी, कोई स्टूडेंट का नाम है खुराक मंत्री। कृपया बेटा आप खुराक मंत्री का मैं नाम जानना चाहूंगी, ये खुराक मंत्री आखिर कौन है भाई, क्या नाम है आपका असली, ऐसा भी यूजर नेम होता है क्या, बताओ भला। खुराक मंत्री, कोई बात नहीं, आप अपना नाम बताओ जरूर। आ, मजा आ गया आपका नाम देख करके, वर्तिका, है कि नहीं। तो चलो भाई वापस से हम अपने टॉपिक पर आ जाते हैं और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि क्या मतलब कि यहाँ पर संरचना चित्र में इसके बाद आप लोगों को दिखेगा यहाँ पर एक समतल दर्पण भी लगा हुआ है, दोनों तरफ जो है स्प्रिंग से इसको जोड़ा गया है और यहाँ पर जो है टी वन और टी टू यहाँ पर स्प्रिंग यहाँ पर लगे हुए हैं और इसके बीच में जो है क्या रखा गया है, एक क्रोड रखा गया है ये बीच में, ठीक है, कुंडली के बीच में एक क्रोड रखा गया है, बिल्कुल जो है दूर है और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि ये जो आकार है अंदर से दबा हुआ जो है यहाँ पर रहेगा। ये आकार संरचना का भी ध्यान रखना है कि यहाँ पर जब आप चुंबकीय क्षेत्र रखोगे तो इसको अंदर मतलब कि अंदर बीच का हिस्सा जो है अंदर घुसा हुआ, बिल्कुल अवतल दर्पण की तरह, ठीक है, बिल्कुल अवतल दर्पण की तरह बिल्कुल अंदर रहेगा ये संरचना, ताकि कुंडली से टच ना हो, क्योंकि कुंडली पर यहाँ पर बल आघूर्ण कार्य करेगा तो कुंडली क्या होगी, घूमेगी, क्योंकि बल युग्म आघूर्ण आप लोगों ने इसके पहले कक्षा में पढ़ा है, क्यों वेदांत पढ़ा है कि नहीं? और क्या नाम है भाई, देखो ब्रजेश ने जो है टेलीग्राम चैनल का लिंक शेयर कर दिया है ऐप पर, तो जो नए बच्चे हैं बिल्कुल टेलीग्राम चैनल का लिंक ज्वाइन कर लेंगे। आप सभी को इस क्लास की, इस वीडियो की पी डी एफ मैं शेयर कर दिया करूंगी, रेगुलरली आप लोगों को शेयर कर दिया करूंगी। एंड ब्रजेश I request कि प्लीज आप यूट्यूब चैनल पे, हमारे यूट्यूब चैनल के कमेंट बॉक्स में भी जो है टेलीग्राम चैनल की लिंक शेयर कर दो बेटा, और सभी बच्चों को क्लास की पी डी एफ मिल जाएगी। संरचना चित्र पर आते हैं, आप लोग देख पा रहे हो कि जहां पर यहाँ पर जो है फास्फर ब्रांच की जो है पत्ती लगाई गई है बिल्कुल इस हिस्से पर, जिस हिस्से से हम लोग तार से क्या कर रहे हैं, धारा प्रवाहित कर रहे हैं। और यहाँ पर जो है इसको बिल्कुल मोड़ करके मोड़ करके यहाँ पर कनेक्ट किया गया है, जोड़ा गया है, क्योंकि जब यहाँ पर घूमेगा तो यहाँ पे क्या उत्पन्न होगा, ऐंठन उत्पन्न होगा, ठीक है। मोड़ेंगे तार को तो क्या होगा, जैसे कि मान लो कि किसी भी चीज को हम लोग मोड़ते हैं, यहाँ पर किसी भी चीज को हम लोग मोड़ते हैं तो क्या उत्पन्न होगा, उसमें ऐंठन उत्पन्न होगा। तो उसके लिए यहाँ पर मरोड़ टोपी भी लगाई गई है। बिल्कुल संरचना चित्र तो बहुत ही आसान है, सिद्धांत पर आते हैं। संरचना तो बिल्कुल आप देख पा रहे हो, सिद्धांत पर आते हैं कि बिल्कुल ये सिद्धांत उसी सिद्धांत पर कार्य करेगा कि इसको हम लोग क्या कर रहे हैं, इस कुंडली को क्या कर रहे हैं, इस आयताकार कुंडली को हम चुंबकीय क्षेत्र के बीच में रख रहे हैं। किसके बीच में रख रहे हैं, यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र के बीच में रख रहे हैं। तो चुंबकीय क्षेत्र के बीच में रखने के कारण यहाँ पर क्या उत्पन्न होगा, बल आघूर्ण टाउ उत्पन्न होगा, क्योंकि हम लोग इस चुंबकीय क्षेत्र में रखेंगे तो यहाँ पर विद्युत धारा भी बहा रहे हैं हम लोग कुंडली में, तो जब धारा बहाएंगे तब बल आघूर्ण उत्पन्न होगा, जिसकी वजह से क्या होगा, यहाँ पर ये आयताकार कुंडली जो है घूमेगी। क्या होगी बेटा, घूमेगी। सनी, अनीश, साक्षी, श्वेता, ब्रजेश, सभी को समझ में आ रहा है? बिल्कुल आवाज क्लियर जा रही है बेटा? जिनको आवाज नहीं आ रहा है अपना ईयरफोन चेक कर लेंगे प्रॉपर अच्छे तरीके से, ध्यान दो यहाँ पर। और यहाँ पर क्या होगा, जब ये घूमेगी बल आघूर्ण उत्पन्न होगा, तो बिल्कुल उस बल आघूर्ण से ही हम लोगों को जो है पता चलेगा कि मतलब वहां पर कितना आ, मतलब ऐंठन उत्पन्न हो रहा है, और इसी के आधार पर जो है हम लोग इसके आगे का कैलकुलेशन करेंगे। यह युक्ति सिद्धांत पर कार्य करती है कि जब धारावाही कुंडली को क्या करते हैं, किसी एक समरूप चुंबकीय क्षेत्र में रखते हैं, तो क्या होता है, कुंडली पर बल आघूर्ण कार्य करता है। कब, जब धारा प्रवाहित कराई जाती है तब। तो बल आघूर्ण कार्य करता है जो कुंडली को क्या करता है, कुंडली को घुमाता है तथा घूर्णन विक्षेप कुंडली में प्रवाहित होता है। तो ये घूर्णन विक्षेप कितना उत्पन्न होगा, इसको हम लिखते हैं फाई से।
तो घूर्णन जाहिर सी बात है यार, घूमेगा तो उसमें क्या होगा, अपनी जगह से हटेगा तो उसमें विक्षेप उत्पन्न होगा। तो ये घूर्णन विक्षेप कितना उत्पन्न होगा, ये किस पर निर्भर करता है, प्रवाहित धारा पर निर्भर करता है। और जितना विक्षेप उत्पन्न होता है उसी के हिसाब से कांटा हिलता है। कौन सा कांटा हिलता है, तो बिल्कुल आप लोग देख पा रहे हो कि यहाँ पर ये गैल्वेनोमीटर का कांटा लगा हुआ है, ठीक है। अब ये तो तुम ऊपर ऊपर से देख रहे हो, इमेजिन करना, ये तो तुम ऊपर ऊपर से देख रहे हो, पर अगर तुम मान लो कि इस गैल्वेनोमीटर को अंदर से खोल के देखोगे, गैल्वेनोमीटर को अंदर से खोल के देखोगे, वेदांत, महेंद्र, प्रिया गुप्ता, ब्रजेश, अगर गैल्वेनोमीटर को अंदर से खोल के देखोगे तो क्या होगा, बिल्कुल इस तरह की संरचना आप लोगों को दिखाई पड़ेगी। और बिल्कुल मैं आप लोगों को जो है इसका अच्छा सा वीडियो दिखाऊंगी जिसमें आप लोगों को एकदम अच्छे से क्लियर दिखाई देगा, ठीक है। चलो जल्दी से आप लोग डायग्राम बना लो, कॉपी में सभी बच्चे डायग्राम बनाएंगे और ये नहीं सोचेंगे कि हम तो पढ़ चुके हैं या पहले, जैसा भी है आप लोगों को कॉपी में डायग्राम बनाना है। जितनी बार पढ़ोगे उतनी बार आपको नोट्स बनाना है, ठीक है। वर्तिका, ब्रजेश, शिवानी, श्वेता, अदिति, जैनी, लक्ष्मी, महेंद्र, नागेश, अलका, सभी बच्चे। चलो तो ये हो गया, ये समझ में आ गया, ये क्लियर है। और यहां पर अब हम लोगों ने इसका सिद्धांत भी पढ़ लिया। सिद्धांत तो बिल्कुल धारा मापी की ही तरह है। अब हम लोगों को यहां पर पढ़ना क्या है, इसका जो है बिल्कुल हम लोगों को पढ़ना है कि कार्यविधि कैसा होगा। कार्यविधि कैसा होगा, तो इसका कार्यविधि बिल्कुल इसी पर निर्भर करता है कि जब आप लोग यहाँ पर क्या करते हो, धारा बहाते हो, तो होता क्या है, यहां से हम लोग क्या करते हैं, यहां पर धारा प्रवाहित करते हैं, ठीक है। यहां पर देखते हैं कि यहां से हम लोग क्या करते हैं, धारा प्रवाहित करते हैं। तो जैसे ही इस कुंडली में धारा प्रवाहित होती है, तो कल आप लोगों ने जो बल युग्म आघूर्ण जो पढ़ा था, ठीक उसी तरह यहाँ पर दो जो है बल के युग्म जो है पैदा होते हैं, जो क्या करते हैं, एक दूसरे को क्या करते हैं, वहां पर चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत लाने का प्रयास करते हैं। इस कुंडली को चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत लाने के प्रयास में ये क्या करता है, इसमें इस कुंडली में विक्षेप, घूर्णन विक्षेप उत्पन्न होता है, मतलब कि ये कुंडली घूमता है। घूर्णन विक्षेप मतलब कि क्या होगा, कुंडली घूमेगा। दिखाऊंगी आप लोगों को वीडियो के माध्यम से, बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएगा। एक काम करते हैं, इसको हम देख ही लेते हैं बिल्कुल वीडियो के माध्यम से। तो ये तो आप लोगों को दिख रहा है धारा मापी सामने से जी से लिख करके हम लोग क्या करते हैं, इसको प्रदर्शित करते हैं बिल्कुल जी से लिख करके। और इसको आगे अगर मैं आप लोगों को दिखाऊं तो ये देखो, इसमें क्या हो रहा है, विक्षेप उत्पन्न। इसके अंदर का हिस्सा है, ये देखो अंदर पे जो क्रोड वाला हिस्सा है उसके ऊपर यहाँ पर विद्युत रोधी के ऊपर क्या है, तार लपेटी गई है। और यहां से क्या हो रहा है, यहां से विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है। ये येलो कलर में जो देख रहे हो आप लोग, विद्युत धारा प्रवाहित होते हुए आप लोग देख रहे हो। तो ये जो गैल्वेनोमीटर इस तरीके से जो ऊपर से दिख रहा है, ठीक है, ये जो दिख रहा है इसके अंदर कैसे होगा, तो इसके अंदर बिल्कुल आप लोगों को जो है आ, मतलब तार वार लपेटा हुआ, कुंडली लपेटा हुआ, जो है दिखाई देगा आप लोगों को, ठीक है। और जब हम लोग क्या करते हैं, इसको विद्युत धारा से कनेक्ट करते हैं और चुंबकीय क्षेत्र के, देखो ये चुंबकीय क्षेत्र है, साइड साइड में जो आ, काले रंग का और लाल रंग का दिखाई दे रहा है, और उसके अंदर बीच में आपको क्या दिखाई दे रहा है, अंदर बीच में आप लोगों को जिसका संरचना चित्र हम लोग पढ़ रहे हैं अभी, निलंबित कुंडली धारा मापी या फिर किलकित कुंडली धारा मापी का, उसका संरचना चित्र आप लोगों को अंदर में दिखाई दे रहा होगा। और बिल्कुल ये सिद्धांत ही आप लोगों को लिख करके बता रहा है जो मैं ऑलरेडी आप लोगों को पढ़ा चुकी हूं। अंदर का ये जो संरचना चित्र अब यहां पर आप लोग देख पा रहे हो, तांबे की तार लपेटी गई है। कैसे कार्य करता है इसको आप लोग देखोगे, तांबे की तार अंदर लपेटी गई है। ये देखो, सबसे पहले हम लोगों ने क्या लिया यहाँ पर, सबसे पहले हम लोगों ने चुंबक लिया। अब चुंबक के बीच के हिस्से में क्या हो रहा है, यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो रहा है। जो कैसा चुंबकीय क्षेत्र है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र, अंदर से खोखले शेप का था। ये कुंडली है, ये क्या है, कॉपर की कुंडली आप लोगों को दिखाई दे रही है। और इस कॉपर की कुंडली को हम लोग क्या कर रहे हैं, विद्युत रोधी के ऊपर जो है लपेटे हैं, विद्युत रोधी के ऊपर लपेटे हैं। अब इसमें अंदर में क्रोड भरेंगे, ठीक है। क्रोड भर के हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर ऊपर में आप लोग देख रहे हो, ये चक्र देख रहे हो आप लोग, यहाँ पर बिल्कुल जो है पाइवोट लगाया गया है, जो ऐंठन उत्पन्न होगा। क्या उत्पन्न होगा, साक्षी, ब्रजेश, दिलशाद, कार्तिक, प्रिया, जो ऐंठन उत्पन्न होगा इसको जो घुमाएगा, बिल्कुल ये देखो यहाँ पर स्प्रिंग लगी हुई है ताकि जब ऐंठन उत्पन्न हो तो मतलब कि वो प्रॉपर से उसको घूमने के लिए, घूर्णन करने के लिए जगह मिल पाए। इस स्प्रिंग की वजह से क्या होता है, ये कुंडली जो है घूम पाती है और धारा को नाप पाती है। बीच का हिस्सा क्रोड इसमें लगा दिया, अब इस क्रोड लगा दिया, अब इसको हम लोगों ने रख दिया कहां पर, दोनों चुंबक के बीच में। यही संरचना चित्र हम लोग पढ़ रहे हैं। अब चुंबकीय क्षेत्र के बीच में हम लोगों ने रख दिया तो यहां पर हम लोग धारा भी प्रवाहित कर रहे हैं और एक समान चुंबकीय क्षेत्र के बीच में इसको रखा गया है। तो यहां पर क्या होगा, बिल्कुल आप लोगों ने आप लोगों ने पहले ही पढ़ा है, विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है, चुंबकीय क्षेत्र है। अलका, साक्षी ध्यान देंगे, प्रिया गुप्ता, चुंबकीय क्षेत्र है तो क्या होगा, यहाँ पे बल युग्म उत्पन्न होगा, जिसकी वजह से क्या होगा, ऐंठन उत्पन्न होगा और घूमेगा। जब कुंडली घूमेगा तो क्या उत्पन्न होगा, विक्षेप उत्पन्न होगा। विक्षेप, ये देखो विद्युत धारा बह रही है, कुंडली में बह रही है विद्युत धारा, विद्युत धारा बह रही है। अब क्या होगा, विद्युत धारा बहने की वजह से देखना ये कुंडली क्या होगी, घूमेगी, ये कुंडली क्या होगी, घूमेगी। ये देखो, ठीक है। अब घूमेगी तो यहाँ पे विक्षेप दिखाएगा, ये शून्य से हट करके दिखाएगा। दिखा दे भाई, शून्य से हट करके दिखा दे। हाँ भाई दिखाएगा। पहले यहाँ पर वर्किंग प्रिंसिपल आप लोगों को बता रहा है, तो देखते हैं। वर्किंग प्रिंसिपल तो हम लोगों ने देख ही लिया है, तो हम इसको आगे बढ़ा देते हैं, हम इसकी कार्यविधि देख लेते हैं। हाँ ये देखो, बिल्कुल ये कुंडली है, विद्युत धारा बह रही है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र है, सभी को समझ में आ रहा है। अदिति, ईशु, रौनक, जैनी, शिवानी, अलका, कुंदन कुमार, ब्रजेश, वर्तिका, समझ आ रहा है? देख लो, ये बीच से जो है चुंबकीय क्षेत्र है और यहाँ पर ग्रीन कलर का जो दिखाई दे रहा है विद्युत धारा बह रही है इस दिशा में, और ये ऊपर का हिस्सा है जहां पर स्प्रिंग लगी हुई है, और ये जो धन लिखा हुआ है यहां से हम क्या कर रहे हैं, विद्युत धारा को कुंडली में प्रवाहित कर रहे हैं। अब ये कुंडली में ऐंठन उत्पन्न हुआ, देखो ये फोर्स है गुलाबी रंग का, आप लोग देख रहे हो क्या है, फोर्स है, बल युग्म उत्पन्न हो रहा है। भूमिका, प्रिया, लक्ष्मी, साक्षी, रौनक, बल युग्म के कारण बल आघूर्ण उत्पन्न हो रहा है और बल आघूर्ण की वजह से यहाँ पर आप लोग देख सकते हो विक्षेप उत्पन्न हो रहा है, क्योंकि चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत लाने के प्रयास में यहाँ पर क्या उत्पन्न हो रहा है, माया, अलका, अंशुल, विक्षेप उत्पन्न हो रहा है। ठीक है बेटा शिवानी, और बिल्कुल इसी विक्षेप को हम लोगों को क्या करता है, इसी विक्षेप की वजह से ये देखो ये कांटा हिलता है, कुंडली घूमी, विक्षेप उत्पन्न हुआ, कांटा हिला और हम लोगों को विद्युत धारा का मापन मिल जाएगा। साक्षी, विद्युत धारा का मापन मिल जाएगा। अनीश, सबीरा, विद्युत धारा का मापन मिल जाएगा। सभी बच्चों को अगर समझ में आ गया तो सभी बच्चे जल्दी से थम्स अप दिखाएंगे, कमेंट में मुझे बताएंगे। वर्तिका, शिवानी, कुंदन, ब्रजेश, जल्दी से मुझे कमेंट में बताएंगे क्या सभी को क्लियर हो गया? क्लियर हो गया बेटा वर्तिका, हुआ कि नहीं? जल्दी से बताओ मुझे। बहुत ही आसान था और बिल्कुल इसकी वजह से यहाँ पर क्या उत्पन्न हुआ, ये जो टॉर्क है यही क्या है, बल आघूर्ण है। बल आघूर्ण का परिभाषा हम लोगों ने पढ़ ही लिया था बिल्कुल। बीना और यहाँ पर एन नंबर ऑफ टर्न्स है, विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है और ये विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है। ए जो है वो जो लपेटी हुई कुंडली का जो है अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है। बी जो है एक समान चुंबकीय क्षेत्र जिसमें हम लोगों ने इसको रखा है, और चुंबकीय क्षेत्र और विद्युत धारा के बीच का कोण क्या है हमारा, थीटा कोण है बिल्कुल। ठीक है, तो बिल्कुल आप एक बार फिर से देख सकते हो, यहाँ पर देख सकते हो, सभी को क्लियर समझ में आ रहा है। ये देखो ये क्या उत्पन्न हुआ, विक्षेप उत्पन्न हुआ, बिल्कुल क्या उत्पन्न हुआ, ये देखो विक्षेप उत्पन्न हुआ, बिल्कुल आपको पूरा विक्षेप उत्पन्न करके दिखा रहा है, जिसकी वजह से कांटा हिला, कांटा हिला और क्या हुआ यहाँ पर आप लोगों को दिखाई दिया कि कितना जो है धारा हम बहा रहे हैं, उसकी मापन आप लोगों को दिखाई दी। शिवानी मौर्य एकदम क्लियर हो गया, very good. Shweta Kumari very good बेटा, Khushi Singh very good, Prem Kumar, Sanjana, Rohil, Anish बेटा वेरी गुड, सभी बच्चों को क्लियर है। वाह मजा आ गया, क्या बात है, वेरी गुड बेटा लोग, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। एंड I hope कि आप लोगों को एकदम अच्छे से क्लियर हो गया होगा, इसमें कोई भी आप लोगों को जो है प्रॉब्लम नहीं आएगी। ठीक है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। और पूरा कार्यविधि तो आप लोगों ने समझ लिया। अब जब आंखों से देख लिया पूरा कार्यविधि लक्ष्मी है ना हर्षित, आंखों से देख लिया तो बिल्कुल भी मतलब दिक्कत की तो कोई बात ही नहीं होगी, है कि नहीं अभिषेक कुमार? दिक्कत की तो कोई बात ही नहीं होगी। अगर कुछ दिक्कत है, कोई डाउट है, सभी बच्चों के डाउट सॉल्व होंगे। आप सभी बच्चे आप सभी बच्चे जो है बिल्कुल जो है मुझे कमेंट करके बताएंगे, अगर कोई डाउट है तो पूछेंगे। मन के राजा जी, हमारी लाइव क्लास जो है बिल्कुल होती है आठ बजे होती है, मंडे, वेडनेसडे और फ्राइडे को आठ बजे हो रही है अभी हमारी लाइव क्लास, ठीक है रिया। और सभी बच्चों को शुरू से लेकर के आखिरी तक बने रहना है, क्योंकि मैं आप लोगों को बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से पूरा फिजिक्स का सिलेबस खत्म करवा दूंगी और आप लोगों को पता भी नहीं चलेगा, इतनी आसानी से मैं आप लोगों को फिजिक्स का सिलेबस खत्म करवा दूंगी। साथ ही हम न्यूमेरिकल्स भी करते रहेंगे और आप लोगों के लिए फिजिक्स को बहुत ही आसान बनाते रहेंगे। आप पूछ सकते हो वर्तिका से, भूमिका से, शिवानी से, ब्रजेश से, फिजिक्स से आप लोगों को एकदम प्यार हो जाएगा, बहुत ही मजा आएगा। और इसी मजे के साथ आगे बढ़ते हैं किलकित कुंडली धारा मापी पे। तो इसकी संरचना चित्र में आप लोगों को क्या अंतर दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पर जो है इसके संरचना चित्र में बिल्कुल जो है जो हम लोगों ने वीडियो में देखा वो बिल्कुल किलकित कुंडली धारा मापी की ही तरह था, ठीक है। तो अभी हम लोगों ने एक कॉमन धारा मापी का देखा, जो वीडियो हम लोगों ने देखा जहां हम लोगों ने कार्यविधि समझी, तो वो किलकित और चल कुंडली में लगभग सेम ही है, बस इसकी संरचना में थोड़ा सा अंतर है, ठीक है। क्या है यहाँ पर, इसकी संरचना में थोड़ा सा अंतर है। ये जो स्प्रिंग यहाँ पर जुड़ा हुआ है और ये चुल, ये जो चुल लिखा है इसका मतलब क्या होता है, कोई बता सकता है क्या? महेश, भूमिका, सुमित, भाई ये लड़की ब्यूटीफुल कर गई चुल, ऐसा कुछ भी नहीं है यहाँ पर। इस चुल का मतलब जो होता है पाइवोट होता है। पाइवोट का मतलब क्या होता है, तो इस तरह से कोई भी यंत्र होता है ना, अमीटर, वोल्टमीटर, धारा मापी, तो वहां पर जो है आ, ये पाइवोट जो है लगा होता है। मतलब कि इसका मतलब ये होता है कि जैसे कि मान लो इसको घूमना है, मतलब कि घूर्णन करेगा, तो घूर्णन करने के लिए उसको जगह मिलना चाहिए, तो ये बिल्कुल कोन शेप का इस तरीके से पाइवोट लगा होता है, ताकि वहां पर जो जुड़ा हुआ तार या जो लोहे का जो भी मतलब मैकेनिकल पदार्थ है उसको घूमने के लिए जगह मिले, ठीक है। तो लड़की ब्यूटीफुल कर गई चुल, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है यहाँ पर। इस चुल का मतलब पिवोट है, यहाँ पर पाइवोट इसको बोलते हैं, ठीक है। समझ में आ रहा है बेटा? अभिषेक कुमार, ब्रजेश, वर्तिका, शिवानी, अदिति, सभी को, सबीरा, माया, प्रिया गुप्ता, शुरू से लेकर आखिरी तक सभी बच्चे बने रहेंगे। और यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ दोनों कुंडली धारा मापी में एक ही अंतर है संरचना में, और जब इसका सिद्धांत आप देखोगे तो सिद्धांत में स्लाइट अंतर आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा कि यहाँ पर हम लोग कुंडली को क्या कर रहे हैं, यहाँ पर हम लोग कुंडली को एक समान चुंबकीय क्षेत्र में स्वतंत्रता पूर्वक लटका रहे हैं। देखो वहां पर हम लोगों ने कुंडली को स्वतंत्रता पूर्वक नहीं लटकाया था, बिल्कुल हम लोगों ने परिपथ में जोड़ के लटकाया था। किसमें? विद्युत परिपथ में जोड़ के लटकाया था। यहां पर हम लोग क्या कर रहे हैं, स्वतंत्रता पूर्वक लटका रहे हैं। ऐसे लटका रहे हैं कि इसका जो तल है, इसका जो तल है चुंबकीय क्षेत्र के समानांतर रहे। किसके समानांतर रहे? इसका जो तल है यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र दोनों चुंबकों के बीच में जो उत्तर से दक्षिणी ध्रुव की तरफ जा रहा है तो इसके समानांतर रहे। तो बस यही अंतर है, यही मेन अंतर है। वही बल आघूर्ण होगा, वही एक समान चुंबकीय क्षेत्र है, कुंडली में वही विक्षेप उत्पन्न होगा और विक्षेप के कारण क्या होगा, यहाँ पर ये वाला जो कांटा है विक्षेप के कारण क्या होगा, अपने जगह से हटेगा, जिसके कारण हम लोगों को विद्युत धारा का मापन मिलेगा। क्या मिलेगा? विद्युत धारा का मापन मिलेगा। पर इसके संरचना चित्र में ही हल्का सा अंतर है और बिल्कुल वही कार्यविधि होगी जैसे कि हुई कि विद्युत धारा बहाएंगे तो विद्युत धारा बहाने की वजह से क्या उत्पन्न होगा, चुंबकीय क्षेत्र में एक समान चुंबकीय क्षेत्र में होने के कारण चुंबकीय क्षेत्र और विद्युत धारा की वजह से फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम से, क्या फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम से बहुत ही आसान तरीके से मैंने आप लोगों को बताया था। उम्मीद करती हूं कि सबको याद होगा, है कि नहीं? सपना, मोनू, साक्षी, जैनी, सभी बच्चे सबको याद होगा फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल मैंने बहुत ही आसान तरीके से बताया था। अगर याद है तो सभी बच्चे थम्स अप दिखाएंगे, जल्दी से कमेंट बॉक्स में मुझे थम्स अप दिखाएंगे। अगर याद है तो कमेंट करके बताएंगे कि हाँ मैम याद है। आप लोगों के कमेंट से ही मुझे आप लोगों की क्लैरिटी होती है। भाई अब आप लोग तो मेरे सामने तो बैठे हो नहीं, है कि नहीं? तो मैं आप लोगों को आप लोगों के कमेंट के माध्यम से जानती हूँ। और ये याद रखना, मैं आपकी इला क्रांति मैम हूँ। हर बच्चे का नाम, हर बच्चे का कमेंट, कब किसने क्या बोला मुझे याद रहता है। क्यों भूमिका, है कि नहीं अदिति, क्यों खुशी बेटा, याद रहता है कि नहीं आपकी मैम को? जल्दी से कमेंट करके बताओ। भूमिका, वर्तिका, शिवानी, श्वेता, ब्रजेश, सभी बच्चे कमेंट करके बताएंगे जो मुझे जानते हैं। बिल्कुल बहुत दिनों से मेरे से क्लासेस करते आ रहे हैं, इनको सभी को फिजिक्स से प्यार हो गया है। क्यों भाई अदिति, जल्दी से कमेंट करके बताओ। भूमिका, कैसा लगता है तुमको फिजिक्स? श्वेता कुमारी, शिवानी, वर्तिका, ब्रजेश, कैसा लगता है तुमको फिजिक्स? बाकी सभी बच्चों को बताएंगे, सब बच्चों के लिए फिजिक्स बहुत ही ज्यादा आसान हो जाएगी और बहुत ही मजा आएगा। देखो यार, होता क्या है ना, आपके एज ग्रुप से गुजर के हम आए हुए होते हैं, हमको पता होता है कि जब आप इलेवन ट्वेल्थ में होते हो तो फिजिक्स से आप लोगों को कैसा फीलिंग आता है। तो उस फीलिंग को बेहतर बनाने के लिए आपकी इला क्रांति मैम है यहाँ पर, और चिंता की कोई भी बात नहीं है। आप लोगों को परीक्षा के पहले बिल्कुल चार से पांच बार रिविजन खत्म कर लेना है और इमेजिन आप लोगों को इतना अच्छा करवाऊंगी कि आप लोगों को ना आ, किसी भी कॉन्सेप्ट को याद रखने में कभी भी कोई तकलीफ नहीं जाएगी। आप लोगों को रटना नहीं पड़ेगा, कॉन्सेप्ट समझोगे, देखोगे, इमेजिन करोगे तो याद आ जाएगा। जस्ट इमेजिन और जस्ट थिंक, यही मेरा जो है एक मूल मंत्र है, आपकी इला क्रांति मैम का मूल मंत्र है। क्या? जस्ट इमेजिन और जस्ट थिंक। जैसे कि मैंने आप लोगों को अभी आपको इमेजिन करवाया है उसी चीज को आप लोगों को क्या करना है बेटा, इमेजिन करना है, ठीक है। रश्मि बेटा, रतनलाल, लक्ष्मी, अंशुल, क्या करना है आपको, इमेजिन करना है। और इसकी कार्यविधि भी बिल्कुल उसी तरह है जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया, बहुत ही आसान है। तो दोनों की कार्यविधि आप लोगों को इसी तरह से लिखनी है। अब दोनों की कार्यविधि तो मैंने आप लोगों को बता दिया है, पर दोनों की कार्यविधि के साथ साथ मैं आप लोगों को इसका थोड़ा डेरिवेशन भी बताना चाहूंगी। इसके डेरिवेशन में क्या हो रहा है ध्यान से देखना कि जब हम लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पे बल आघूर्ण, बल आघूर्ण उत्पन्न हो रहा है। क्या बल आघूर्ण क्या उत्पन्न हो रहा है, बीना। मैंने याद रखने के लिए आप लोगों को बताया था बीना साइन थीटा। क्या बीना साइन थीटा बल आघूर्ण उत्पन्न हो रहा है। इसको जो है हम लोग चुंबकीय आघूर्ण के फॉर्म में भी लिख सकते हैं, M M B sine theta. क्या लिख सकते हैं इसको, एम बी साइन थीटा, जहां पे एम क्या है, चुंबकीय बल आघूर्ण है। क्या है चुंबकीय बल आघूर्ण, जो क्या होता है एन आई ए के बराबर होता है। क्या होता है चुंबकीय बल आघूर्ण, एन आई ए के बराबर होता है। अब यहां पर क्या होगा कि इस बल आघूर्ण की वजह से यहां पर ऐंठन उत्पन्न होगा, क्योंकि कुंडली घूम रही है तो कुंडली के कारण क्या होगा, विक्षेप होगा, ठीक है। तो जो विक्षेप होगा उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं ऐंठन बल युग्म। क्या बोलते हैं, ऐंठन बल युग्म। लिख लेते हैं यहां पर ऐंठन बल युग्म। और ये जो ऐंठन बल युग्म है इसको हम लिखते हैं क्या, सी फाई। और ये जो फाई है यहाँ पे ये क्या है, फाई बराबर यहाँ पर है ऐंठन कोण। सभी को समझ में आ रहा है फाई किसको बोलते हैं, बल युग्म आघूर्ण किसको बोलते हैं, चुंबकीय आघूर्ण किसको बोलते हैं, विद्युत धारा किसको बोलते हैं, ए क्या है, बी क्या है, सभी को क्लियर है। टाउ क्या है, क्यों भाई ठाकुर साहब, संजना जी, माया, लक्ष्मी, अदिति, जैनी, बिल्कुल हाँ। अदिति कह रही है कि बायोलॉजी से भी इजी फिजिक्स हो गया है इला क्रांति मैम की क्लास अटेंड करके, तो thank you so much बेटा अदिति। बिल्कुल ये कमेंट हर बच्चे को दिखना चाहिए, तो एक बार तुम इस कमेंट को बार बार थोड़ा कमेंट बॉक्स में भेज दो ताकि सारे बच्चों को पता चले सके कि शुरू से लेकर के आखिरी तक इला क्रांति मैम की फिजिक्स की क्लास अटेंड करना कितना जरूरी है। सबसे सरल सब्जेक्ट हो जाएगा आपका फिजिक्स अगर आप शुरू से लेकर आखिरी तक आप मेरी रेगुलर क्लास अटेंड करो, बस बाकी ज्ञान आप लोगों को मिल जाएगा क्लास में। कॉन्सेप्ट का जो आप लोगों को जो जितना भी आप लोगों का टेंशन होता है वो सब टेंशन मैं खत्म कर देने वाली हूं। हर समस्या का फिजिक्स के रिलेटेड हर समस्या का समाधान आपको मेरी क्लासेस में मिल जाएगा, बहुत ही आसान हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो ऐंठन कोण है, ठीक, तो ये जो है ये ऐंठन बल युग्म है जो घूर्णन की वजह से यहाँ पर कुंडली के घूर्णन की वजह से आता है। ये बल युग्म आघूर्ण की वजह से ये आप लोगों का जो है आ, ये आघूर्ण उत्पन्न हो रहा है। ये दोनों को हम लोगों को क्या करना है, इक्वेट करना है कि ये दोनों जो है आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। तो ये समीकरण एक और समीकरण दो हम लोगों को जो यहाँ पर मिल रहा है इसको जो है एक दूसरे के बराबर लिख दो। लिख दो यहाँ पर क्या लिखोगे, यहाँ पर आप लोग लिखोगे B I N A sine theta बराबर यहां पर लिखोगे सी फाई। क्या लिखोगे यहां पर, सी फाई।
अब हम लोगों ने जब सिद्धांत पढ़ा था तो सिद्धांत में हम लोगों ने देखा था कि ये जो ऐंठन कोण होता है, क्या ये जो ऐंठन कोण होता है वो किस पर निर्भर करता है? विद्युत धारा पर निर्भर करता है। बाकी चीजें फिक्स रहती है, चुंबकीय क्षेत्र वही रहता है, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल वही रहेगा, और जो फेरों की संख्या एन है वो भी वही रहेगा, थीटा कोण भी वही रहेगा। बदलेगा क्या? विद्युत धारा के विद्युत धारा जितना हम बढ़ाएंगे उतना ऐंठन कोण बढ़ेगा, जितना विद्युत धारा हम कम करेंगे उतना विद्युत धारा ऐंठन कोण कम होगा, क्योंकि ऐंठन कोण की वजह से ही हम लोगों को यहाँ पर क्या मिल रहा है, यहाँ पे हम लोगों को गैल्वेनोमीटर में विक्षेप मिल रहा है। क्या मिल रहा है हम लोगों को गैल्वेनोमीटर में? यहाँ पर विक्षेप मिल रहा है। तो इसके लिए क्या करना होगा, सारी चीजों को हम लोग जो है इधर सी के बटे में भेज देते हैं। इसको कैसे लिख लेंगे, इसको ऐसे लिख लेंगे, आई बराबर सी फाई, और सी के बटे में क्या क्या आ जाएगा, क्या क्या बच गया था, B N A sine theta. क्या आ जाएगा, B N A sine theta. ठीक है, तो ये सारी चीजें जो है नियत राशियां हैं, ये सारी चीजें नियत हैं, इन सबको हम लोग क्या मानेंगे, कांस्टेंट मानेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर जब हम इनको कांस्टेंट मानेंगे तो इसको हम लोग कांस्टेंट के फाई लिख सकते हैं, और ये कांस्टेंट को जब हम हटाएंगे तो हमारे को यहाँ पे क्या मिल जाएगा कि यहाँ पर जो ऐंठन कोण होता है वो क्या होता है, ऐंठन कोण समानुपाती होता है किसके, विद्युत धारा के। ऐंठन कोण क्या होता है, समानुपाती होता है विद्युत धारा के। मिल गया जो मिलना था मिल गया था, यही है डेरिवेशन आप लोगों का। और यहाँ पर जो यहाँ पर जो प्रवाहित धारा है वो क्या है, कुंडली के विक्षेप के समानुपाती होता है। लिख सकते हो प्रवाहित धारा जो है, पूरा आप लोगों को लिखना है, प्रवाहित धारा समानुपाती होता है कुंडली में उत्पन्न कुंडली में उत्पन्न विक्षेप के। ठीक है ब्रजेश, अदिति, वर्तिका, कुंडली में उत्पन्न विक्षेप के समानुपाती होता है। और ये जो के है वो क्या कहलाता है, ये कहलाता है दक्षता नियतांक, कि इस गैल्वेनोमीटर की दक्षता कितनी है, कितना नाप सकता है विद्युत धारा को, कितने लिमिट का विद्युत धारा को नाप सकता है। ठीक है, ब्रजपाल, अभिषेक कुमार, शिवानी मौर्य, श्वेता कुमारी, ठीक है बेटा, प्रिया गुप्ता, सभी बच्चे भाई ज्यादा से ज्यादा बच्चे शुरू से लेकर आखिर तक बने रहेंगे। और आप सभी सभी को ये वीडियो लिंक सभी बच्चों को शेयर करनी है। क्या आप लोगों को मेरी क्लासेस में मजा आता है? काफी दिनों से आप मेरी क्लास अटेंड कर रहे हैं, जिसको जिसको मजा आता है, मन के राजा जी, जिसको जिसको मजा आता है आप सभी को बताना है कि क्या आप लोगों को मेरी क्लास में मजा आता है। संजना, अदिति, अगर मजा आता है तो बिल्कुल आप लोगों को लिखना है यस मैम मजा आता है। तो आप सभी बच्चे प्रॉमिस करेंगे कि अपने सभी दोस्तों को आप क्लास में लेकर के आएंगे ताकि ये हमारी वीडियो ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक पहुंच सके और हम ज्यादा से ज्यादा बच्चों को जो है मदद कर सके पढ़ने में, और बिल्कुल सबको कॉन्सेप्ट इतने ही मजेदार तरीके से क्लियर हो सके। और अदिति की तरह सारे बच्चों को बायो से भी ज्यादा ईजी फिजिक्स लगने लगेगी, ये बिल्कुल प्रॉमिस है मेरा। और इसी प्रॉमिस के साथ मैं आप लोगों से भी प्रॉमिस लेना चाहूंगी, नागेश आप लोगों से भी प्रॉमिस लेना चाहूंगी कि आप सबको ज्यादा से ज्यादा बच्चों को इस वीडियो की लिंक को शेयर करना है। यही है, ये डेरिवेशन आप लोगों का दोनों में आएगा, किलकित कुंडली धारा मापी में भी आएगा, चल कुंडली धारा मापी में, दोनों में यही डेरिवेशन आएगा। जो भी एग्जाम में आप लोगों को पूछेगा वो आप लोगों को कैसे लिखना है, वो आप लोगों को जो है बिल्कुल यहाँ पर लिखना है। किसके साथ साथ मैंने आप लोगों को बताया था, सबसे पहले आप लोगों को जो है निलंबित कुंडली क्या है, मतलब जो भी धारा मापी आप लोगों को पूछेगा तो इसका आप लोगों को क्या है ये बताना है, फिर उसके संरचना को एक्सप्लेन करना है, फिर उसका सिद्धांत बताना है, कार्यविधि, और आप लोगों को चित्र बनाना है, नामांकित चित्र बनाना है। और उसके बाद आप लोगों को लास्ट में जो डेरिवेशन अभी मैंने करवाया है ये डेरिवेशन आप लोगों को करना है। और बिल्कुल वीडियो मैंने आप लोगों को दिखाई थी, तो I hope कि आप लोगों को वीडियो के माध्यम से सारी चीजें एकदम क्लियर हो गई होगी। क्यों भाई श्वेता कुमारी, क्लियर है? बिल्कुल हाँ। चल, अगर क्लियर है तो फिर जल्दी से हम आगे बढ़ते हैं और सभी बच्चों को शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहना है, कोई नहीं जाएगा, सभी बच्चे क्लास में रहेंगे तभी मुझे भी मजा आएगा। मुझे खुशी होती है जब आप लोग शुरू से लेकर आखिरी तक पूरी क्लास देखते हो, है कि नहीं? कोई डाउट है तो पूछ सकते हो, क्योंकि मैं सभी बच्चों के डाउट सॉल्व करती हूँ। हर क्लास की पी डी एफ आप लोगों को टेलीग्राम चैनल में शेयर करती हूँ, तो टेलीग्राम चैनल में अगर आप लोगों को पी डी एफ चाहिए तो ब्रजेश ने जो है टेलीग्राम चैनल की लिंक भेजी है। अदिति, भूमिका, प्लीज बेटा आप लोग टेलीग्राम चैनल की लिंक अगर कमेंट बॉक्स में डाल सकते हो तो डाल दो, सभी बच्चे ज्वाइन कर लेंगे। प्रिया गुप्ता, लक्ष्मी, आनंद, अरुण, सभी बच्चे ज्वाइन कर पाएंगे, अंशुल, जैनी, और तभी तो हम सब मिलकर के क्या करेंगे, एकदम तोड़ फोड़ मचाएंगे, आग लगाएंगे बिल्कुल, और क्रांति लाएंगे अपनी इला क्रांति मैम के साथ, क्रांति बैच को भी ज्वाइन करेंगे। और साथ ही साथ बिल्कुल इस साल होने वाले जे डबल ई नीट के एग्जाम में और बोर्ड एग्जाम में हमारे सभी Doubtnut के बच्चे क्रांति लेकर के आने वाले हैं और बिल्कुल बहुत ही अच्छे नंबर लेकर आने वाले हैं, चाहे बोर्ड एग्जाम हो चाहे कॉम्पिटिशन एग्जाम हो। क्यों भाई, है कि नहीं? अब आगे हम बात करते हैं कि जब हम धारा मापी को क्या करते हैं, अमीटर में बदलते हैं। तो अदिति बेटा याद है तुमने पूछा था मुझसे, अदिति बेटा याद है तुमने मुझसे पूछा था कि मैम हमेशा हम जो धारा मापी है यानी कि अमीटर जो है उसको जो है हम लोग हमेशा श्रेणी क्रम में क्यों जोड़ते हैं, जब भी हम विद्युत परिपथ में जोड़ते हैं तो इसको हम श्रेणी क्रम में क्यों जोड़ते हैं, ये सवाल था अदिति का। तो आज मैं वो सवाल क्लियर कर देने वाली हूं आप लोगों को, कैसे जब हम धारा मापी को अमीटर में बदलते हैं तो वहां पर क्या करते हैं। इस चीज को सभी बच्चों को ध्यान से सुनना है, सब सुनेंगे ध्यान से, सुनोगे कि नहीं? अगर सुनोगे तो मैं आगे बढ़ूंगी, बताओ सुनोगे या नहीं? कोई कहीं जाएगा तो नहीं? बिल्कुल आप लोग आते हो जाते हो, ये अच्छी बात नहीं है, आप लोगों को पूरा सुनना है बात, ठीक है रिया, पूरा सुनना है, सुनोगे कि नहीं? Very good, अगर सुनोगे तो चलो मैं बताती हूँ कि अमीटर वह यंत्र है जो किसी विद्युत परिपथ में बहने वाली धारा को सीधे एम्पियर में नापता है। देखो धारा मापी का इस्तेमाल हम लोग विद्युत धारा को नापने के लिए ही करते हैं। पर जब विद्युत धारा माप मतलब धारा मापी का जब इस्तेमाल हम लोग जो है एक अमीटर की तरह किसी विद्युत परिपथ, मान लो कि ऐसा कोई विद्युत परिपथ है जिसमें इतने सारे जो है प्रतिरोध जुड़े हुए हैं मान लो, है ना, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम अमीटर लगा देंगे। अमीटर लगा देंगे तो क्या करेंगे, इस परिपथ में विद्युत धारा को ये क्या करेगा, सीधे विद्युत धारा को नापेगा। देखो विद्युत धारा को हम लोग या तो विभव नाप करके, विभवांतर नाप करके भी निकाल सकते हैं और सीधे सीधे विद्युत धारा को नाप करके भी निकाल सकते हैं। तो अभी हम लोग इसमें सीधा विद्युत धारा नाप रहे हैं। जब इसको हम लोग वोल्ट मीटर में बदलेंगे तो वोल्ट मीटर में क्या होगा, हम लोगों को प्रतिरोध पहले से पता रहेगा और वोल्ट मीटर जब हम लोग नापेंगे तो वहां से हम लोग प्रतिरोध और वोल्ट मीटर वोल्टेज की सहायता से, विभवांतर की सहायता से विद्युत धारा ज्ञात कर पाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे सीधे एम्पियर के रूप में नाप रहा है। इसका रेंज आप लोगों को बताया है मिली और माइक्रो। क्या बताया है, मिली एम्पियर और माइक्रो एम्पियर के रेंज की विद्युत धारा को नापता है। और जो ये है हमारा, ये क्या है हमारा, ये हमारा धारा मापी है जो गैल्वेनोमीटर अभी हम पढ़ रहे हैं। ठीक है, तो ये जो हिस्सा वो है जो अभी तक हम लोगों ने पढ़ा। इसके हम लोगों ने समानांतर क्या जोड़ दिया है, इसके समानांतर हम लोगों ने एक प्रतिरोध जोड़ दिया है। क्योंकि हम लोगों ने इसको धारा मापी के समानांतर जोड़ा है इसलिए हम लोग इसको क्या बोलते हैं, शंट। ठीक है, क्यों बोलते हैं, समानांतर में जोड़े हैं इसलिए इसको हम लोग क्या बोलते हैं, शंट। ठीक है, क्यों बोलते हैं शंट, समझ में आ रहा है, धारा मापी के समानांतर जोड़े हैं इसलिए शंट। अब इसको हम लोगों ने समानांतर क्यों जोड़ा है, तो इसका कारण है कि जो आदर्श आइडल केस होता है, आदर्श केस होता है अमीटर का, दसवीं कक्षा में आप लोगों ने विद्युत चैप्टर में पढ़ा होगा, अमीटर का जो आदर्श केस होता है वहां पर प्रतिरोध का मान जो है क्या होना चाहिए, शून्य होना चाहिए। और आप सभी को पता है प्रतिरोधों के संयोजन में आप लोगों ने पढ़ा हुआ है कि जब आप लोगों को क्या करना होता है, प्रतिरोध को कम करना होता है, कम करना होता है तो क्या करते हो आप, प्रतिरोध को समानांतर क्रम में जोड़ते हो। क्या करते हो, प्रतिरोध को आप समानांतर क्रम में जोड़ते हो। इसी वजह से हम लोगों ने यहाँ पे धारा मापी के समानांतर हम लोगों ने प्रतिरोध जोड़ा है ताकि इसका कुल प्रतिरोध जो है और भी कम हो जाए। कुल प्रतिरोध कैसे, क्योंकि भाई इस धारा मापी का भी अपना कुछ ना कुछ आंतरिक प्रतिरोध होगा, हर यंत्र का होता है, विद्युत सेल का भी होता है और धारा मापी का भी यहाँ पर आंतरिक प्रतिरोध है। अब समानांतर में क्या हो जाएगा, इसका जो तुल्य प्रतिरोध है वो क्या हो जाएगा, और भी कम हो जाएगा। और यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, तुल्य प्रतिरोध और भी कम हो जाएगा। और यहाँ पर अमीटर को हम लोग क्या करते हैं, परिपथ में श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं, क्योंकि यहाँ पर यहाँ पर परिपथ में, एक परिपथ में क्या होता है, विद्युत धारा का मान एक समान होता है। तो परिपथ में जोड़ोगे तभी तो तुमको विद्युत धारा का मान मिलेगा ना। जबकि विभवांतर का मान क्या होता है, वो शाखा में समान होता है, एक शाखा में विभवांतर का मान समान होता है, जबकि इस परिपथ में पूरे विद्युत धारा का मान समान होता है। इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, इसको जो है अमीटर को हम लोग यहाँ पर श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं और यहाँ पर इसका प्रतिरोध भी कम होता है। इसका प्रतिरोध को हम लोग क्या करते हैं, इसके प्रतिरोध को हम लोग कम करते हैं और कम करने के लिए ही हम लोग यहाँ पर क्या लगाते हैं, शंट लगाते हैं। क्योंकि जब हम लोग विद्युत परिपथ में अमीटर को इस तरह से श्रेणी क्रम में जोड़े हैं, क्या संजना, इस तरह से जब हम श्रेणी क्रम में जोड़े हैं, क्या महिमा, जब इस तरह से प्रति हम लोगों ने अमीटर को श्रेणी क्रम में जोड़ा है तो वहां पर इस विद्युत परिपथ में ना इस प्रतिरोध मतलब कि इसके आंतरिक प्रतिरोध का प्रभाव ना के बराबर हो, इसी वजह से हम यहाँ पर प्रतिरोध को क्या करते हैं, कम करते हैं। और आदर्श रूप में आदर्श रूप में इसका जो प्रतिरोध है क्या हो जाना चाहिए, शून्य होना चाहिए, ताकि यहां से जो विद्युत धारा बह रही है तो इस अमीटर के सापेक्ष कोई खपत ना हो। इस अमीटर के सापेक्ष ही खपत हो जाएगा तो सही विद्युत धारा तो नाप नहीं पाएंगे ना, सही विद्युत धारा तो नाप नहीं पाएंगे। ठीक है अलका, समझ में आई बात? इसी वजह से हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर प्रतिरोध को कम करते हैं, जितना कम जीरो के पास लेकर के जाते हैं। देखो आदर्श रूप में जीरो होता है, पर जीरो हमेशा हो पाए ऐसा जरूरी नहीं है। इसी वजह से जो है इसी वजह से हम कोशिश करते हैं कि कम से कम करें। क्या करें, हम प्रतिरोध को कम से कम रखें ताकि जब श्रेणी क्रम में हम अमीटर को जोड़ रहे हैं तो विद्युत धारा का मान हम लोगों को सही प्राप्त हो। बिल्कुल यही डायग्राम आप लोगों को बनाना है। अब यहाँ पर जब आप लोग यहाँ पर जो है इस ये यहाँ पे जो आप लोग कैलकुलेशन करते हो, ठीक है, कैलकुलेशन जो आप लोग करते हो तो सबसे पहले आप लोग देख पा रहे हो कि यहाँ पर कुल विद्युत धारा बह रही है आर। क्या बह रही है यहाँ पर, इसको ध्यान से देखना, कोई नहीं जाएगा, क्लास में सभी बने रहेंगे। अगर क्लास में बने रहेंगे तो मैं लास्ट में आप लोगों को बहुत अच्छी चीज बताने वाली हूं, तो बिल्कुल आप लोगों को बने रहना है। यहाँ पे आप देख रहे हो कुल धारा जा रही है, ये जो है गैल्वेनोमीटर से बहने वाली धारा है, धारा मापी से, और यहाँ पर जो I S धारा है, S for shunt, S for क्या है, शंट, तो शंट से बहने वाली धारा को हम लोग क्या कर रहे हैं, I S मान रहे हैं। तो आप लोग देख पा रहे हो कि समानांतर क्रम में है तो दो भागों में बट रहा, क्या हो रहा है, धारा, विद्युत धारा दो भागों में बट रहा है। एक तो है क्या, गैल्वेनोमीटर की धारा, और दूसरी क्या है, शंट की धारा। क्या है दूसरी, शंट की धारा। ठीक है, अब यहां पर आप लोग देख रहे हो कि यहां पर गैल्वेनोमीटर का ये ये जो शंट का प्रतिरोध है, क्या है यहां पर, शंट का प्रतिरोध, तो इसके सापेक्ष जो विभवांतर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, I S S. ठीक है, क्या हो जाएगा, I S S. और यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये जो गैल्वेनोमीटर की विद्युत धारा, और मान लो कि यहाँ पर आंतरिक प्रतिरोध क्या है गैल्वेनोमीटर का, G है आंतरिक प्रतिरोध, G और S क्या है यहाँ पर, प्रतिरोध है। क्या है G और S, प्रतिरोध। अब एक दूसरे के समानांतर है तो आप लोगों को पता है कि जो समानांतर होते हैं उनमें क्या होता है, विभवांतर एक जैसा होता है। क्या होता है, विभवांतर एक जैसा होता है, इसलिए हम लोग इनको क्या कर सकते हैं, यहाँ पर लिख सकते हैं कि आई जी जी बराबर हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पर I S S लिख सकते हैं। क्यों लिखे हैं, कारण क्लियर है। अलका, भूमिका, अदिति, बीरेंद्र, शुभम, रिया, महेश, प्रिया, साक्षी, आनंद, क्लियर है सभी को। शिवानी, वर्तिका, ब्रजेश क्लियर है? क्यों लिखा है हम लोगों ने, समानांतर में है इसीलिए लिखा है। बहुत ही आराम से मैंने बहुत ही अच्छे से आप लोगों को पढ़ाया है, बिल्कुल आप लोगों को समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब जब ये है मान लो, ठीक है, तो आप लोग आई जी बराबर आप लोग लिख सकते हो क्या, I S capital S बटे जी, या फिर आप लोग इसको जब I S के फॉर्म में लिखना चाहो तब आई जी कैपिटल जी बटे आप लोग क्या लिख सकते हो, एस, ठीक है। तो इन सब चीजों का हम लोगों को आगे चल के क्या करना है, इस्तेमाल करना है। अब यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, इस I S का मान रखेंगे। यहाँ पर I S का मान रख दो जल्दी से, तो आई जी प्लस क्या हो जाएगा, यहाँ पर ये हो जाएगा आई जी और ये कैपिटल जी बटे एस हो जाएगा। अब यहाँ से आई जी जो है बाहर निकाल लो, क्या करोगे, आई जी बाहर निकालो, निकालो बाहर जल्दी से निकालो बाहर। पंडित संकल्प, सुभाष, साक्षी, अभिषेक, आनंद, निकालो बाहर, लिखो जल्दी से फटाफट लिखो भाई, डेरिवेशन जल्दी से कंप्लीट कर लेते हैं। आज ये चैप्टर आप लोगों का लास्ट हो जाएगा और फिर उसके बाद लास्ट में मैं न्यूमेरिकल भी करवाऊंगी, क्लास को हम टाइम पर खत्म भी करेंगे, सो इसलिए आप लोगों को फटाफट से यहाँ पर करना है। और ये हो जाएगा कुल आई बराबर क्या हो जाएगा, मैं बिल्कुल साइड हो जाऊंगी, कुल आई जी आई बराबर आई जी और ये हो जाएगा एस प्लस जी बटे एस, ठीक है, एस प्लस जी बटे एस। इसको पलट के हम लोगों को लिख देना है, आई जी बराबर क्या हो जाएगा, आई जी बराबर आई जी बराबर I S, I S बटे क्या हो जाएगा, एस प्लस जी हो जाएगा। ये आपका समीकरण एक हो जाएगा। सभी को क्लियर है समीकरण एक कैसे आया? वोल्ट मीटर का आप लोगों को खुद से करना है, न्यूमेरिकल भी हमको करना है, तो जल्दी से हम आगे बढ़ेंगे। सभी को क्लियर है कैसे आया आई जी? तो जैसे आई जी आया, ठीक है, जैसे आई जी आया तो इसको हम लोगों ने क्या किया था, यहाँ पर I S के जगह में क्या किया था हमने, I S के जगह में हम लोगों ने ये वाला मान रखा था, ये वाला मान, तो हम लोगों को यहाँ पर क्या मिला, आई जी मिला, ठीक है। अब सिमिलरली इसी तरह ये जो आई जी का मान हमने निकाला है, देखो कलर अलग कर रही हूं आप लोगों को डिफरेंशिएट हो पाएगा। इस आई जी के जगह में यहाँ पर मान रखोगे, ठीक है, क्या करोगे सेकंड, जैसे यहाँ पे किए हो वैसे ही अब ये जो पिंक वाली लाइन मैंने खींची है, तो पिंक वाली लाइन जो मैंने खींची है तो आई जी की जगह यहाँ पर ये वाली वैल्यू को आपको इस समीकरण में रख के फिर से समीकरण निकालना है, तो आपको दूसरा समीकरण मिलेगा और वो दूसरा समीकरण क्या होगा ये आपको खुद से करना है। मैं डायरेक्ट यहाँ पर लिख देती हूँ, ये दूसरा समीकरण होगा किसके फॉर्म में, I S के फॉर्म में होगा, ठीक है, और I S के फॉर्म में ये समीकरण आएगा आई जी, आई जी और एस प्लस जी, ये आपका दूसरा समीकरण आएगा जिसको आप लोगों को खुद से करना है। बिल्कुल मैंने पिंक कलर से लिखा हुआ है, बहुत ही आसान है, इतना तो आप लोगों को करना है, ठीक है। और अदिति, अंजलि, ब्रजेश, शिवानी, श्वेता, भूमिका, सारे बच्चे बताएंगे, अभिषेक, कि मैंने आप लोगों को क्या सिखाया है। हमेशा यही बोला है कि क्लास के तुरंत बाद आप लोगों को बुक से सेल्फ स्टडी करनी है। अगर आप लोग बुक से सेल्फ स्टडी करोगे तो बहुत ही ज्यादा आसान लगाएगा। मैं आप लोगों को अपने सारे बच्चों के कमेंट्स दिखा देती हूँ, जो बच्चे मेरी बात को फॉलो करते हैं उनको अच्छे नंबर आते हैं, उनको फिजिक्स भी समझ में आती है और बायो से भी आसान हो जाती है, अदिति की भाषा में कहूं तो, ठीक है। तो इसलिए आपको क्लास के तुरंत बाद बुक से स्टडी करना है। जो पार्ट मैं आपको छोड़ रही हूं यहाँ पर उसको खुद से करना है। बुक खोलोगे, पढ़ोगे, सेल्फ स्टडी करोगे, टीचर की बात को फॉलो करोगे तो आगे बढ़ने से आपको कोई नहीं रोक पाएगा। ये मेरा वादा है, ये मेरा वादा है, आप लोगों को आगे बढ़ने से कोई भी रोक नहीं पाएगा। आप लोग देख सकते हैं कमेंट्स में सारे बच्चों के जो कमेंट्स आ रहे हैं। अब इसके आगे ये जो समीकरण आएगा, ठीक है, इस समीकरण के बाद इस समीकरण के बाद आप लोगों को जो है तीसरा समीकरण मिलेगा। तीसरा समीकरण मिलेगा S बराबर। कैसे मिलेगा ये S बराबर, तो आप लोग देख सकते हो कि ये जो पहला और दूसरा समीकरण है, है ना, पहला और जो दूसरा समीकरण है, यहां से अगर आप तुलना करोगे तो आप लोगों को S का समीकरण ये जो मिलेगा, ये मैं डायरेक्ट लिख रही हूं, इसको आप लोग करना, ठीक है, डायरेक्ट लिख रही हूं, करना आप लोग आई जी बटे आई माइनस आई जी, ठीक है। हम लोगों ने क्या किया है, ये जो दोनों समीकरण थे हमारे, ठीक है, दोनों जो समीकरण थे, तो यहां पर हम लोगों ने यहां पर हम लोगों ने क्या किया है, इन दोनों समीकरण को जो है बिल्कुल तुलना किया है, वहां से हम लोगों को ये मान मिला है। आ, ये जो हमारा आ, मतलब समीकरण है, इन समीकरण से ही आपको जो है मान मिला है। ये तीसरा समीकरण हो जाएगा हमारा, और इस समीकरण को बिल्कुल आप लोगों को खुद से ट्राई करना है, क्योंकि एक बार मैंने आप लोगों को बता दिया, दूसरा मैंने हिंट कर दिया, तीसरा भी आप लोगों को करना है, और आप लोगों को सेल्फ स्टडी बिल्कुल करते ही रहना है, ठीक है। अब यहां से आप लोगों को जो है क्या मिल जाएगा, अमीटर का प्रभावी प्रतिरोध मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा, अमीटर का प्रभावी प्रतिरोध मिल जाएगा, ठीक है। देखो ये S क्या है, ये जो है यहाँ पर शंट है, ठीक है। अमीटर का प्रभावी प्रतिरोध कैसे मिलेगा, ये जो पूरा है, ये जो पूरा है वो क्या है, अमीटर का प्रतिरोध है। इसका मतलब क्या हो गया, ये जो गैल्वेनोमीटर का प्रतिरोध है जी, और ये जो आप लोगों को तीसरा समीकरण मिला है, ये तीसरा समीकरण मिला है, ठीक है, ये जो तीसरा समीकरण मिला है, अगर आप इन दोनों को क्या करोगे, इन दोनों को आप समानांतर क्रम में सॉल्व करोगे। समानांतर क्रम में कैसे सॉल्व करते हैं, समानांतर क्रम में कैसे सॉल्व करते हैं, तुल्य प्रतिरोध कैसे निकालते हैं, तुल्य प्रतिरोध कैसे निकालते हैं, तो तुल्य प्रतिरोध आर तुल्य बराबर क्या हो जाएगा यहाँ पर, एक बटे एस प्लस एक बटे जी, ठीक है, एक बटे एस और एक बटे जी। तो यहाँ पर एस जो है आप लोगों को जी के फॉर्म में मिला हुआ है। जब आप लोग यहाँ पर तुल्य प्रतिरोध निकालोगे तो ये जो तुल्य प्रतिरोध है ये क्या हो जाएगा, ये जो तुल्य प्रतिरोध है आप लोगों का अमीटर का प्रतिरोध होगा। किसका प्रतिरोध होगा, अमीटर का प्रतिरोध होगा। और यहां से आपको समीकरण मिलेगा एस जी बटे एस प्लस जी, ये हम लोगों का फुल एंड फाइनल समीकरण है। क्या है ये हमारा फुल एंड फाइनल समीकरण, और इसी समीकरण से रिलेटेड आप लोगों को सवाल आएंगे। बिल्कुल, तो बिल्कुल आप लोगों को करना है। करेगा कौन कौन करेगा जल्दी से बताओ मेरे को कमेंट बॉक्स में। करोगे बेटा शिवानी, ट्राई करोगे? बहुत ही आसान है बिल्कुल। मैंने आप लोगों को जो है पूरा ओवरव्यू कॉन्सेप्ट आप लोगों को बता दिया है। सेल्फ स्टडी करनी है, क्लास के तुरंत बाद आप लोगों को पढ़ना है, बुक से सभी को पढ़ना है, ठीक है, वेरी गुड। तो अदिति अदिति वीरेंद्र, कृष्ण, महेश, अंशुल, रिया, सभी बच्चे करेंगे। सब बच्चे टेलीग्राम ज्वाइन करेंगे, सबको क्लास की पी डी एफ मिलेगी और साथ ही साथ आप लोगों के नोट्स भी चेक करूंगी मैं कि जो होमवर्क मैंने दिया है वो आप लोगों ने टाइम पर किया है कि नहीं, ठीक है, बिल्कुल टाइम पर किया है कि नहीं ये मैं आप लोगों को चेक करूंगी। हेलो बेटा खान, हेलो, क्या नाम है तुम्हारा? आप अपना नाम लिख करके भेज सकते हो। खान नल जी, जो बच्चे अपना कमेंट, जिनका नाम नहीं लिखा होता यूजर नेम में, अपना रियल नेम मुझे बताएंगे, क्योंकि मुझे सारे सारे बच्चों के नाम जानने हैं, सारे बच्चों के नाम जानने हैं, ठीक है। तो इस तरीके से अमीटर को हम लोग कनेक्ट करते हैं विद्युत आ, मतलब कि जब भी विद्युत परिपथ में कनेक्ट करते हैं तो श्रेणी क्रम में इस तरह से जोड़ते हैं, क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, श्रेणी क्रम में इसलिए जोड़ते हैं क्योंकि इसका आदर्श प्रतिरोध जो होता है एकदम जीरो के बराबर होना चाहिए, मतलब बहुत ही कम होता है, जिससे क्या होता है बहुत ज्यादा प्रभाव नहीं पड़ता है। और इस परिपथ में बहने वाली जो विद्युत धारा होती है, परिपथ में तो एक ही धारा बहेगी ना, तो परिपथ की विद्युत धारा हम लोग माप पाते हैं, इसीलिए हम लोग क्या करते हैं इसको जो है श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, धारा मापी वोल्ट मीटर में बदलना। अच्छा बताओ, किसी को कोई डाउट है अमीटर वाले में? सभी को क्लियर है? जो होमवर्क मैंने दिया है वो कर लोगे? वीरेंद्र वीरेंद्र, कृष्ण, सर्वेश, अजय, आकाश, खुशी, रिया, साक्षी, किशोर, सुभाष, अलका, अभिषेक, सभी बच्चे कर लेंगे अमीटर का जो भी मैंने आप लोगों को बताया है। वर्षा, करोगे सभी? वेरी गुड, कर लोगे? हाँ, वर्षा परिहार, ओके बेटा वर्षा परिहार, आपका नाम मैं जान ली हूं। और पंडित संकल्प जी, बिल्कुल टेलीग्राम I D मिल जाएगा आप लोगों को, टेलीग्राम I D जो है मिल जाएगा, ब्रजेश ने कमेंट में भेजा था। और बिल्कुल आप जो है मैं आपको कांटेक्ट लिस्ट दूंगी अपना, लास्ट में आप मेरे को कांटेक्ट कर सकते हैं और वहां पर टेलीग्राम में आपको पी डी एफ शेयर मिल शेयर हो जाएगी। और यहाँ पर आप लोग देखो कि वोल्ट मीटर में क्या हो रहा है। देखो जब हम लोग वोल्ट मीटर में बदलते हैं ना, तो विद्युत परिपथ में किन्हीं दो बिंदुओं के मध्य विभवांतर को क्या करता है, ये विभवांतर को नापता है। जैसे हम लोगों ने विभव मापी पढ़ा था तो वहां पर भी विभवांतर नाप रहा था, पर उसकी सुग्राहिता बहुत ही ज्यादा अधिक थी, वो बहुत ही एक्यूरेट नंबर में नाप रहा था, ठीक है। और यहाँ पर जो है, यहाँ पर भी विभवांतर को ही नापता है।
पर यहाँ पर जो विभवांतर को नाप रहा है वो सामान्य मतलब वोल्ट मीटर है, जैसे अमीटर है वैसे यहाँ पर वोल्ट मीटर है। और यहाँ पर क्या करता है, बिल्कुल परिपथ के बीच नापता है, मिली वोल्ट और माइक्रो वोल्ट के रेंज को ही नापता है, ठीक है, मिली वोल्ट और माइक्रो वोल्ट के रेंज को नापता है। और अंतर यह है कि जब भी हम लोग इसको परिपथ में जोड़ते हैं तो विद्युत परिपथ में हम लोगों को क्या करना होता है, जैसे कि मान लो कि यहाँ पर प्रतिरोध है, ये प्रतिरोध मान लो कि किसी बल्ब का है, ठीक है, तो हम लोगों को क्या नापना है, अगर बल्ब के सापेक्ष विभवांतर नापना है तो हमको क्या करना पड़ेगा, इसको समानांतर क्रम में लगाना पड़ेगा वोल्ट मीटर को। क्या करना पड़ेगा, समानांतर क्रम में लगाना पड़ेगा वोल्ट मीटर को। समानांतर क्रम में क्यों लगाए हैं, देखो सबसे पहली बात, जब हम लोग वोल्ट मीटर की संरचना चित्र पढ़ेंगे तो इसका जो आंतरिक प्रतिरोध होता है ना, इसका आंतरिक प्रतिरोध बहुत ही ज्यादा उच्च प्रतिरोध का होता है। तो अगर उच्च प्रतिरोध का आंतरिक प्रतिरोध है इसका, तो हम लोग वोल्ट मीटर को जो है वोल्ट मीटर को जो है श्रेणी क्रम में नहीं जोड़ सकते हैं। क्यों नहीं जोड़ सकते हैं, क्योंकि अगर हम लोग श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे तो क्या होगी, अधिक से अधिक विद्युत धारा तो इसी में खपत हो जाएगी, इस उच्च प्रतिरोध में ही खपत हो जाएगी, है कि नहीं। तो फिर परिपथ में विद्युत धारा जो बहेगी उसको हम नाप ही नहीं पाएंगे, है ना, वो मतलब वो पूरा ही सब आ, मतलब कि सब मिट्टी में मिल जाएगा, है कि नहीं। तो इसी वजह से हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर हम लोगों को विभवांतर नापना होता है तो समानांतर में जोड़ते हैं, क्योंकि वैसे भी पता है आप लोगों को कि विद्युत धारा जो है श्रेणी क्रम में एक समान बहती है, जबकि विभवांतर जो है वो क्या होता है, जो शाखा होती है, जो ब्रांच होता है, समानांतर क्रम में जब जुड़े होते हैं तो उनमें एक समान होता है। तो बिल्कुल आप लोगों का बेसिक्स क्लियर रहना चाहिए। अदिति बेटा, महेश ठाकुर, रिया सिंह, वर्तिका, सभी बच्चे आप लोगों का बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा तो आप लोगों को ये सारी चीजें क्लियर हो जाएगी। और इसी वजह से हम लोग यहाँ पर क्या करते हैं, विभवांतर को जो है समानांतर क्रम में जोड़ते हैं, क्योंकि इसका आंतरिक प्रतिरोध बहुत ही उच्च रहता है। और अगर मैं आप लोगों को आदर्श कंडीशन बताऊं तो आदर्श रूप में इसका जो आंतरिक प्रतिरोध है अनंत होना चाहिए। क्यों अनंत होना चाहिए, क्योंकि हम लोग यहाँ पर वोल्ट मीटर को क्या कर रहे हैं, यहाँ पर विद्युत परिपथ के बीच में यहाँ पर हम लोग वोल्ट मीटर को जोड़ रहे हैं, तो वोल्ट मीटर का प्रभाव इस विद्युत परिपथ में नहीं पड़ना चाहिए, वरना पता चला कि ये भी क्या है, ये भी बराबर हिस्सेदारी कर लिया, यहां पर भी क्या हो गया, बिजली की खपत हो गई, तो फिर गड़बड़ हो जाएगा। क्या का क्या क्या वोल्ट मीटर है ना, क्या मतलब किस मतलब का, किस काम का वोल्ट मीटर है कि नहीं। तो इसीलिए यहां पर हम क्या करते हैं, इसका आंतरिक प्रतिरोध को अति उच्च रखते हैं, ताकि जब हम लोग यहाँ पर क्या कर रहे हैं, विद्युत परिपथ में जब इसको हम लोग इस तरह से जब जोड़ रहे हैं, विद्युत परिपथ में जब हम क्या कर रहे हैं, इस तरह से समानांतर क्रम में जोड़ रहे हैं, तो विद्युत धारा क्या करती है, जो विद्युत धारा होती है वो अधिक प्रतिरोध से कभी बहती ही नहीं। वो क्या करती है, जहां उसको ज्यादा आसानी हो, जहां उसके विरोधी कम हो, उस रास्ते से चली जाती है। हम सबको यही करना होता है, क्यों साक्षी, प्रिया, जहां पे हम लोगों को ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है, हम लोग क्या करते हैं उसी रास्ते। तुम खराब रास्ते से जाना पसंद करोगे कि आसान रास्ते से जाना पसंद करोगे, जल्दी से बताओ। Power of physics concept clear है already, very good. Lucky Raj, hello बेटा, और बिल्कुल आपको कॉन्सेप्ट क्लियर है, बहुत अच्छी बात है। शिवानी, चलो, और ठीक है, तो यहाँ पर ये देखो आ, हम हाँ जहां पर रास्ता हमको क्लियर होता है वहां से हम जाएंगे। अब आप समझ सकते हो कि यहाँ पर अगर प्रतिरोध ज्यादा है, प्रतिरोध ज्यादा है मतलब कि टेढ़े मेढ़े रास्ते ज्यादा है, रुकावटें ज्यादा है। अगर रुकावटें ज्यादा है तो क्या होगा, दिक्कत होगा। इसी वजह से हम क्या करते हैं, इसको समानांतर क्रम में जोड़ते हैं और यहाँ पर विभवांतर नापते हैं। और विभवांतर पता है हम लोगों को, सापेक्ष जो प्रतिरोध है, तुल्य प्रतिरोध पता है, तो हम लोगों को वहां से भी क्या मिल जाएगा, विद्युत धारा का माप मिल जाएगा। विद्युत धारा का नाप तो वहां पे मिल जाएगा, विभवांतर भी मिल जाएगा, है कि नहीं। तो इस तरह से हम लोग क्या करते हैं, ये वोल्टमीटर में धारा मापी को बदलते हैं। और जिसके लिए हम लोगों ने यहाँ पर क्या किया है, उच्च प्रतिरोध बढ़ाने के लिए यहाँ पर बहुत ही अधिक यहाँ पर प्रतिरोध लगाया है। और इस प्रतिरोध को हम लोगों ने क्या किया है, धारा मापी के साथ श्रेणी क्रम में जोड़ा है। देखो इसके पहले अमीटर जब हम लोगों ने पढ़े थे तो धारा मापी के साथ हमने समानांतर क्रम में जोड़ा था, क्योंकि हम लोगों को वहां पर क्या करना था, प्रतिरोध को कम करना था। क्या करना था हमको, प्रतिरोध को कम करना था। किसमें, अमीटर में। पर यहाँ पर अमीटर में, ठीक है। और यहाँ पर हम लोगों को वोल्टमीटर में क्या करना है, वोल्टमीटर में हम लोगों को प्रतिरोध को बढ़ाना है। क्या करना है, प्रतिरोध को बढ़ाना है। इस वजह से हम लोग क्या करते हैं, श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं, क्योंकि प्रतिरोधों के संयोजन से हम लोगों को क्या पता है, प्रतिरोधों के संयोजन से हम लोगों को पता है कि श्रेणी क्रम में जो तुल्य प्रतिरोध होता है वो क्या होता है, बढ़ता है। श्रेणी क्रम में तुल्य प्रतिरोध बढ़ता है, इसीलिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं। ठीक है, समझ में आ गया, कॉन्सेप्ट क्लियर है, वेरी गुड। तो जैसे कि अभी हम लोगों ने इसके पहले निकाला था, है ना, जिसके पहले हम लोगों ने अमीटर का प्रतिरोध निकाला था, वैसे ही आप लोगों को यहाँ पर वोल्टमीटर का भी प्रतिरोध निकालना है। और ये जो वोल्टमीटर का प्रतिरोध है, आई जी बराबर आर प्लस जी, ठीक है, ये आएगा आप लोगों का आई जी बराबर आर प्लस जी। कहां से हुआ ये आर प्लस जी? देखो अब श्रेणी में है तो क्या होगा, श्रेणी में जुड़ेगा। और धारा मापी से कितनी विद्युत धारा बह रही है, यहाँ पर आई जी विद्युत धारा बह रही है, तो इसका कुल विभवांतर क्या होगा कि यहाँ पर प्रतिरोध से बहने वाली धारा और कुल प्रतिरोध, ठीक है। तो यहाँ से आप लोगों का जो है वोल्टमीटर का प्रतिरोध क्या आ जाएगा, वोल्टमीटर का प्रतिरोध बराबर आप लोगों का आ जाएगा कुल प्रतिरोध आर प्लस जी। कुल प्रतिरोध क्या हो जाएगा, आर प्लस जी, जहां पर ये आर क्या है, ये जो आर है इस धारा मापी का प्रतिरोध है, इस धारा मापी का प्रतिरोध है, सॉरी ये जो आर है ये प्रतिरोध जो हम लोगों ने यहाँ पर श्रेणी क्रम में जोड़ा है, और यहाँ पर जो G है वो क्या है, इस धारा मापी का आंतरिक प्रतिरोध, जैसे कि हम लोगों ने पहले लिया था। तो देखो पहले इसके पहले हम लोगों ने शंट में लिया था तो S लिखा था, अभी श्रेणी में लिया है तो सिंपली क्या लिखा है हम लोगों ने, आर लिखा है, ठीक है। तो बस इतना ही है, यही आपका वोल्टमीटर का जो है प्रतिरोध है, कुल प्रतिरोध, पूरा वोल्टमीटर का कुल प्रतिरोध, जिसको हम क्या करते हैं यहाँ पर जोड़ते हैं जब हम लोग किसमें, परिपथ में, तो हम लोग उसको उस जो है समानांतर क्रम में जोड़ते हैं, ठीक है। बिल्कुल ये न्यूमेरिकल है, जल्दी से हम देख लेंगे न्यूमेरिकल। नीचे दिखाए गए परिपथ में धारा का मान क्या है, धारा का मान यहाँ पर क्या होगा, विद्युत धारा क्या नापेगा ये अमीटर, कैसे पता चलेगा। तो यहाँ पर आप लोगों को आर जी दिया हुआ है और गैल्वेनोमीटर का प्रतिरोध है, जो आर जी जो है गैल्वेनोमीटर का प्रतिरोध जिसको हम जी ले रहे थे वहां पे आर जी दिया है, और बी भाग में क्या है आप लोगों का, बी भाग ए भाग में बताया गया गैल्वेनोमीटर है, परंतु यहाँ पर आर एस मतलब कि जो शंट प्रतिरोध है, शंट प्रतिरोध एस बराबर कितना दिया है आप लोगों को, शून्य दशमलव शून्य दो ओम होगा ये, इसको आप लोग करेक्ट कर सकते हो। ये जाहिर सी बात है कि प्रतिरोध का जो मात्रक होता है ओम होता है, और कोई बच्चा मुझसे पूछ रहा था कमेंट में कि प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है मैम, तो प्रतिरोध का मात्रक ओम होता है, बिल्कुल ठीक है। और शंट प्रतिरोध और गैल्वेनोमीटर का प्रतिरोध आप लोगों को दिया है, निकालना क्या है यहाँ पर, क्या निकालना है यहाँ पर, कौन बताएगा? न्यूमेरिकल सॉल्व कर सकते हो अभिषेक पाल, सॉल्व कर सकते हो न्यूमेरिकल। देखो गैल्वेनोमीटर का प्रतिरोध साठ ओम, शंट प्रतिरोध क्या दिया हुआ है, शून्य दशमलव शून्य दो दिया हुआ है, शून्य दशमलव शून्य दो जो है ये दिया हुआ है आप लोगों को, परंतु आर एस का शंट, तो यहाँ पर आप लोग चित्र में देख सकते हो कि यहाँ पर आप लोगों को जो प्रतिरोध दिया हुआ है तीन ओम का प्रतिरोध दिया हुआ है, ठीक है। तो ये आ, ये जो तीन आ, मतलब कि ये जो शंट प्रतिरोध है ये अलग है, ये गैल्वेनोमीटर का प्रतिरोध साठ ओम, परिपथ का प्रतिरोध आर लिख सकते हैं इसको, परिपथ का प्रतिरोध कितना दिया हुआ है, तीन ओम दिया हुआ है, और यहाँ पे जो शंट प्रतिरोध दिया हुआ है जिसका मान शून्य दशमलव शून्य दो ओम है, बहुत ही ज्यादा कम है, तो इसको हम चाहे तो नेग्लेक्ट कर सकते हैं। कुल प्रतिरोध हमारा कितना हो जाएगा, कुल प्रतिरोध जो है हमारा जो हो जाएगा तिरसठ ओम हो जाएगा। क्या हो जाएगा, कुल प्रतिरोध हमारा तिरसठ ओम हो जाएगा। और आप लोग देख पा रहे हो कि यहाँ पर जो विभवांतर है तीन वोल्ट का है, ठीक है। तो V equals to I R ohm के नियम से हम लोगों को पता है, तो यहाँ से हम लोगों को परिपथ में बहने वाली धारा क्या मिल जाएगी, विभवांतर V बटे क्या मिल जाएगा, कुल प्रतिरोध, V बटे कुल प्रतिरोध मतलब क्या हो जाएगा यहाँ पर तीन वोल्ट बटे क्या हो जाएगा, ये तिरसठ ओम हो जाएगा। सॉल्व करोगे तो परिपथ में बहने वाली कुल धारा आपको निकल जाएगी, परिपथ में बहने वाली कुल धारा आपको निकल जाएगी। समझ में आ गया सभी को? महिमा, आनंद ठाकुर, सभी को समझ में आ गया? आगे का जो पार्ट है बिल्कुल ये आप लोगों को ट्राई करना है, ठीक है, खुद से करना है इसको आप लोगों को। आगे का पार्ट, विद्युत धारा निकल गई है, ठीक है, बहुत ही आसान है। आगे का पार्ट खुद से करेंगे आप लोग, यस या नो जल्दी से बताएंगे। क्लास का समय हो चुका है, आ, खत्म करते हैं हम अपने इस लेक्चर को। न्यूमेरिकल भी हम लोगों ने किया, बहुत ही आसान सवाल पूछते हैं, सारे डेरिवेशन हम लोगों ने कर लिए हैं। आने वाले लेक्चर्स में हम नए अध्याय के साथ मिलेंगे। अगर कोई डाउट है तो आप लोग सीधे सीधे पूछ सकते हो, आप मेरे को इंस्टा आईडी या मेल आईडी में डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हो, टेलीग्राम चैनल की लिंक ले सकते हो। सभी बच्चों को टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना है, क्लास की पीडीएफ आप लोगों को टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगी। मिलते हैं हम अपने अगले लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बच्चों।